Hello friends, welcome to OnlyIAS Hindi. सभी फ्रेंड्स का बहुत बहुत स्वागत है। तो देखो, laxmikant का पॉलिटी जो है वह आपका चल रहा है। अब तक आप एनसीईआरटीज जो है उसका जो बेसिक्स है, क्रक्स है और सारी चीज़ें वो पढ़ चुके हैं। काफ़ी सारे नंबर ऑफ क्वेश्चंस जो हैं यूपीएससी ने कैसे प्रश्न पूछे वो सब जान चुके हैं अगर आपने एनसीईआरटीज की क्लास देखी है तो। इलेवन ट्वेल्थ की अभी जस्ट आपकी लेटेस्ट जो क्लासेस हैं पूरा प्लेलिस्ट अवेलेबल है, वहाँ पर आप क्लासेस देख लीजिए जिन बच्चों ने नहीं देखी। अच्छा, fundamental rights जो है, आज का हमारा क्लास है fundamental rights का। क्यों आखिर हम एक डेमोक्रेसी में fundamental rights जो है वह क्यों दिए जाते हैं, क्या आवश्यकता होती है कि सिटीजन्स को जो है वह कुछ राइट्स दे दिए जाएं और उनका कुछ क्राइटेरिया, उन पर कुछ रेस्ट्रिक्शंस जो है वह भी इम्पोज कर दिए जाएं। तो क्या आखिर मेन, अ, मौलिक अधिकारों को, fundamental rights को शामिल करने की जरूरत आखिर क्या थी? तो ये सारे टॉपिक्स आज हम कवर करेंगे यूपीएससी के पीवाईक्यूज के साथ साथ। <clears throat> तो देखो, बेसिकली ये चैप्टर आपको बताता है कि संविधान में कहां-कहां मौलिक अधिकारों का वर्णन किया गया है। सेकंड कहा जाएगा कि मौलिक अधिकार की विशेषताएं जो हैं वह आखिर क्या हैं, है ना। मौलिक अधिकारों की अगर हम कुछ विशेषताओं की बात करें कि अच्छा ये इंपॉर्टेंट पॉइंट जो है वो मौलिक अधिकारों के बारे में कहे जा सकते हैं, तो आखिर उनकी ऐसी विशेषताएं जो है वे क्या है। फिर हम बात करेंगे राज्य की परिभाषा की, फिर हम बात करेंगे मौलिक अधिकारों से असंगत विधि की, फिर हम बात करेंगे समानता के अधिकार की। इंपॉर्टेंट जो आपके छह प्रमुख अधिकार आपको दिए गए हैं, समानता का अधिकार, स्वतंत्रता, शोषण के विरुद्ध अधिकार, धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार, संस्कृति और शिक्षा संबंधी अधिकार और संवैधानिक उपचारों का अधिकार। और इसमें हम कुछ रिट की प्रकारों की बात कर लेंगे। समानता के अधिकारों की हम बात देखेंगे तो इसमें कुछ कुछ जो पॉइंट्स है, कुछ पैराग्राफ्स आपको एक्स्ट्रा ऐड मिलेंगे, है ना। जैसे कि इसमें मंडल आयोग के परिणामों के बारे में बता दिया, ई डब्ल्यू एस सेक्शन जो है उसके बारे में सारे इन्फॉर्मेशन को जोड़ दिया। तो ये सारे कुछ चीजें जो है ये यहाँ पर आपको इसमें एक्स्ट्रा मिल जाती हैं आप लेटेस्ट वाले वर्जन में। सो समानता के अधिकार की बात करेंगे, इसमें हम देखेंगे विधि के समक्ष समता और विधियों का समान संरक्षण, जिसमें विधि का शासन और समता के कुछ अपवाद जरूर देखेंगे। देखो, इन सभी में पढ़ते समय हमें कुछ बातों का ध्यान रखना है कि जैसे कहाँ पर कुछ स्पेशल हमारे लिए इंफॉर्मेशन है, कुछ एक्सेप्शन है, कुछ अपवाद है। जैसे कि अगर हम इक्वालिटी की बात करेंगे तो इक्वालिटी का अर्थ क्या है, समता, वो, वो जो वर्ड है उसका अर्थ क्या है, वो सारी चीज़ों के लिए हमने एनसीईआरटी पढ़ी हुई थी कि उसका एग्जैक्ट जो है उसका अर्थ क्या है कि विशेष अधिकारों का अभाव। और ये बात यूपीएससी ने भी पूछी, क्वेश्चन भी दिखाऊंगे। कुछ आधारों पर विभेद का प्रतिषेध करना, अपवाद इसके आधार पर क्या है, शैक्षणिक संस्थानों में ओबीसी आरक्षण तो ईडब्ल्यूएस इकोनॉमिक वीकर सेक्शन, आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग, सवर्ण वर्ग 10% आरक्षण। लोक नियोजन में अवसर की समता, अपवाद, मंडल आयोग उसके परिणाम, अस्पृश्यता का अंत और उपाधियों का अंत। तो ये सारी चीजें हमें समानता के अधिकार में पढ़नी है।
फिर हम आगे बात करेंगे सारे अधिकार और रिट और प्रकारों की बात करके, सशस्त्र बल और मूल अधिकार जो है वह क्या है, मार्शल लॉ और मूल अधिकारों के बीच में डिफरेंस क्या है, ठीक है, किस तरीके से क्या इनमें एक दूसरे पर प्रभाव आता है, कुछ मूल अधिकारों का प्रभाव, संपत्ति के अधिकार की बात करेंगे, वर्तमान स्थिति क्या है, मूल अधिकारों के कुछ अपवाद, आलोचना और इसके महत्व की बात करेंगे, ठीक है। तो ये है बेसिकली आपका। देखो अब तक हमने जाना था कि एक डेमोक्रेसी में, डेमोक्रेसी का मतलब क्या है, पहले इस शब्द से आओ, थोड़ा सा एनसीईआरटी से जोड़ते हैं, ठीक है। पहले इस वर्ड से जो है थोड़ा सा देखो, अगर जब हम डेमोक्रेसी की बात करेंगे, लोकतंत्र की बात करेंगे, तो डेमो, डेमोक्रेसी की, डेमोक्रेसी का मेन मतलब क्या है, मेन अर्थ इसका क्या है, लोगों का शासन, है ना। और यहाँ पर लोगों का शासन लोगों के द्वारा केवल चुनी हुई सरकार का होना जरूरी नहीं है, और ना मतलब वो जरूरी है बट सफिशिएंट नहीं है, जब तक कि जो संस्थाएं काम कर रही हैं वो लोकतांत्रिक तरीके से काम ना करें। और इसके अलावा हम देखेंगे कि डेमोक्रेसी है तो उसमें चुनाव का होना बड़ा इंपॉर्टेंस है, अगर चुनाव नहीं होगा तब तो लोकतंत्र सर्वाइव नहीं कर पाएगा। लेकिन इसमें एक और बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट बात है, और वो बात ये है कि एक डेमोक्रेसी को तब तक हम सफल नहीं मान सकते जब तक आप वहां के नागरिकों को कुछ अधिकार नहीं देते। इवन अपने विकास के लिए जो अधिकार है वह तो देने ही होंगे। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि एक डेमोक्रेसी अगर है, कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मैं आपको बताती हूँ, है ना, कुछ थोड़ा सा रिवाइज हो जाएगा आपका, थोड़ा सा जो पुराना भूल चुके हो। कितने बच्चे रिवीजन करते हैं बताओ जरा। तो देखो एक लोकतंत्र में बहुत जरूरी होता है कि ना केवल जो है वह निर्वाचित प्रतिनिधियों के द्वारा चले, बल्कि हम जो सिटीजन्स हैं उनको कुछ अधिकार भी दें। तो डेमोक्रेसी के लिए क्या-क्या जरूरी है, लोगों का शासन होना जरूरी है। अब लोगों का शासन दो तरह से हो सकता है, लोगों का जो शासन है वह दो तरह से हो सकता है, है ना, एक तो हो सकता है प्रत्यक्ष और एक हो सकता है अप्रत्यक्ष। और जब हम अप्रत्यक्ष शासन की बात करते हैं, हमने इनडायरेक्ट फॉर्म ऑफ डेमोक्रेसी को चूज किया है। हमने डेमोक्रेसी का कौन सा फॉर्म चूज किया है, इनडायरेक्ट, इनडायरेक्ट है ना, इनडायरेक्ट डेमोक्रेसी। अब इनडायरेक्ट डेमोक्रेसी में क्या होगा उसे समझो। इनडायरेक्ट डेमोक्रेसी में हम जो है वह डायरेक्ट किसी चीज को वोट के द्वारा नहीं चुन रहे, डायरेक्ट कोई नीति नहीं बना रहे, बल्कि यहाँ पर हमने क्या किया है, अप्रत्यक्ष इनडायरेक्ट में हमने अपने प्रतिनिधि को चुन लिया है। हमने क्या किया है, हमें रिप्रेजेंट कौन करेगा, हमने क्या किया, अपने रिप्रेजेंटेटिव्स जो हैं, जो हमारे प्रतिनिधि हैं, हमने इनको चुन लिया। अब ये जो प्रतिनिधि है ये आगे जाकर हमारे लिए लॉ मेकिंग का काम करेगा, कानून बनाने का काम करेगा, ठीक है।
कानून बनाने का काम करेगा, कानून व नीतियां। तो आपने एक अथॉरिटी जो है वह अपनी, चूंकि लोगों ने क्या किया, अपनी अथॉरिटी को ट्रांसफर कर दिया, खुद नहीं कर रहे हैं बल्कि ट्रांसफर कर दिया, और इसी वजह से इसको इनडायरेक्ट फॉर्म ऑफ डेमोक्रेसी कहा जाता है। लेकिन इसमें एक बात और बहुत ज़रूरी है कि देखो संस्थाएं होनी चाहिए डेमोक्रेसी में। क्या होना चाहिए? इंस्टीट्यूशंस, कुछ ऐसी संस्थाएं जो लोकतंत्र के लिए काम करें और एक बैलेंस तरीके से काम करें। तो जैसे कि हमारे यहाँ संस्कार सरकार के प्रमुख अंग में हम न्यायपालिका की बात करते हैं, न्यायपालिका, कार्यपालिका और विधायिका। न्यायपालिका, कार्यपालिका, विधायिका, और इसके अलावा और भी कुछ ऐसी स्वतंत्र संस्थाएं हैं जो कि ऑटोनोमस तरीके से काम करती हैं, जैसे कि यूपीएससी या स्टेट पीसीएस, ठीक है। तो जो संस्थाएं हैं ये लोकतांत्रिक तरीके से काम करें, ठीक है, लोगों के द्वारा जो है वह चुनी गई सरकार हो। लेकिन यहां तक जो चीजें हैं वह ठीक है, लेकिन सफिशिएंट नहीं है। एक लोकतंत्र में लोगों का चूंकि महत्व है, तो जब तक लोगों को आपने अधिकार नहीं दिए गए हैं, डेमोक्रेसी सरवाइव नहीं कर सकती, हम डेमोक्रेसी को अच्छा नहीं मान सकते। तो लोकतंत्र में क्या है कि हमने यहाँ पर व्यक्तियों को अधिकार दिए हैं। सभी लोकतांत्रिक देशों की अगर हम बात करें, विश्व के सभी डेमोक्रेटिक जो कंट्रीज हैं, जो लोकतांत्रिक देश हैं, उन सभी ने क्या किया है, जैसे कि बिल ऑफ राइट्स की तरह अधिकारों का घोषणा पत्र या बिल ऑफ राइट्स। देखो बिल ऑफ राइट्स का जो कॉन्सेप्ट है ये कहाँ से आता है? बिल ऑफ राइट्स का अगर हम कॉन्सेप्ट देखें तो शुरुआती जो है अधिकारों का घोषणा पत्र अमेरिका से है ना, भारतीय संविधान में अमेरिका से लिया गया है। तो डेमोक्रेटिक कंट्रीज ने क्या किया हुआ है कि एक जो पूरी लिस्ट है वह बना दी है और उसको संविधान में शामिल कर दिया। हमने भी सेम वही किया है ना। तो यहाँ पर क्या किया कि आपने अधिकारों की सूची बना दी, उसे ही अधिकारों का घोषणा पत्र कहा जा रहा है। अधिकारों की सूची आपने बना दी, आपने लिस्ट बना दी और उसे अधिकारों का घोषणा पत्र बिल ऑफ राइट की संज्ञा दी, राइट। और वही हम ये देखेंगे कि अगर हम indian constitution की बात करें तो हमने जो है वह कौन कौन से अधिकार दिए, अब हमें वो पढ़ने हैं। ये अधिकार जरूरी क्यों होते हैं जानते हो आप? इनको मूल क्यों कहा जाता है? कुछ कारण होते हैं। मूल अधिकार, fundamental rights, तो इसमें मूल का क्या मतलब है? क्योंकि ये व्यक्ति के विकास के लिए बहुत जरूरी है। आध्यात्मिक, मतलब हर तरह के व्यक्ति की जो हम अगर उन्नति की बात करेंगे, है ना, भौतिक, बौद्धिक, नैतिक और आध्यात्मिक, सो व्यक्ति के चहुमुखी विकास के लिए जरूरी है, चाहे उसका बौद्धिक विकास हो, उसका भौतिक विकास हो।
आध्यात्मिक विकास हो और नैतिक विकास हो, आध्यात्मिक और नैतिक, तो हर तरह के विकास के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि जो व्यक्ति है उसको कुछ ऐसे अधिकार दिए जाएं, है ना, कुछ ऐसे अधिकार दिए जाएं। साथ में मूल हमने इसको इसलिए भी कहा क्योंकि संविधान में सुरक्षा दी गई है। मूल हमने इसलिए भी कहा है ना क्योंकि संविधान ने एक तरह से गारंटी दी हुई है कि ये अधिकार जो है वे आपको दिए जाएंगे। और इसके अलावा हमने अधिकारों की अब तक हम बात कर चुके हैं कि अधिकार आखिर होते क्या हैं, अधिकार क्या होते, क्या जो चीज मैं चाहूं क्या वो मेरा अधिकार उसको कंसीडर किया जाए? नहीं। तो अधिकारों की जब हम बात करेंगे उनकी अपनी ही परिभाषा है। अधिकारों की परिभाषा ये कहती है कि व्यक्ति का ऐसा एक उचित दावा, रीजनेबल क्लेम, व्यक्ति का एक ऐसा उचित दावा जो वह अपनी सरकार, लोगों व अन्य लोगों से करता है, सरकार, परिवार या बाकी समाज के सदस्यों से करता है कि उसे ये अधिकार मिलने चाहिए। और ये क्या है बच्चों, रीजनेबल क्लेम होना चाहिए, अनरीजनेबल नहीं कि नहीं मैं कुछ भी करूं मेरी मर्जी, वो वाली बात नहीं चल रही। तो रीजनेबल क्लेम होना चाहिए, है ना। रीजनेबल आपका जो दावा है वह औचित्य सिद्ध हो, उसका कुछ इंपॉर्टेंस हो, वो आपके विकास के विकास में जो है वह भागीदार होना चाहिए, आपके डेवलपमेंट के लिए जरूरी है। तो आप शिक्षा का अधिकार तो मांग सकते हो, लेकिन आप राइट टू स्मोक को अधिकार के रूप में नहीं मांग सकते। क्यों नहीं मांग सकते? क्योंकि वो हम सब जानते हैं, पैकेट पर भी लिखा होता है, जो भी इस तरह के मादक पदार्थ होते हैं धूम्रपान वाले, कि ये हमारे हेल्थ के लिए जो है वह हानिकारक हैं, है ना। तो यहाँ पर क्या है कि ये ना केवल हेल्थ बल्कि एक समय के बाद अब जब आपका नशे के बाद आचरण प्रभावित होगा, आपका परिवार प्रभावित होगा, समाज प्रभावित होगा, तो यहाँ पर क्या है कि इस तरह के अधिकारों की मांग आप नहीं कर सकते। सो ये जो क्लेम है वह शुड बी कैसे होने चाहिए, रीजनेबल होना चाहिए और आपके डेवलपमेंट में सहायक होने चाहिए। इस तरह के अधिकार आपको दिए गए हैं, ना कि हर वो अधिकार, हर वो बात जो एक व्यक्ति की इच्छा हो वो अधिकार नहीं हो सकता, उन उसके बीच में रेखा है, है ना। सो रीजनेबल क्लेम, और ये जो रीजनेबल क्लेम है समाज भी माने इसे, सोसाइटी जो है वह रिकॉग्नाइज करे और जो लॉ है वह सेंक्शन करे, तो ये जो है वह अधिकार हो जाते हैं। इस बात को भी हम क्लास 11 पॉलिटिकल थ्योरी में पढ़ चुके हैं, अधिकारों वाले चैप्टर में, कि अधिकार जो है वह आखिर क्या है। ठीक है, अब बात करते हैं हम fundamental rights की। वैसे आप काफी कुछ अगर आपने अब तक पढ़ा है आप समझ गए होंगे कि आखिर अधिकारों की बात कहाँ कहाँ की गई है, ठीक है। और अगर नहीं भी पढ़ा तब भी कोई बात नहीं, यहाँ पे भी सारी चीजें आपको मिल जाएंगी। देखो।
सो, अब हम आते हैं अधिकार, fundamental rights. पहले तो मैं कुछ संविधान देखो, ज्यादातर आप देखेंगे कि laxmikant में आपको संवैधानिक मतलब सारी चीजें जो है वो संवैधानिक पक्ष ज्यादा मिलेगा, है ना, कि भाई संविधान में जो है वह ये लिखा हुआ है, आप चीजों को कनेक्ट शायद ना कर पाए, उसके लिए एक एनसीईआरटी की हमें जरूरत होती है, है ना। तो यहाँ पर देखो, सबसे पहले हम अगर संविधान की बात करें तो हमने संविधान के भाग तीन में इसको लिख दिया है और भाग तीन में लिख दिया है, इसे भारत का मैग्ना कार्टा भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? मैग्ना कार्टा कहा जाता है। और बेसिकली मैग्ना कार्टा जो शब्द है ये देखो किससे संबंधित है। मैग्ना कार्टा अधिकारों का वह प्रपत्र है जिसे सबसे पहले इंग्लैंड में शुरू किया गया था। सामंतों के दबाव में इंग्लैंड में जो राजा थे किंग जॉन, उनके द्वारा बेसिकली जारी किया गया था। और नागरिकों के मूल अधिकार के संबंध में, नागरिकों को जो भी अधिकार अब तक विश्व में कहीं भी दिए गए हैं उनके संबंध में पहला कोई रिटर्न था वो प्रपत्र, सबसे पहला, है ना, इसलिए उसको मैग्ना कार्टा that time कहा गया। और इसे भारत का मैग्ना कार्टा, या फिर इस तरह से प्रश्न आ जाए कि भारत के, भारतीय संविधान के किस भाग को भारत का मैग्ना कार्टा कहा जाता है, वो होगा आपका मौलिक अधिकार। क्यों कहा जाता है आगे समझ में, है ना। तो यहाँ पर हम देखेंगे कि भाग तीन में और अनुच्छेद बारह से पैंतीस तक, अनुच्छेद बारह से पैंतीस तक जो मूल अधिकारों का वर्णन है वह किया गया है। साथ में हम देखेंगे कि बेसिकली एक लंबी जो सूची है वह हमें दी गई है, है ना, मूल अधिकारों की, मूल अधिकारों की, और शायद ही इतना लंबा और विस्तृत वर्णन किसी और संविधान में किया गया हो। मूल अधिकारों की लंबी एंड विस्तृत सूची संविधान में दी गई है, ठीक है, क्लियर है। और हमने मूल अधिकार क्यों कहा? क्योंकि ये व्यक्ति के विकास के लिए, चहुमुखी विकास मतलब वही भौतिक, आध्यात्मिक, नैतिक, है ना। सो व्यक्ति के विकास हेतु आवश्यक हैं, व्यक्ति के विकास हेतु आवश्यक हैं। और साथ ही साथ ये जो मौलिक अधिकार हैं, संविधान ने चूंकि लिखा हुआ है, संविधान में एक भाग में इसको संरक्षित किया गया है, तो संविधान द्वारा इसकी जो गारंटी है वह दी गई है, संविधान द्वारा गारंटी दी गई है, ठीक है, fundamental rights की। अब देखो एक बात पर आते हैं कि आखिर इसका उद्देश्य क्या रहा होगा, इसका उद्देश्य क्या रहा होगा। तो फंडामेंटल राइट का जो उद्देश्य था, फंडामेंटल राइट को शामिल करने का मेन अगर हम ऑब्जेक्टिव की बात करें, ठीक है, इसका उद्देश्य क्या रहा होगा? इसका उद्देश्य था राजनीतिक लोकतंत्र की स्थापना करना। क्या उद्देश्य था? पॉलिटिकल डेमोक्रेसी, पॉलिटिकल डेमोक्रेसी, है ना, राजनीतिक लोकतंत्र की स्थापना, राजनीतिक लोकतंत्र की स्थापना करना इसका मेन उद्देश्य है, ठीक है। अच्छा, एक बात यही समझ लो, नोट करके लिख लो, अगर हम डीपीएसपी की बात करेंगे मतलब राज्य की नीति के निदेशक तत्व, जो अगला हमारा चैप्टर होगा, इसका उद्देश्य जानते हो क्या है? आर्थिक व सामाजिक लोकतंत्र, आर्थिक व सामाजिक लोकतंत्र की स्थापना। कभी-कभी इसके साथ पॉलिटिकल भी लिख दिया जाता है, बट टेक्निकली अगर शब्द आता है कि क्या उसका उद्देश्य है तो याद रखना कि जब हम मौलिक अधिकारों की बात करेंगे तो पॉलिटिकल डेमोक्रेसी को स्टैब्लिश करना ये इसका मेन उद्देश्य होगा। और जब हम डीपीएसपी की बात करेंगे, राजनीति के निदेशक तत्व, जो कि भाग चार में आर्टिकल 36 से 51 तक है, उसका उद्देश्य होगा आर्थिक व सामाजिक लोकतंत्र की स्थापना, ठीक है। अच्छा देखो, इसका उद्देश्य बेसिकली अगर हम मौलिक अधिकारों की बात करें शब्द में तो आप ये समझ गए। इसके अलावा इसका उद्देश्य क्या है कि कानून की सरकार बनाना, ना कि व्यक्तियों की। कानून की सरकार बनाना, इसका मतलब क्या है? कानून की सरकार बनाना, ना कि व्यक्ति की। अरे भाई, व्यक्ति जो है वही तो शामिल है ना कहीं ना कहीं, ना कि व्यक्तियों की। फिर हम कैसे इस बात को कह रहे हैं? हम ऐसे कह रहे हैं क्योंकि जो भी आएगा सरकार में वो कानून के अनुसार ही कार्य करेगा, है ना। जो भी सरकार में जो भी व्यक्ति शामिल हैं, जो भी कॉल ऑफ सरकार है, वो क्या होंगे? वो उसी तरीके से काम करेंगे जो नियम बना हुआ है, जो विधि बनी हुई है, जो हमारा संविधान कहता है। वो इसके आगे जाके या इसके बियॉन्ड कॉन्स्टिट्यूशन जो है वह काम नहीं कर सकते, बियॉन्ड लॉ जो है वह काम नहीं कर सकते। इसलिए कहा जाता है कि कोई भी जो व्यक्ति है वह कानून के ऊपर नहीं है, है ना। No one can above the law, ना ही राष्ट्रपति। तो राष्ट्रपति की बात करें या फिर राष्ट्रपति के यहाँ काम करने वाली कांताबाई की बात करें, उन दोनों का जो एक हम कहें कि व्यक्ति के रूप में जो महत्व है वह बराबर होगा, है ना। विशेष अधिकारों की बात नहीं हो रही, व्यक्ति के रूप में जो महत्व है वह बराबर होगा। सो कानून की सरकार बनाना, ना कि व्यक्तियों की सरकार। कोई भी जो व्यक्ति है वह कानून के ऊपर नहीं है, और इसलिए ये कहा जाता है कि हमारे देश में कॉन्स्टिट्यूशन की सुप्रीमेसी है, संविधान की सर्वोच्चता है, क्योंकि संविधान ही यह बताएगा कि जो सरकार है वह कैसे चलेगी, संविधान ही यह बताएगा कि राष्ट्रपति का निर्वाचन कैसे होगा, प्रधानमंत्री जो है वह कौन बन सकता है, क्या उसके लिए योग्यताएं हैं, और कौन कैसे जो है वह सुप्रीम कोर्ट और बाकी जो हाई कोर्ट है उन सबके गठन की बात करेगा। तो यहाँ पर क्या हुआ कि संविधान की सर्वोच्चता है नहीं है, तो याद रखना इस वर्ड को, कॉन्स्टिट्यूशन की सुप्रीमेसी है।
Constitution संविधान की सर्वोच्चता है, विधि की सर्वोच्चता है, ठीक है। मौलिक अधिकारों का उद्देश्य क्या हो गया कि कानून की सरकार बनाना, ना कि व्यक्तियों की सरकार बनाना, राजनीतिक लोकतंत्र की स्थापना करना। अच्छा ये बताओ, अगर आप रा-, हम समानता की बात करेंगे और समानता में जब हम राजनीतिक समानता की बात करेंगे, इसका मतलब क्या होगा? इसका मतलब होगा one, uh, one person one vote one value, है ना, यही पॉलिटिकल इक्वालिटी कही जाती है। तो यहाँ पर हम देखेंगे कि बेसिकली राजनीतिक लोकतंत्र की स्थापना करना, या इसके आगे देखो कुछ और बातों को हम समझते हैं कि जो ये fundamental rights है, इनका मेन काम जो है वह आखिर क्या होगा। Fundamental rights, मौलिक अधिकारों की हम बात करेंगे तो मेन काम क्या होगा कि ये जो है वह एक ऐसी लाइन खींच देते हैं जिसपे कि do not cross लिखा होता है, ठीक है। किसके लिए? गवर्नमेंट के लिए, गवर्नमेंट के लिए, सरकार के लिए। तो यहां पर ये जो do not cross की लाइन है, do not cross, ठीक है, तो यहां पर गवर्नमेंट देखो कोई भी ऐसी लॉ, कोई भी ऐसा लॉ, कोई भी ऐसी विधि नहीं बना सकती जो मौलिक अधिकारों को प्रभावित करे। कोई ऐसी विधि नहीं बना सकता, नहीं बना सकती जो fundamental rights को प्रभावित करे। इसमें जो if but है वो हम आगे पढ़ेंगे, ठीक है, आगे समझेंगे, को प्रभावित करे। तो गवर्नमेंट देखो इस लाइन को क्रॉस करके जो है वह ऐसे लॉ नहीं बना सकती। अगर ऐसे लॉ बनाएगा तो सुप्रीम कोर्ट उसको असंवैधानिक या शून्य घोषित कर सकता है, ठीक है। कोई भी इस तरह की जो लॉ है, नियम है, वह नहीं बना सकता। तो यहाँ पर याद रखो कि चूंकि एक लोकतंत्र में बहुत जरूरी होता है कि सरकार जो है, सरकार की कुछ सीमाएं हों, तो यहाँ पर याद रखना कि ये सरकार की लिमिट है कि सरकार अपनी सीमा में रहकर काम करे, और ज्यादातर देशों के संविधान ने ये जो सीमा बनाई है, सरकार अपनी सीमा में रहकर काम करे।
ठीक है, अपनी सीमा में रहकर कार्य करे। तो यहां पर क्या किया गया, गवर्नमेंट को बेसिकली लिमिटेड कर दिया। गवर्नमेंट को क्या किया, लिमिटेड कर दिया, गवर्नमेंट को लिमिटेड कर दिया है ना, अपनी सीमा में रहकर काम करे। और ज्यादातर जो लोकतंत्र है विश्व के, उन्होंने क्या किया, ये जो सीमा रेखा खींची है कि सरकार किस तरह के नियम बना सकती है, तो ऐसे नियम नहीं बना सकती कि नागरिकों के जो मूल अधिकार है वह वापस ले सके, तो अपनी सीमा में रहकर काम करे। और सीमित सरकार क्यों कहा जाता है या कॉन्स्टिट्यूशन, देखो सीमित सरकार का मतलब है संवैधानिक सरकार जो संविधान के अनुसार बनी हो। सीमित सरकार, और याद रखना ये जो बात है वह यूपीएससी ने पूछी हुई थी कि सीमित सरकार का मतलब क्या है या संवैधानिक सरकार का मतलब क्या है, तो सीमित या संवैधानिक, इसका मतलब क्या होगा कि संविधान के अनुसार ही जो कार्य करने वाली सरकार है, संविधान बताएगा कि कैसे ये जो सरकार है वह बनेगी, है ना। तो यहाँ पर फंडामेंटल राइट का मेन काम यही होता है कि नागरिकों के जो अधिकार है, ठीक है, उनके विकास के लिए जो ऐसे इंपॉर्टेंट राइट्स है उनकी रक्षा करने का काम है ये, ठीक है। तो यहाँ पर याद रखना कि नागरिकों की ये बेसिकली इसका मेन उद्देश्य होगा कि नागरिकों की आजादी, नागरिकों की आजादी व अधिकारों की रक्षा, नागरिकों की आजादी व अधिकारों की रक्षा सरकार से करना या राज्य से करना, ठीक है, ये फंडामेंटल राइट का काम होगा। नागरिकों की आज़ादी और अधिकारों की रक्षा करना ये काम होगा, ठीक है। तो मूल अधिकारों को इसलिए याद रखना कि संविधान के द्वारा गारंटी व सुरक्षा प्रदान की गई है, बाकी इनको लागू कराने और क्या आगे विधियां हैं वो हम आगे पढ़ेंगे, ठीक है। अच्छा देखो, अब हम मूल रूप के मूल रूप से जो हमारा संविधान है वह हमें कितने आ, अधिकार देता है, एक बार हम उसकी बात करेंगे। डेमोक्रेसी से चीजों को जोड़ा, ठीक है, फंडामेंटल राइट के बारे में बात की, कहा है इसका वर्णन है, और साथ में हमने देखा कि फंडामेंटल राइट का काम जो है वह क्या है, तो गवर्नमेंट जो है वह ऐसा कोई नियम नहीं बना सकती, एक do not cross की लाइन जो है वह खींच देता है। सो, भारतीय संविधान की हम बात करें, मूल रूप से जो है वह इसमें सात अधिकार दिए गए थे, पहले राइट टू प्रॉपर्टी भी इसमें शामिल था। मूल रूप से हम देखेंगे कि सात अधिकार दिए गए थे, ठीक है। इस बात को मैं लिख देती हूं कि मूल रूप से मूल संविधान में, मूल संविधान में सात fundamental rights थे। हर बार मौलिक अधिकार नहीं लिखूंगी, केवल एफ आर लिखूंगी, समझ जाओगे ना। सो मूल संविधान में सात फंडामेंटल राइट थे, है ना। और एक और जो फंडामेंटल था वह था राइट टू प्रॉपर्टी, संपत्ति का अधिकार। राइट टू प्रॉपर्टी, संपत्ति का अधिकार। राइट टू प्रॉपर्टी, संपत्ति का अधिकार, है ना। और देखो इसमें क्या किया गया कि संपत्ति का अधिकार जो है वह बाद में इससे हटा दिया गया। ये कब हुआ? ये हुआ कि 1978 में, 1978 में एक संविधान संशोधन हुआ, चवालीसवां संविधान संशोधन, चवालीसवां संविधान संशोधन हुआ और इसके द्वारा संपत्ति के अधिकार को फंडामेंटल राइट से हटा दिया गया। ठीक है, और याद रखना कि इसे फंडामेंटल राइट की सूची से बाहर कर दिया गया। फंडामेंटल राइट की सूची से क्या किया गया? बाहर कर दिया गया। कितने बचे? छह बचे। अब जो छह है वो देखते हैं। छह मौलिक अधिकार प्रदान करता है। समता का अधिकार जो कि 14 से 18 तक है, स्वतंत्रता का अधिकार जो कि 19 से 22 तक है, शोषण के विरुद्ध अधिकार जो कि 23 और 24 में है, धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार जो कि 25 से 28 है, संस्कृति और शिक्षा संबंधी अधिकार जो कि 29 और 30 में है, और संवैधानिक उपचारों का अधिकार जो कि 32 में है। समानता का अधिकार बताता है, राइट टू इक्वालिटी आपको बताएगा, कुछ समानताओं की चर्चा करता है, व्यक्ति किस तरीके से समान है, किसके आधार पर भेदभाव नहीं किया जाता है, सरकार ने कैसे अनटचेबिलिटी और उपाधियों का अंत किया, उन सब की बात करेगा 14, 15, 16, 17, 18 में। स्वतंत्रता के अधिकार की बात करेंगे तो कुछ स्वतंत्रताएं जो है वह दी गई है, 19 से शुरू होती है। सबसे पहले जब हम आ, आ, आर्टिकल 19 की बात करेंगे, इसमें छह स्वतंत्रताओं का वर्णन है, 20, 21, 22, और इसमें सबसे इंपॉर्टेंट हम जब बात करेंगे article 21 right to life and personal liberty, स्वतंत्र व्यक्ति का, व्यक्ति के जीवन का अधिकार और व्यक्तिगत अधिकार, है ना। तो यहाँ पर स्वतंत्रता के अधिकार की हम बात करेंगे। इसके बाद हम देखेंगे शोषण के विरुद्ध अधिकार। जब देश आजाद हुआ था, इंडिपेंडेंट इंडिया में हम देखेंगे कि मिलियन ऑफ ऐसे लोग थे, है ना, जो कि अंडर प्रिविलेज थे, उन्हें विशेषाधिकार समाज में नहीं था, समानता नहीं थी, और ऐसे में क्या था, बंधुआ मजदूरी, दास प्रथा, इस तरह की चीजें चल रही थी, बच्चों का शोषण करना। तब जरूरी था कि हम शोषण के अधिकार को इसमें शामिल करें। और यहाँ पे भी एक बार देख लो कि समता के अधिकार को स्वतंत्रता के ऊपर प्रायोरिटाइज किया गया या ऊपर रखा गया, उसका भी मतलब है क्योंकि अगर समानता नहीं होगी तो स्वतंत्रता नहीं होगी। बेसिकली समानता और स्वतंत्रता हमारे डेमोक्रेसी में दिए जाने वाले ऐसे सिग्निफिकेंट, मतलब डेमोक्रेसी के लिए बहुत ही ज्यादा एसेंशियल है, बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है। किसी भी देश में स्वतंत्रता और समानता की बुनियाद जरूर रखी गई है।
कि कुछ स्वतंत्रताएं दी गई है नागरिकों को, सिटीजन्स की कुछ फ्रीडम है और इक्वालिटी है, है ना। जैसे कि राज्य जो है वह किसी से भेदभाव ना करे, बहुत जरूरी है, बहुत मस्ट है ये सभी डेमोक्रेसी में। तो ये दोनों बेसिकली क्या है कि किसी भी डेमोक्रेसी के एक हम पिलर कह सकते हैं। तो समानता, स्वतंत्रता के अधिकार, शोषण के विरुद्ध अधिकार हमने देख लिया, धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार आर्टिकल 25 से 28, इसमें कई तरह की धर्म की स्वतंत्रता, धर्म से संबंधित स्वतंत्रताओं की बात की गई है कि व्यक्ति अपने लेवल पर मानने के लिए स्वतंत्र है तो एक उसका प्रबंधन करने के लिए भी स्वतंत्र है, ठीक है, संस्थाएं बनाने के लिए भी स्वतंत्र है तो प्रचार प्रसार करने के लिए भी स्वतंत्र है। पर सुप्रीम कोर्ट कहती है कि धर्म का प्रचार प्रसार आप इस इंफॉर्मेशन को स्प्रेड करने के लिए स्वतंत्र हो, लेकिन आप ये सोचो कि धर्म या डर या लालच के द्वारा धर्म परिवर्तन करा लो तो रिलीजन, अगर हम कन्वर्जन की या फोर्सफुली कन्वर्जन की बात करें, ठीक है, वो जो है गलत है। संस्कृति, अच्छा एक और बात, एक और प्रश्न आता है कि हमने धर्म की स्वतंत्रता के अधिकार को क्यों स्वतंत्रता में ही एक पॉइंट जोड़ देते ना, 19 से 22 रखा, एक और 23 यही कर देते कि धर्म की स्वतंत्रता भी साथ साथ हो जाती। अलग से हमने क्यों किया? अलग से इसलिए किया क्योंकि हम इंडिया को एक सेकुलर स्टेट के रूप में, हम वो हमारा जो शब्द है, जो सेकुलर जो वो वर्ड है ना, हम उसको दिखाना चाहते थे, हम उसको बताना चाहते थे कि राज्य का जो नेचर है कि भले धर्म के आधार पर विभाजन हो गया है देश का, धर्म के आधार पर विभाजन हुआ कि मुस्लिमों के लिए पाकिस्तान हो गया, ठीक है, लेकिन ऐसा नहीं है कि भारत में जो बचे वह केवल हिंदू थे। अच्छा, एक बात पार्टीशन को लेके कही जाती है कि ऑटोमेटिकली अपने आप ही भारत जो है वह हिंदू राष्ट्र बन गया, क्योंकि पाकिस्तान सारा मुस्लिम जो है, मुस्लिम जो है वह पाकिस्तान में चले गए। मुस्लिम जितने पाकिस्तान में गए, जो पूर्व और पश्चिमी पाकिस्तान पहले था, जो उसमें गए, है ना, हम देखेंगे कि इंडिया की आबादी में अब भी 10 से 11% मुसलमान थे, इसके अलावा और भी धर्म के लोग थे। तब हम हिंदू राष्ट्र नहीं बने, बल्कि हमने एक सेकुलरिज्म जो है, धर्मनिरपेक्षता अपनाया, सभी धर्मों को समान आदर दिया और सभी को धार्मिक धार्मिक स्वतंत्रता भी दी, आर्टिकल 25 से 28। तो इंडिया का जो नेचर है हम उसको दिखाना चाहते थे। संस्कृति और शिक्षा संबंधी अधिकार, बेसिकली ये जो अधिकार है वह अल्पसंख्यक माइनॉरिटीज को है, चाहे वह संख्या में कम हो, भाषा में कम हो, धर्म के नाम पर कम हो, संख्या में कम हो। तो यहाँ पर क्या है कि क्या हमें बहुसंख्यक, मतलब जो ज्यादा संख्या में, कि अगर 80% अगर हिंदू है या, या फिर 70% अगर हिंदू है, तो क्या उनकी संस्कृति को बाकी सब पर थोप दिया जाए? बहुसंख्यवाद, जो ज्यादा संख्या में है, ये शब्द समझ में आ रहे हैं आपको? एनसीईआरटी जरूर पढ़ो, और सारे लेक्चर्स अवेलेबल है। अगर लग रहा है कि भाई ये जो मैडम बता रही वो कहाँ से बता रही, ये सारी इसमें चीज़ें नहीं, सब एनसीईआरटी का है। दोनों को मिला के पढ़ोगे तो आपके जो विजन है वह ज़्यादा आपके इंसाइट्स जो है वह ज़्यादा आपको पता चलेंगे कि कैसे कैसे आपको आंसर लिखना है। मेंस में आंसर राइटिंग के लिए केवल सीधा सीधा आंसर नहीं आता कि बस आपने केवल आर्टिकल्स लिख दिए, आपने केवल ये पॉइंट्स बता दिए, बल्कि इसके लिए ज़रूरत होती है इसके पीछे का कॉन्सेप्ट्स। और क्वेश्चन जो आता है मेंस में वहीं से आता है। आप सोचोगे अरे मैंने तो धर्म की स्वतंत्रता के पूरे आर्टिकल्स याद किए गए, क्वेश्चन तो ये पूछा नहीं, क्वेश्चन तो पूछ लिया कि क्यों आखिर हमने इसको शामिल किया। तो आपके दिमाग से आपका पढ़ने का तरीका गलत है तो यूपीएससी थोड़ी ना ऐसे प्रश्न पूछने लगेगा। यूपीएससी का अपना अलग स्टैंडर्ड है, वो चाहता है कि बच्चा जब इस चीज़ को पढ़े उसे ये भी पता हो कि इसके पीछे शामिल करने का जो भाव है वह क्या था, इसको अलग दिखाने का भाव क्या था। तो संस्कृति शिक्षा संबंधी अधिकार आर्टिकल 29 30 की बात करेंगे। अब देखो संवैधानिक उपचारों का अधिकार, राइट टू कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज। संवैधानिक उपचारों का अधिकार आर्टिकल 32 कहता है, डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने कहा इसे heart and soul of the constitution कहा कि भारतीय संविधान का आत्मा और हृदय है। संवैधानिक उपचारों का अधिकार कहता है कि अगर आपके मौलिक अधिकारों का हनन होता है तब आप इसको लागू कराने के लिए सीधा सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं, high court also but supreme court भी जा सकते हैं। तो संवैधानिक उपचारों का अधिकार यही कहता है। और संवैधानिक उपचारों के लिए आपके मौलिक अधिकारों को लागू कराने के लिए जो सुप्रीम कोर्ट है आर्टिकल 32 के अंतर्गत कुछ रिट जारी कर देती है। रिट मतलब ऐसे विशेष कानून या फिर ऐसे विशेष निर्देश जो कि किसी को दिए जा सकते हैं, कुछ करने या ना करने को कह सकती है न्यायपालिका। तो कुछ रिट जारी करती है जिसमें हम पांच तरह की रिटों की बात करेंगे, है ना, जिसमें हम पांच तरह की, जैसे कि बंदी प्रत्यक्षीकरण है, परमादेश है, निषेध है, है ना, एंड अधिकार प्रक्षा, उत्प्रेषण है, सर्टियोरारी। तो यहाँ पर क्या है कि संवैधानिक उपचारों का अधिकार है। यूपीएससी ने एक बार प्रश्न पूछा कि रिट जारी करने का जो अधिकार है वह केवल और केवल सुप्रीम कोर्ट के पास है, गलत हो गया, हाई कोर्ट के पास भी है आर्टिकल 226 के अंतर्गत, 226 आर्टिकल 32 के अंतर्गत सुप्रीम कोर्ट रिट जारी करता है और 226 के अंतर्गत हाई कोर्ट जारी करता है। ठीक है, तो ये हुई कुछ अधिकारों की बात। अब चलते हैं आगे और एक एक अधिकार को पढ़ते हैं। अधिकार के पहले आओ थोड़ा सा रिफ्रेश कर लेते हैं खुद को और याद कर लेते हैं कि अब तक हमने क्या पढ़ा है अधिकारों को लेकर। सो अधिकार का मतलब क्या है? अधिकार तभी संभव है जब आप ऐसा दावा करते हैं जो दूसरों के लिए भी समान रूप से संभव हो। आप अपने लिए कुछ इस तरह की स्वतंत्रता मांगो, आप अपने लिए कुछ इस तरह की स्वतंत्रता चाहो कि भाई मैं क्रिकेट खेलने के नाम पर पड़ोसी के घर के शीशे जो है वह तोड़ता रहूं, तो उसको भी आज्ञा दे दो फिर इस बात की, फिर ये जो राइट है वह उसके पास भी होना चाहिए, है ना। तो यहाँ पर क्या है कि अधिकार संभव कब है? दावे के रूप में अगर आप कुछ कह रहे हो कि मुझे ये मिलना चाहिए, वो तभी संभव है जब आप ये मानो कि वो जो सेम अधिकार है वह दूसरे का भी हो।
दूसरे के पास भी उतनी ही मात्रा में उतना ही जो है अधिकार होना चाहिए। एक अधिकार दूसरों के अधिकारों का सम्मान करने के दायित्व के साथ आता है। कहा जाता है कि आपकी स्वतंत्रता कहाँ तक, जहां तक दूसरे की स्वतंत्रता प्रभावित ना हो रही हो, आप अपनी स्वतंत्रता का आनंद लाभ उठाइए, पर दूसरे की स्वतंत्रता और देश की एकता अखंडता, देश की सुरक्षा को खतरे में ना डालिए। अब देखो जैसे कि आईबी वाले हैं या फिर इस तरह की जो भी हमारी खुफिया एजेंसी, जो एजेंसीज है, ये कहे कि नहीं मुझे तो सूचना का अधिकार है या फिर मुझे तो राइट टू एक्सप्रेस अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का अधिकार है, तो मैं तो अभिव्यक्त कर दूंगा, मैं तो ये बत, बात बता दूंगा। आप नहीं बता सकते, देश की सुरक्षा का मामला है, नहीं बता सकते। तो यहाँ पर क्या आपका राइट टू एक्सप्रेस आया, तो कुछ इसके अपवाद भी होंगे, है ना। तो यहाँ पर हमने देखा कि एक अधिकार दूसरों के अधिकारों के साथ, तो यहाँ पर कहा जाता है कि आपकी जो स्वतंत्रता है वो कहाँ तक, जहां से दूसरे की जो लिमिट है वह ना शुरू हो रही हो। अगर ये मान लीजिए ये बी व्यक्ति कहता है कि मुझे राइट टू एक्सप्रेस है और इस अभिव्यक्ति में मैं कुछ लिखकर कुछ बोल सकता हूं, ठीक है, चलो मैंने पोएम लिखी, अभिव्यक्ति है, ठीक है, कोई आपने ट्वीट किया, ये आपकी अभिव्यक्ति है, ठीक है, आपने सोशल मीडिया पोस्ट किया, ये आपकी अभिव्यक्ति हो गई, ठीक है, सोशल मीडिया पर कोई पोस्ट किया, आपकी अभिव्यक्ति हो गई। आपने एक व्यक्ति की पिक ले ली, आपकी अभिव्यक्ति है, पर इसकी राइट टू प्राइवेसी कहाँ जाएगी? तो यहां पर अगर किसी व्यक्ति का के अधिकारों का हनन हो रहा है, ऐसी कंडीशन में क्या होगा, ऐसी कंडीशन में आपको संतुलन, एक जो बैलेंस है वह बनाना होता है, अधिकारों में संतुलन बनाना होता है कि जहां से दूसरे की लिमिट शुरू हो रही है वहां से अभी अपने अपनी अभिव्यक्ति थोड़ी सी कम कर लो। तो यहाँ पर क्या है कि आपको अभिव्यक्ति है बट इसकी भी तो प्राइवेसी है, इसको भी तो निजता का अधिकार है, तो आप इसके मामले में क्यों अभिव्यक्ति ज्यादा अपनी दिखाएं, अपने मामले में दिखाइए। तो यहाँ पर नेक्स्ट है, समाज द्वारा उचित माना जाना जरूरी नहीं है। अधिकारों की अगर हम बात करें तो जो सोसाइटी है मस्ट बी रिकॉग्नाइज, सोसाइटी उसको जरूर माने। जैसे कि अगर सोसाइटी उसको नहीं मान रही, फॉर एग्जाम्पल हम लिव इन रिलेशनशिप के कॉन्सेप्ट की बात करें, लिव इन रिलेशनशिप, गवर्नमेंट ने, सरकार ने इसके लिए कानून भी बना दिया भाई, विधि भी बना दी, सुप्रीम कोर्ट में भी कुछ मामले हो गए, लेकिन क्या सर, समाज इसको मानता है? आप इसको अधिकार के रूप में मांग सकते हैं? तो या फिर कुछ ऐसे जैसे अभी सरकार ने कानूनी रूप से हम देखेंगे कि चाहे धारा 377 जो है उसका हटाना हो, गैर आपराधीकरण हो या फिर समलैंगिक विवाह हो, क्या आप उसको समाज से मांग सकते हैं? कानून भले दे दे रहा है, कुछ चीजें समाज नहीं मान, मानता है ना। तो यहाँ पर क्या है कि इस ये आपका पेपर फोर का विषय हो जाते हैं, एथिक्स वाला पेपर फोर का विषय हो जाते हैं। तो समाज के द्वारा उचित माना जाना जरूरी है वो अधिकार। तो अधिकार का मतलब क्या है? अधिकार जो है ऐसा दावा जो कि औचित्यपूर्ण हो, समाज माने और कानून भी मान ले। अगर कानून ने नहीं माना तब तो वो प्राकृतिक अधिकार है। कानूनी अधिकार कहाँ हुआ? प्राकृतिक अधिकार है कि अच्छी अच्छी बातें तो दीवारों पे बहुत लिखी रहती हैं, उसका इंप्लीमेंट क्या है?
वही बात हो गई है ना, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए और बी जो है वह इसमें सही है। चलिए अब हम चलते हैं एक प्रश्न की तरफ। प्रश्न है, चलो खैर ये क्वेश्चन आप, तो सबसे पहले हम राइट टू इक्वालिटी को पढ़ने वाले हैं। राइट टू इक्वालिटी में ये क्वेश्चन देखो, मौलिक अधिकारों की निम्न श्रेणियों में से कौन सी एक भेदभाव के रूप में अस्पृश्यता के विरुद्ध सुरक्षा शामिल करती है। सबसे पहले आपको पता होना चाहिए इसका आर्टिकल कि भाई ये जो है, अगर आपको इसका मूल पता है कि अस्पृश्यता अनटचेबिलिटी जो है इसको खत्म करना, अस्पृश्यता का अंत मतलब समानता, भेदभाव ही तो हो रहा था, तो भेदभाव को उल्टा क्या है, समानता। अस्पृश्यता क्या है कि आपने जाति आधारित असमानता दिखा दी। <coughs> कोई व्यक्ति दलित या निम्न कास्ट का था उसको अलग कप में चाय दे देना, ये क्या दिखा रहा था, ये कास्ट के बिहाफ पर डिस्क्रिमिनेशन जो है वे दिखा रहा था। तो यहाँ पर सरकार क्या है, चूंकि प्रतिबद्ध है इक्वालिटी के प्रतिबद्ध है स्वतंत्रता के लिए, और ऐसे में वह क्या कर रहा है, ऐसे में वह आर्टिकल 17, आर्टिकल 17 में अनटचेबिलिटी को अबॉलिश कर रहा है, अस्पृश्यता का अंत, और इसको अपराध बना दिया गया कि अगर किसी ने प्रैक्टिस किया है ना, किसी ने इस आधार पर भेदभाव किया कास्ट बिहाफ पर, तो ये अपराध के रूप में देखा जाएगा, आर्टिकल 17। अब हमने, हमें पता है कि समानता का जो अधिकार है, जो राइट टू इक्वालिटी है, ये राइट टू इक्वालिटी किसमें लिखी हुई है, समानता के अधिकार की हम बात करें आर्टिकल 14 से आर्टिकल 18 तक। आर्टिकल 17 किसमें आया, अस्पृश्यता, है ना। तो यहाँ पर क्या है, शोषण, स्वतंत्रता, संवैधानिक या समानता का अधिकार, ऑप्शन नंबर डी इसका आंसर है। इस तरह ये क्वेश्चन बहुत पुराना नहीं है, 2020 का प्रश्न है, 2020 का क्वेश्चन है, ठीक है। चलिए कुछ मेंस के क्वेश्चन दिखा दूं, कुछ मेंस के क्वेश्चन दिखा दूं। यूपीएससी पीवाईक्यू मेंस 2021 का क्वेश्चन है, 20 का है और 17 का है। 2021 में कहा जाता है संयुक्त राज्य अमेरिका और भारत के संविधान में समानता के अधिकारों की धारणा की विशिष्ट विशेषताओं का विश्लेषण कीजिए। जब मेंस में प्रश्न आता है तब कंपैरेटिव स्टडी पूछी जाती है, तुलनात्मक संविधान की जो भी लक्षण है आपको पता होने चाहिए। जैसे कि 2023 में जब प्रश्न पूछा, 2020 में जब 3 में प्रश्न पूछा, तो यहाँ पे अधिकारों की तुलना करा ली बच्चों, देखो इस चीज को समझना, यहाँ पे अधिकारों की तुलना करा ली। और वैसे 2023 में जब प्रश्न आया तो उसमें संसद को लेकर, क्योंकि संसदात्मक व्यवस्था हमने कहाँ से ली है, ब्रिटेन से, तो ब्रिटेन और भारत के बारे में, है ना, ब्रिटेन और इंडिया के बारे में क्या किया गया, इसमें एक जो तुलनात्मक है वह पूछ लिया कि क्या ब्रिटेन में जो संसदीय संप्रभुता है भारत में भी है या फिर कुछ चेंज है।
तो भारत में संविधान की सर्वोच्चता है, कॉन्स्टिट्यूशनल सुप्रीमेसी मैं आपको बता दी, है ना। तो यहाँ पर क्या है कि संयुक्त राज्य अमेरिका और भारत की जो समानता उसको उसको विश्लेषण करना था। आपको पता होना चाहिए कि अगर हम अमेरिका की बात करेंगे तो वहां पर और स्वतंत्रता और समानता के जो कॉन्सेप्ट है ना, बड़ा बड़े ही व्यक्तिवादी सिद्धांत है कि स्वतंत्रता मतलब व्यक्ति की स्वतंत्रता, तो वहां पे व्यक्ति को, इंडिविजुअल को बड़ा इंपॉर्टेंस दिया जाता है। लेकिन जब हम इंडिया में बात करेंगे, इंडिया के संदर्भ में बात करेंगे, तो हमने क्या किया है, सामुदायिक रूप से स्वतंत्रता की भी बात की है, समुदाय की आ, समानता की भी बात की है, है ना। तो यहाँ पर हम एक व्यक्ति नहीं, हम एक समुदाय की बात भी कर रहे हैं। तो यहाँ पर बड़े ही व्यक्तिवादी ढंग से संयुक्त राज्य अमेरिका की बात करेंगे, जो भी व्याख्याएं की गई हैं वो मैंने आपको ये एक पॉइंट बताया, इसके अलावा भी कुछ पॉइंट्स आपको जरूरत होती है जानने की। सूचना के अधिकार अधिनियम में, अब देखो करंट अफेयर से क्वेश्चन पूछ लिया, ये क्वेश्चन जो है वो करंट अफेयर से आ गया कि अब देखो चर्चा में था तो वहां से प्रश्न आया कि हाल का जो संशोधन है वो कैसे स्वायत्तता और स्वतंत्रता पर गहरा प्रभाव पड़ेगा पड़ेगा उससे चर्चा कीजिए। तो यहाँ पर ये प्रश्न 2020 में पूछ लिया गया और इसमें क्या पूछ लिया कि जो राइट टू इंफॉर्मेशन है उससे कैसे प्रभावित होंगी चीजें। और देखो अब आर्टिकल 21 में शामिल है आपका राइट टू प्राइवेसी, प्रीलिम्स में भी आ चुका है, 2017 में मेंस में भी आ गया राइट टू प्राइवेसी। आप देखेंगे उस वक्त आधार कार्ड को लेकर एक खासी बहस छिड़ी हुई थी, बार बार सुप्रीम कोर्ट उसके बारे में डिसीजंस ले रहा था कि अब आधार कार्ड चूंकि उसमें आपकी सारी जानकारी, आपकी बायोमेट्रिक डिटेल्स हैं, आपकी बाकी भी जो बर्थ डिटेल है, सारी चीजें हैं। अगर आपने कहीं आधार कार्ड का यूज किया है और कोई व्यक्ति अगर चाहे आपकी सारी इंफॉर्मेशन ले ले, आपको नहीं देनी थी उसको इंफॉर्मेशन कि मैंने अभी ब्लड टेस्ट कराया तो मुझे टाइफाइड था, नहीं बताना उसको। तब यहाँ पर क्या है कि कुछ ऐसी बातें इसमें शामिल की गई है ना। तो आपको याद हो पुट्टू स्वामीवाद, नहीं याद होगा तो उस वक्त चल रहा था। पुट्टू स्वामीवाद में सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि भाई right to privacy right to life में शामिल होगा, निजता का जो अधिकार है स्वतंत्र जीवन और व्यक्तिगत स्वतंत्रता के अधिकार में, यानी आर्टिकल 21 में शामिल होगा। क्योंकि जीने के लिए जरूरी है गरिमा, और गरिमा के लिए जरूरी है कि आपकी कोई इंफॉर्मेशन आप नहीं चाहते वह बाहर आए, तो ठीक है, है ना, सम्मान होना चाहिए उसका। राइट टू प्राइवेसी पर सर्वोच्च न्यायालय के नवीनतम निर्णय के आलोक में मौलिक अधिकारों के दायरे का परीक्षण कीजिए। मौलिक अधिकार के दायरे का परीक्षण कीजिए। वही बात है कि आपको राइट टू एक्सप्रेस है बट राइट टू प्राइवेसी भी है, वहां पे अपनी सीमा लगाओगे। अगर बच्चों आपने ठीक तरीके से चीजों को पढ़ा है, मैं आपको इस बात की गारंटी देती हूँ क्वेश्चन भी कहां से पूछेगा, आप खुद सोचिए। ये हो सकता है कि आपको समझ में ना आए कि मैं इसमें क्या लिखूं, पर ये ऐसा नहीं है कि आप आपको ये नहीं पता कि अरे यार ये क्या पूछ लिया, आपको पता है कि ये क्या पूछा है, आप आप परिचित हो आप इस टॉपिक से। मेन दिक्कत ये थी कि हमने आंसर राइटिंग नहीं करी थी, हमने प्रैक्टिस नहीं करी थी, हमें कंटेंट का नॉलेज नहीं था।
कंटेंट का नॉलेज नहीं था कि राइट टू प्राइवेसी क्या है, हमने पढ़ा ही नहीं था, पुट्टू स्वामी बात क्या, हम करंट अफेयर से परिचित नहीं थे, या आपने जिस क्लास से पढ़ा था, जिस जगह से पढ़ा था, आपको उस टीचर ने नहीं बताया कि भैया करंट अफेयर भी पढ़ना होता है। तो यहाँ पर क्या है कि अगर आप इस निर्णय से परिचित है, आप बहुत आसानी से लिख देंगे कि आर्टिकल 21 और सब की व्याख्या जो है वह करनी थी एक दो एग्जाम्पल के साथ। कभी भी लिखो, हमेशा एग्जाम्पल्स जरूर लिखो। 2023 के पांच सात प्रश्न जो पॉलिटी के आए उसमें आप देखेंगे 3 से 4 क्वेश्चंस में सीधा सीधा एग्जाम्पल्स पूछा कि सा उदाहरण व्याख्या कीजिए, आप करते रहो, उदाहरण याद ही नहीं आ रहे, अरे पहले ठीक से पढ़ोगे तब ना आएंगे याद। चलो आगे चलते हैं। तो यहाँ पर हम नेक्स्ट देखते हैं मौलिक अधिकारों की विशेषताएं क्या हैं, मौलिक अधिकारों की विशेषताएं आखिर क्या है। ठीक है, देखो सबसे पहली विशेषता इसकी, ये कई तरह की विशेषता है, यहाँ पर कुछ बात की गई, हो सकता है कुछ बातें छूट भी जाएं, कुछ बातें यहाँ पर की गई है जैसे कि कुछ केवल और केवल नागरिकों के लिए उपलब्ध है, कुछ सिर्फ नागरिकों के लिए उपलब्ध हैं, जैसे कि आर्टिकल 15, आर्टिकल 16, आर्टिकल 29, आर्टिकल 30 एंड 19। ठीक है, तो ये जो अनुच्छेद हैं ये, और ये प्रीलिम्स में भी पूछा गया है, याद रखना। यहाँ पे मैं स्टार लगाती जाती हूँ, ये प्रीलिम्स में भी पूछा गया है। अब यहाँ पर क्या है बच्चों कि ना केवल कुछ नागरिकों, वैसे इसकी ये विशेषताएं हैं कि अब जैसे जीवन और व्यक्तिगत स्वतंत्रता, थोड़ा सा दिमाग लगाना है ना, एकदम कुंद होकर नहीं सोचना है। जीवन और व्यक्तिगत स्वतंत्रता का अधिकार, आपको ये लग रहा है कि कोई व्यक्ति अगर विदेशी आएगा तो हम उसको जीवन जीने का अधिकार ही नहीं देंगे, मार डालेंगे। तो जीवन के और व्यक्तिगत स्वतंत्रता का अधिकार तो सबको होना चाहिए। समटाइम्स देखो कुछ चीजें कॉमन सेंस से भी सोच लिया करो, कुछ अपना दिमाग लगा लिया करो कि अगर आर्टिकल 21 की बात की है तो हमने सभी को जो है वह जीवन की स्वतंत्रता दी होगी, चाहे वह देशी हो चाहे वह विदेशी हो, चाहे वह भारत का नागरिक हो चाहे वह भारत का नागरिक ना हो। तो कुछ सिर्फ नागरिकों के लिए उपलब्ध है, जैसे कि आर्टिकल 15, आर्टिकल 16 लोक नियोजन में अवसर की समानता है ना। अब जैसे कि अब यूपीएससी का फॉर्म है, अमेरिका के व्यक्ति नहीं कहेगा कि मैं भी भरूंगा मैं भी दूंगा, वो उसे ये चीज नहीं मिल सकती। यहाँ पे ये बात केवल इंडियन के लिए, सिटीजन्स के लिए। आर्टिकल 19, अब right to speech, right to expression है ना, freedom of speech and expression. कोई अमेरिका का व्यक्ति कहे कि मैं यहाँ पे अपनी भावनाएं आके कहूंगा, या फिर या फिर मैं संघ बनाने का अधिकार है, मुझे भारत में कहीं भी बसने का अधिकार, ऐसे कैसे अधिकार होगा? जो सिटीजन्स को राइट दिए गए ना, जो सिटीजन है, सिटीजन का मतलब क्या होता है, नागरिक का मतलब क्या होता है? नागरिक का मतलब होगा किसी एक राजनीतिक समुदाय की पूर्ण व समान सदस्यता, वो नागरिक है। अब वो नागरिक है तो चूंकि एक पॉलिटिकल डेमोक्रेसी स्टैब्लिश करना ही तो इसका उद्देश्य था पॉलिटिकल डेमोक्रेसी। नागरिक का संबंध किससे है? राज्य से है, राज्य की सदस्यता से है। तो यहाँ पर ये केवल कुछ नागरिकों के लिए उपलब्ध है, यहाँ पर अमेरिका का व्यक्ति इस बात के लिए नहीं कह सकता। आर्टिकल 29, 30, कि जो अल्पसंख्यक हैं उनके लिए संस्कृति शिक्षा और शिक्षा संस्कृति को संरक्षण का अधिकार और उसके लिए कोई इंस्टीट्यूशंस वो बना ले, संस्थान बना ले। बाकी कहीं और कोई व्यक्ति आके कहे कि नहीं हम अल्पसंख्यक हैं, तो यहाँ पर ये बात की गई है इंडिया में जो अल्पसंख्यक हैं उन नागरिकों के लिए अधिकार है, है ना। तो 15, 16, 19, 29, 30 कुछ सिर्फ नागरिकों के लिए, बाकी विदेशियों के लिए भी उपलब्ध है कुछ अधिकार। सेकंड हम आते हैं, ये असीमित नहीं है पर वादयोग हैं। अच्छा, असीमित नहीं है इसका मतलब क्या है? असीमित नहीं है इसका मतलब क्या है? देखो, इसका मतलब है अनलिमिटेड। इस बात को समझना, असीमित नहीं है, फंडामेंटल राइट एब्सोल्यूट नहीं है, अनलिमिटेड नहीं है, असीमित नहीं है fundamental rights. क्यों? क्योंकि इन पर उचित प्रतिबंध लगाए जा सकते हैं। इसके लिए शब्द आता है रीजनेबल रेस्ट्रिक्शंस। रीजनेबल रेस्ट्रिक्शंस, युक्ति युक्त प्रतिबंध, हिंदी में शब्द होगा युक्ति युक्त या उचित, युक्ति युक्त या उचित प्रतिबंध इन पर लगाया जा सकता है, अनुचित नहीं, उचित प्रतिबंध। और इस बात की व्याख्या कौन करेगा? सुप्रीम कोर्ट बैठा हुआ है इस चीज को देखने के लिए, कौन सा प्रतिबंध जो लगा रही है सरकार वह उचित है, कौन सा प्रतिबंध जो है वह अनुचित है। तो यहाँ पर देखो कि युक्ति युक्त जो प्रतिबंध है वह लग सकता है। फॉर एग्जाम्पल अगर हम धर्म की बात करें तो धार्मिक स्वतंत्रता का जो आपका अधिकार है, इस पर प्रतिबंध का आधार होगा नैतिकता, स्वास्थ्य, सार्वजनिक व्यवस्था। नैतिकता, स्वास्थ्य, सार्वजनिक व्यवस्था, नैतिकता, स्वास्थ्य, सार्वजनिक व्यवस्था। ठीक है, ये क्या हो गया? ये प्रतिबंध के आधार हो गए। इन तीनों आधारों पर जो प्रतिबंध है वह लगाया जा सकता है धार्मिक स्वतंत्रता पर। तो यहाँ पर क्या है कि जो रिस्ट्रिक्शन असीमित नहीं है, इनको संसद जो है वह सीमित भी कर सकती है, संसद चाहे तो कटौती भी कर सकती है, ये स्थायी भी नहीं है। स्थायी अगर होते तो आज भी राइट टू प्रॉपर्टी शामिल होता, बट राइट टू प्रॉपर्टी से क्या हो रहा था कि सोसाइटल जो नीड्स थी वो ज्यादा जरूरी थी हमारे लिए। अगर हम एक व्यक्ति की जरूरतों की बात करें, सामाजिक न्याय ज्यादा जरूरी है किसी व्यक्ति के अधिकारों से। इस बात पर संसद के द्वारा ये जो निर्णय है वह लिया गया था। एक लंबी बहस हुई थी इसको लेकर कि अगर आप सामाजिक न्याय जैसे जो चीजें हैं इसको लागू कराना चाहे, जो कि डीपीएसपी का हिस्सा है, fundamental right right to property में था, फंडामेंटल राइट में राइट टू प्रॉपर्टी था, और यहाँ पर क्या हो गया, बहस छिड़ रही है न्यायपालिका और पार्लियामेंट के बीच में, है ना। तो यहाँ पर क्या हो गया कि ये असीमित नहीं है, इन पर जो प्रतिबंध है वह लग सकता है, और कारण उचित है या नहीं इसका निर्णय कौन करेगा? रीजनेबल रेस्ट्रिक्शंस हम यहाँ पर देख रहे हैं कि जो यहाँ पे प्रतिबंध लगाए जा रहे हैं, कारण उचित है या नहीं, निर्णय न्यायालय करेगा। निर्णय कौन कर रहा है? जुडिशरी कर रही है, क्योंकि न्यायपालिका ही हमारे फंडामेंटल राइट की संरक्षक है, हमारी अभिभावक है। आया समझ में? तो ये असीमित नहीं है, ठीक है, असीमित नहीं है। तो बेसिकली व्यक्तिगत स्वतंत्रता और सामाजिक स्वतंत्रता जो है उनके बीच में एक बैलेंस होना चाहिए, एक संतुलन बहुत ज़रूरी है। वही बात है कि राइट टू एक्सप्रेस से किसी व्यक्ति की अगर निजता प्रभावित हो रही है या एक व्यक्ति कहे कि मैं तो कुछ भी करने के लिए स्वतंत्र हूँ, तब क्या है कि ये भी तो देखा जाएगा कि आपकी स्वतंत्रता कहीं दूसरे की स्वतंत्रता को खतरे में ना डाल दे, कहीं देश की स्वतंत्रता को। आप तो कहो कि अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता है, आप कोई ऐसी इंफॉर्मेशन लीक कर दो कि शत्रु देश को उससे लाभ मिल जाए, आप कोई ऐसा सुरक्षा का लूप होल बता दो कि शत्रु देश को उससे लाभ मिल जाए, तब ऐसे में क्या है, क्या आपकी स्वतंत्रता रहनी चाहिए? तो यहाँ पर देश की स्वतंत्रता का सवाल है, देश की सुरक्षा के लिए प्रतिबंध लगाए जा सकते हैं। अब नेक्स्ट देखो, कुछ ऐसे निर्णय हैं जो सरकार और निजी दोनों के खिलाफ उपलब्ध हैं। कुछ ऐसे अधिकार हैं, देखो वैसे तो ज़्यादातर सरकार के खिलाफ हैं कि जो सरकार है वो ऐसी नीतियां नहीं बना सकती कि हमारा फंडामेंटल राइट जो है वह कम हो, लेकिन कुछ निजी व्यक्तियों के खिलाफ ऐसे कि कोई निजी व्यक्ति भी अगर आपकी स्वतंत्रता का कर रहा है या फिर आपको राइट टू डिग्निटी है, किसी ने मानहानि किसी के द्वारा ऐसा कुछ है वह डिफेमेशन किया गया, वह बहुत सारी चीज़ें ऐसी हो सकती है कि वो आपकी जो है वह इज्जत को ख़राब करना चाह रहा है, तब ऐसे में क्या है कि आप मानहानि का दावा कर सकते हो। तो यहाँ पर कई तरीके के राइट्स ऐसे हैं सरकार और निजी दोनों के खिलाफ बेसिकली उपलब्ध हैं। आगे हम नेक्स्ट देखेंगे कि देखो कुछ जो है वह नकारात्मक विशेषताओं के होते हैं। आपको पता है यूपीएससी ने प्रश्न पूछा कि अधिकार क्या है, मौलिक अधिकार क्या है? मौलिक अधिकार राज्य के खिलाफ नागरिकों के दावे हैं। राज्य के खिलाफ, राज्य मतलब सरकार की बात हो रही है। अभी राज्य क्या है इसको पढ़ेंगे हम। राज्य के खिलाफ नागरिकों के दावे हैं। fundamental rights क्या है? राज्य की ये वो परिभाषा है जो यूपीएससी आपसे पूछ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है कि ये जो है वह नकारात्मक विशेषताओं वाले हैं, क्योंकि ये इसको नेगेटिव ऑब्लिगेशंस जानते हो क्यों कहा जाता है? इसकी प्रकृति नकारात्मक इसलिए कही जाती है बच्चों कि जो fundamental rights हैं ये प्रकृति में नकारात्मक हैं। इनकी प्रकृति कैसी है? नकारात्मक है। और नकारात्मक क्यों है? क्योंकि ये राज्य को कुछ करने से रोकते हैं।
ये राज्य को कुछ करने से रोकते हैं। क्या करने से? कुछ करने से रोकते हैं। जैसे कि ये कोई ऐसी विधि नहीं बना सकते जो फंडामेंटल राइट का हनन करे, ऐसी विधि नहीं बना सकते जो फंडामेंटल राइट का उल्लंघन करे। तो यहाँ पर क्या है, कुछ ना करने के लिए कहा जा रहा है और इसलिए यहाँ पर रोका जब जा रहा है तो इसको नेगेटिव ऑब्लिगेशंस कहा जाता है। और ये नेगेटिव किसके लिए, नागरिकों के लिए या सरकार के लिए? तो ये नेगेटिव ऑब्लिगेशंस है, ये राज्य के लिए, सरकार के लिए, कि सरकार जो है एक डू नॉट क्रॉस की लाइन भी तो खींची जा रही थी। तो यहाँ पर क्या है कि नेगेटिव ऑब्लिगेशन है, यहाँ पे डू नॉट क्रॉस की लाइन है, याद रखना, इससे याद आ जाएगा। डू नॉट क्रॉस की लाइन क्या है, डू नॉट क्रॉस की लाइन फंडामेंटल की राइट है, फंडामेंटल वाली लाइन है, ठीक है। आगे चलते हैं, उच्चतम न्यायालय के द्वारा गारंटी और सुरक्षा। उच्चतम न्यायालय के द्वारा, जैसे कि आप आर्टिकल 32 के अंतर्गत, अनुच्छेद 32 के अंतर्गत आप क्या कर सकते हैं, आप सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं। उच्चतम न्यायालय सुप्रीम कोर्ट है ना, आप उच्चतम न्यायालय सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं अपने fundamental rights को लागू कराने के लिए, और सुप्रीम कोर्ट कुछ रिट दायर कर सकती है, जारी कर सकती है, कुछ करने ना करने को कह सकती है व्यक्ति और सरकारों को। तो उच्चतम न्यायालय गारंटी व सुरक्षा है, तो हमारे fundamental rights का हम एक अभिभावक की तरह देखिए कौन है। और ज़्यादातर मायनों में ये देखो, उच्चतम न्यायालय के द्वारा हमारे जो अधिकारों की सूची है उसको बार बार जो लंबा किया गया है ना, उसके पीछे जुडिशरी का एक अहम रोल है। क्यों रोल? जैसे कि अभी हमने निजता के अधिकार की बात की, जो कि सत्रहवें प्रश्न पूछा गया कि राइट टू प्राइवेसी जो है उच्चतम न्यायालय के इस निर्णय की व्याख्या कीजिए। बस आपको बताना है कि कैसे आर्टिकल 21 और हमारे मौलिक अधिकारों की जो सूची है उसको विस्तृत करने में न्यायपालिका की बड़ी महत्वपूर्ण भूमिका रही, नागरिकों के लिए न्यायपालिका की बड़ी इंपॉर्टेंट भूमिका है अधिकारों के संबंध में। तो उच्चतम न्यायालय के द्वारा बेसिकली याद रखना कि इसको जो गारंटी है वह दी गई है, और किसी व्यक्ति का अगर अधिकारों का हनन हो रहा है वह सीधे सर्वोच्च न्यायालय जा सकता है, उच्च न्यायालय भी जा सकते हैं, बस सर्वोच्च न्यायालय भी सीधे जा सकता है, ठीक है। अच्छा देखो, याद रखना कि ये असीमित पर वाद योग्य है, साथ में ये न्यायोचित भी है। न्यायोचित का मतलब क्या है, इसे ये न्यायोचित है, जस्टिशिएबल, जस्टिशिएबल है, न्यायोचित है, वाद योग्य है, आप, आप जो है वह न्यायालय जा सकते हो उसको लागू कराने के लिए, ठीक है। नेक्स्ट हम देखेंगे कि ये स्थायी नहीं है, स्थायी नहीं है इसलिए कहा जा रहा है क्योंकि जो संसद है वह कटौती कर सकती है, स्थायी नहीं है, संसद कटौती कर सकती है। अब देखो ये कटौती कैसे करेगी, संसद कटौती कर सकती है। क्योंकि जो fundamental rights हैं ये हमारे जो बेसिक स्ट्रक्चर है, जो बुनियादी संरचना है संविधान की, उसका हिस्सा है, तो संसद कोई भी ऐसा परिवर्तन नहीं कर सकती। और आसानी, ऐसा नहीं कि आपने कोई विधि लाकर सामान्य सी और परिवर्तन कर दिया। अगर आपको मौलिक अधिकारों में संशोधन करना है तो आपको संविधान में संशोधन करना होगा। तो संविधान में संशोधन के द्वारा ही आप मौलिक अधिकारों को बदल सकते हैं। तो संसद कटौती तो कर सकती है, लेकिन इसमें if but जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखना, ठीक है। ये स्थायी नहीं है, इसमें संसद जो है वह कटौती कर सकती है, कमी कर सकती है, लेकिन यहाँ पर संविधान के मूल ढांचे को प्रभावित किए बिना और संविधान संशोधन के द्वारा, संविधान संशोधन के द्वारा और मूल ढांचे को प्रभावित किए बिना, ठीक है। और जो मूल ढांचा है, मूल ढांचे को प्रभावित किए बिना। आगे समझ में? राष्ट्रीय आपातकाल के दौरान निलंबित किया जा सकता है। आपात, अगर हम fundamental rights की बात करें, आपके अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता है, आपको, आपको कहीं भी आने जाने घूमने बसने की स्वतंत्रता है, पर कर्फ्यू लगा हुआ है या फिर आपातकाल लगा हुआ है। आपातकाल क्या है? एक ऐसी असाधारण परिस्थिति है जिसमें आपातकाल में क्या होता है, केंद्र के पास ज्यादा जो अधिकारों की शक्ति है, जो स्रोत है, प्रवाह जो है वह केंद्र की तरफ है। आपातकाल में केंद्र के पास ज्यादा अधिकार होते हैं और ऐसे में युद्ध के समय या फिर आक्रमण के समय जब किसी, किसी शत्रु देश के द्वारा आक्रमण किया गया, जैसे कि 62 में चाइना ने किया, 65 71 की बात करें पाकिस्तान कर रहा है, तब यहाँ पर क्या है कि अगर इस तरह की नेशनल इमरजेंसी है, राष्ट्रीय आपातकाल है, तो क्या निलंबन इनका किया जा सकता है? किया जा सकता है। और 20 और 21 को छोड़कर, याद रखना आर्टिकल 20 और आर्टिकल 21, इन दोनों को छोड़कर बाकी जो है वह निलंबित किए जा सकते हैं। तो 20 और 21 निलंबित नहीं होते, मतलब आपके जीवन को कोई नहीं छीन लेगा, आपके जीवन को कोई नहीं छीन लेगा, ठीक है। इसके अलावा देखो, अगर हम अनुच्छेद 19 की बात करें तो जो आर्टिकल 19 है ना, वो स्वतः निलंबित हो जाता है। ऐसा नहीं कि सरकार अब इसके लिए कोई विधेयक या कोई विधि लेके आए, ये स्वतः निलंबित हो जाता है कि अब आप कहो कि नहीं मुझे तो घूमने फिरने संघ सभा बनाने की स्वतंत्रता है, करके देख लेना, सरकार उठा के जेल में डाल देगी, पुलिस प्रशासन जो है वह जेल में डाल देगा। तब यहाँ पर क्या है कि अनुच्छेद 19 जो है वह स्वतः निलंबित हो जाएगा, अनुच्छेद 19 स्वतः निलंबित हो जाएगा। एक होता है कि अपने आप जो है वह प्रभाव में नहीं है, अगर एक कंडीशन आ गई तो दूसरी कंडीशन जो है वह अपने आप खत्म है ना, चली गई। और दूसरा हम देखेंगे कि एक ये हो सकता है कि सरकार कुछ विधि या कोई प्रस्ताव या कुछ तो लेकर आए जिसके द्वारा उसको वापस लिया जाए, टेक अवे किया जाए। यहाँ पर याद रखना कि अनुच्छेद 19 के अंतर्गत जो छह स्वतंत्रताएं आपको मिली हैं वो स्वतः निलंबित हो जाती हैं। क्लियर है?
अच्छा, एक बात और याद रखो कि अनुच्छेद उन्नीस, देखो अगर हम राष्ट्रीय आपातकाल की बात करें तो ये तीन आधारों पर लग सकता है। तीन आधारों पर राष्ट्रीय आपातकाल जो है वह लग जाता है कि युद्ध या विदेशी आक्रमण हो। युद्ध या विदेशी आक्रमण अगर है बच्चों तब तो अनुच्छेद 19 स्वतः निलंबित हो जाएगा, लेकिन अगर आंतरिक अशांति के आधार पर आपातकाल लगाया गया है, आंतरिक अशांति के या सशस्त्र विद्रोह के आधार पर, या आंतरिक अशांति, पहले जो आंतरिक अशांति शब्द था, जैसे कि हमने देखा कि इंदिरा गांधी के द्वारा, इंदिरा गांधी जी के समय में जब आपातकाल लगा था तो इस शब्द का एक तरह से फायदा उठा लिया गया था और कह दिया कि सरकार के खिलाफ चीज़ें चल रही है, आंतरिक अशांति है, इसके आधार पर लगा दो। फिर हमने देखा कि एक संविधान संशोधन होता है और आंतरिक अशांति शब्द के स्थान पर सशस्त्र विद्रोह शब्द जो है वह कर दिया। तो ये आंतरिक आपातकाल कहलाता है, देश में आपातकाल है ना। तो यहाँ पर क्या है, अगर मान लो अनुच्छेद 19 वैसे स्वतः निलंबित है, अगर राष्ट्रीय आपातकाल लगा है युद्ध या विदेशी आक्रमण के आधार पर तब तो निलंबित है, लेकिन आंतरिक अशांति या सशस्त्र विद्रोह की बात करेंगे, सशस्त्र विद्रोह के आधार पर इसको निलंबित नहीं किया जा सकता। सशस्त्र, ये जो if but है यहाँ से क्वेश्चंस आते हैं बच्चों, सशस्त्र विद्रोह या आंतरिक आपातकाल, आंतरिक आपातकाल के दौरान या आंतरिक आपातकाल के दौरान निलंबन नहीं हो सकता, निलंबन नहीं हो सकता। आया समझ में? आर्टिकल 19 की बात हो रही है। स्वतः निलंबित कब होगा? जब राष्ट्रीय आपातकाल, नेशन जो इमरजेंसी है वह लगेगी शत्रु देश या युद्ध आक्रमण के दौरान। ठीक है, क्लियर है? चलिए बाकी कुछ क्वेश्चन से पढ़ लेंगे, कुछ और इसकी सीमाएं और सारी चीजें। तो ये इसकी विशेषताएं आप सभी को क्लियर हो गया क्या क्या विशेषताएं हैं। ठीक है, अब हम चलते हैं। देखो राज्य की परिभाषा आखिर क्या है, जो बार बार ये कहा जा रहा है कि राज्य ये करेगा, राज्य ये करेगा, आखिर इस राज्य का मतलब है क्या? राज्य के विरुद्ध नागरिकों के दावे हैं, ठीक है, सरकार के खिलाफ है, ये सारी चीजों में बार बार अगर आप देखेंगे राज्य शब्द, राज्य शब्द बहुत आया। आखिर इस राज्य शब्द का मतलब क्या है? यूपीएससी ने याद रखना, यहाँ से जो प्रश्न है वह भी पूछा है। कुछ आपको संस्थाओं का नाम दे दिया गया था और उसमें ये पूछ लिया गया था कि इसमें कौन सा जो है वह आखिर राज्य की श्रेणी में आएगा और कौन सा राज्य की श्रेणी में नहीं आएगा। सबसे पहले तो ये देखो कि राज्य की परिभाषा आप देखेंगे कि अनु मौलिक अधिकार जो है, fundamental rights जो है, वह कहां से कहां तक शुरू है? 12 से लेके 35 तक। फंडामेंटल राइट 12 से 35 तक। लेकिन जब हम राइट टू इक्वालिटी की बात करेंगे वो तो आर्टिकल 14 से शुरू हो रहा है, तो 12 और 13 में आखिर क्या है? तो यहाँ पर देखो राज्य की जो परिभाषा है ये है आर्टिकल 12 में। इसको थोड़ा सा बोल्ड कर देती हूँ, है ना। राज्य की परिभाषा की बात करेंगे राज्य की परिभाषा सबसे पहले वर्णन किसमें किया गया कि राज्य का मतलब क्या होगा, तो अनुच्छेद 12 इसकी व्याख्या करता है। ठीक है, तो देखो इसमें राज्य का मतलब क्या होगा। राज्य का मतलब है जैसे कि अगर हम केंद्रीय सरकार की बात करें, ठीक है, केंद्रीय स्तर पर हम देखें केंद्रीय सरकार, इसमें संसद है, विधानमंडल है, ठीक है, इसमें जो देश की संसद है, ये सब इसमें शामिल होंगे। राज्य स्तर पर अगर हम देखें तो राज्य स्तर पर जो विधानमंडल है ये सरकार में आएंगे, राज्य स्तर पर जो विधानमंडल है ये सरकार में आएंगे। इसके अलावा देखो आपको लग सकता है कि क्या स्थानीय स्तर पर जो संस्थाएं हैं वो सरकार या राज्य शब्द में आएंगी, बिल्कुल आएंगी। तो अगर हम स्थानीय स्तर पर हम नगर पालिका और पंचायतों की बात करें, इन्हें भी सरकार में या राज्य में गिना जाएगा, पंचायत व नगर पालिका, पंचायत व नगर पालिका। ठीक है, तो ये भी जो है वह किस में आएंगे, राज्य शब्द के में आएंगे। या इसके अलावा ऐसी कोई अगर निजी एजेंसी भी है जो सरकार के साथ मिलकर काम कर रही है, उसे भी राज्य की श्रेणी में गिना जाएगा। ठीक है, उच्चतम न्यायालय क्या कहता है, सुप्रीम कोर्ट ये कहता है, सुप्रीम कोर्ट कोई निजी संस्था, कोई निजी इकाई जो राज्य के साथ काम कर रही हो, जो राज्य के साथ काम कर रही हो, इसे भी राज्य की श्रेणी में गिना जाएगा, काउंट किया जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर देखो कि मूल अधिकारों से संबंधित जो भी उपबंध है उसमें बार बार राज्य शब्द का जो प्रयोग है वह किया गया है और इसकी जो व्याख्या है अनुच्छेद 12 और भाग 3 में की गई है। भाग भी याद रखो, वैसे तो आपको याद ही है, ठीक है, अगर अनुच्छेद 12 याद है तो आपको भाग भी याद है, लेकिन फिर भी याद रखो कि अनुच्छेद 12 और भाग 3 में जो राज्य शब्द है, ठीक है, जो स्टेट वर्ड है, इसकी शब्द की जो व्याख्या है वह की गई है। और इसमें यह कहा गया है कि अगर हम ये देखें कि केंद्र सरकार के स्तर पर तो जो कार्यकारी और विधायी अंग है, जो भी दोनों दोनों एग्जीक्यूटिव और लेजिस्लेटिव दोनों की बात हो रही है। अच्छा, एक बात और यहाँ पर बच्चों कि यहाँ पर कार्यकारी और विधायी अंग की बात की गई है, न्यायपालिका कहाँ पर है? अनुच्छेद 12 में बस इन्हीं बातों को ध्यान देना है। क्या यहाँ पे मैंने न्यायपालिका शब्द यूज किया? यहाँ पर मैंने ये आपको बताया कि उच्चतम न्यायालय ये कह रहा है कि कोई निजी इकाई जो राज्य के साथ काम करे वो भी राज्य की परिभाषा में आएगी। यहाँ पर मैंने न्यायपालिका कहीं नहीं लिखा। मैंने कहा कि केंद्र सरकार में कार्यकारी और विधायी अंग जो हैं, अब देखो फिर से देख लो, थोड़ा सा और हम पढ़ लेते हैं। केंद्र सरकार की बात करें तो इसमें जो कार्यकारी व विधायी अंग है संघ के स्तर पर, कार्यकारी व विधायी अंग।
ये शामिल होंगे। ठीक है, राज्य के स्तर पर हम अगर बात करेंगे तो राज्य स्तर पर भी जो विधायी अंग है, है ना, वो इसमें शामिल होंगे, राज्य विधानमंडल इसमें शामिल होंगे। सभी स्थानीय निकाय, नगर पालिकाएं, पंचायत, जिला बोर्ड, सुधार न्यास, किसी भी तरीके की जो चीजें हैं, पंचायत, नगर पालिकाएं, है ना, इसके अलावा जिला बोर्ड भी आएंगे, इसके अलावा न्यास भी आएगा, जिला बोर्ड या फिर न्यास, ये सब इसकी श्रेणी में आएंगे, ये सब राज्य की श्रेणी में आएंगे। ठीक है, और लास्टली हमने देखा, अच्छा इसके अलावा जो वैधानिक गैर संवैधानिक प्राधिकरण है, जैसे कि एलआईसी है, ओएनजीसी है, सरकार के अगर इस तरह के प्राधिकरण है उनको भी सरकार की श्रेणी में और राज्य की श्रेणी में किया जाएगा। तो अन्य वैधानिक व अन्य वैधानिक व गैर संवैधानिक, अन्य वैधानिक व गैर संवैधानिक प्राधिकरण कि अगर एलआईसी है तो एलआईसी भी आएगा, अगर ओएनजीसी है तो ओएनजीसी भी आएगा, ठीक है, अगर सेल की बात करें तो ये भी आएगा। तो इस तरीके से क्या है कि जो वैधानिक और गैर संवैधानिक प्राधिकरण है वो भी राज्य की परिभाषा में आएंगे। और जब हम कहते हैं कि राज्य ये करेगा, राज्य ये नहीं करेगा, राज्य से नीतियां नहीं बनाएगा, तब उन राज्य का मतलब ये सभी होगा। तो अनुच्छेद 12 सबसे पहले ये कह रहा है राज्य की विस्तृत परिभाषा है और इसमें जो भी इकाइयां हैं उनके कार्यों को अदालत में चुनौती दी जा सकती है अगर मौलिक अधिकारों का हनन हुआ हो। तो इसमें जो भी शामिल है, ठीक है, ध्यान रखना, इसकी अब जरूरत नहीं है, आप समझ गए इस बात को, है ना। तो याद रखना कि जो भी शामिल है, जो भी जो भी राज्य में शामिल है अदालत में चुनौती दी जा सकती है, अदालत में उसके कार्यों को, अदालत में उसके कार्यों को चुनौती दी जा सकती है। आधार वही होगा, फंडामेंटल राइट का उल्लंघन। आधार क्या होगा? मूल अधिकार उल्लंघन।
आया समझ में? इंपॉर्टेंट है ये बात कि जो भी राज्य में शामिल है उसके कार्यों को चुनौती दी जा सकती है अगर उसने फंडामेंटल राइट का वायलेशन किया है तो। ये था आपका आर्टिकल 12। अब हम चलते हैं आर्टिकल 13। अब देखो आर्टिकल 13 क्या कहता है। अनुच्छेद बारह तो राज्य की परिभाषा कह देता है, लेकिन जब हम आर्टिकल 13 की बात करेंगे ये क्या कहता है, अनुच्छेद तेरह, ठीक है। तो आर्टिकल 13 में बेसिकली ऐसी विधियों को जो कि fundamental rights से असंगत है, उन्हें किसी भी तरह से कम कर रही है, किसी भी तरह से फंडामेंटल राइट को कट कर रही है, उन्हें वॉइड, नल, शून्य या अप्रभावी घोषित किया जा सकता है। आर्टिकल 13 क्या कह रहा है कि भारतीय संविधान का अनुच्छेद 13 ये कहता है कि मौलिक अधिकारों से असंगत या उनका अल्पीकरण करने वाली जो विधियां हैं वह कैसी होंगी, जीरो होंगी, वह शून्य होंगी। मतलब देखो आर्टिकल 13 जो है वह बेसिकली एक आधार देता है। यूपीएससी ने यहां से भी क्वेश्चन पूछा कि जो जुडिशियल न्यायिक पुनरावलोकन है, न्यायिक पुनरावलोकन या समीक्षा या न्यायिक समीक्षा, इसका आधार क्या है? तो इसका आधार है आर्टिकल 13, ठीक है। इसका आधार क्या है? तो जुडिशियल रिव्यू की जो बात है इसका आधार आर्टिकल 13 में है, क्योंकि आर्टिकल 13 कहता है कि ऐसी विधियां जो कि शून्य होंगी अगर वो फंडामेंटल राइट को किसी भी तरीके से प्रभावित कर रही है। यूपीएससी ने देखो यहाँ पे प्रश्न पूछा था, यूपीएससी के द्वारा एक क्वेश्चन पूछा गया था बच्चों, ठीक है, और यहाँ पे प्रश्न ये पूछा कि ये आपका मौलिक अधिकार है, ठीक है, ये क्या है आपका मौलिक अधिकार है, और दूसरा जो है ये विधि बन गई है, ठीक है, ये जो है वह लॉ है। अब देखो ये मौलिक अधिकार था और दूसरा हमने देखा कि यहाँ पर ये जो है ये विधि है, ये कोई विधि बनी है, ये लॉ है। और ऐसे में क्या हो रहा है कि ये जो विधि है देखो वह कितने मात्रा में आप देखेंगे fundamental rights के कितना कितना हनन कर रही है। तब यूपीएससी ने क्वेश्चन पूछा कि इसमें से अप्रभावी या शून्य क्या होगा, अप्रभावी या शून्य, अप्रभावी या शून्य क्या होगा? बताएगा कोई मुझे? पार्ट ए, ठीक है, ये शेड वाला है पार्ट बी, या पूरी विधि पार्ट सी। आखिर इसमें अप्रभावी या जो शून्य है वह क्या घोषित होगा? मौलिक अधिकार। तो यहाँ पे क्या आर्टिकल, अब देखो थर्टीन को समझो फिर से, मौलिक अधिकारों से असंगत या उनका अल्पीकरण करने वाली विधियाँ शून्य होंगी। पूरी विधि नहीं कर रही थी, ये वाला पार्ट कर रहा था, है ना। तो यहाँ पर जो बी है ये अप्रभावी या शून्य घोषित होगा, मतलब उस अनुपात में जिस अनुपात में फंडामेंटल राइट का वायलेशन कर रही है उतने अनुपात में ये अप्रभावी घोषित हो जाएगा, ठीक है। यह शक्ति सर्वोच्च न्यायालय आर्टिकल 32 और उच्च न्यायालय 226 को प्राप्त है। मतलब ऐसी विधियों को शून्य घोषित करने की जो शक्ति है, और यही आधार हुआ किसका? न्यायिक समीक्षा का। तो न्यायिक पुनरावलोकन या न्यायिक समीक्षा की बात ये कहती है, न्यायिक समीक्षा ये कहा जाता है कि कार्यपालिका और विधायिका के द्वारा, उनके द्वारा जो कानून बनाया गया है, है ना, उसकी जांच जो जो न्यायपालिका है वह कर सकता है। आधार वही है कि फंडामेंटल राइट का उल्लंघन, है ना। सो हालांकि सर्वोच्च न्यायालय ने केशवानंद भारती मामले 1973 में कहा कि मौलिक अधिकारों के उल्लंघन के आधार पर संवैधानिक संशोधन को चुनौती दी जा सकती है, ठीक है। तो यहाँ पर केशवानंद भारती केस जो है इसका भी याद रखना साथ में। अच्छा देखो, आर्टिकल 13 ये कहता है कि जो विधि है, विधि में क्या-क्या शामिल होगा। अब आर्टिकल 13 ऐसी विधि को, कहा गया विधि शब्द कहाँ है, मौलिक अधिकारों से असंगत अल्पित या अल्पीकरण करने वाली विधियां शून्य होगी। विधि का क्या मतलब है, ठीक है, यहां पर इस विधि का अर्थ क्या है? विधि का अर्थ है कि जो भी केंद्र या राज्य सरकारों की अगर हम बात करेंगे, है ना, स्थायी विधि तो चाहे संसद बनाए, संसद या विधानमंडल के द्वारा पारित कोई विधि हो, संसद या विधानमंडल के द्वारा पारित, संसद या विधानमंडल द्वारा पारित, ठीक है, संसद या विधानमंडल द्वारा पारित विधि, वो विधि के शब्द में आएगी, राज्य के शब्द में। अच्छा, या फिर हम ये देखें कि कोई अध्यादेश है, आदेश है, नियम है, अधिसूचना है, कोई अध्यादेश है, आदेश है, नियम है, अधिसूचना है, ठीक है, ये सब विधि में आएंगी। अगर सरकार के द्वारा जारी की जा रही हैं ये सब इसमें आएंगे, और अगर ये फंडामेंटल राइट्स का अल्पीकरण कर रही है इनको शून्य घोषित किया जाएगा। इसके अलावा देखो, अगर विधि का वह बल रखती है, कोई रूढ़ी है, कोई प्रथा है, ध्यान रखना, अगर वह विधि की तरह प्रभावी है, अगर हम किसी रूढ़ी की बात करेंगे या किसी प्रथा की बात करेंगे वो भी आएगा। अच्छा देखो, एक बात सुनो, जैसे कि आपने सबरीमाला केस सुना, सबरीमाला केस क्या था? सबरीमाला वह जगह जहां पर पूजा करने के लिए केवल पुरुष जाते थे, और ये बात कही जाती है कि हजारों वर्षों से केवल पुरुष ही जा रहा है, महिला नहीं जाती वहां पे। तो यहाँ पर क्या था कि सुप्रीम कोर्ट ने कहा, सुप्रीम कोर्ट में इसी आधार पर तो चुनौती दी गई थी कि जेंडर डिस्क्रिमिनेशन किया जा रहा है, लैंगिक आधार पर भेदभाव किया जा रहा है, क्योंकि यहाँ पर पुरुष जा रहा है, महिला नहीं जा पा रही पूजा करने के लिए। तो यहाँ पर क्या है कि कोई रूढ़ी या प्रथा जिसे विधि के समान दर्जा प्राप्त हो उसको भी शून्य घोषित किया जा सकता है। ठीक है, क्लियर है। तो ना केवल इसे चुनौती दी जा सकती है बल्कि इसे अवैध भी घोषित किया जा सकता है। याद रखना अनुच्छेद 13 ये कहता है कि संविधान संशोधन कोई विधि नहीं है, इसलिए उसे चुनौती नहीं दी जा सकती। लेकिन बाद में फिर सुप्रीम कोर्ट ने 1973 में ये कहा था कि मूल अधिकारों का अगर हनन हुआ है तब संविधान संशोधन को भी चुनौती दी जा सकती है, ये वाली बात है ना। हालांकि अब देखो इस बात को, आर्टिकल 13 ये कहता है, अब इस बात को समझिएगा, आर्टिकल 13 ठीक है, इसमें कहता है कि जो विधि है, विधि में संविधान संशोधन नहीं आता। विधि में अगर संविधान में कोई संशोधन हो गया था तो उसको चुनौ-, आप चुनौती नहीं दे सकते, है ना। विधि में संविधान संशोधन नहीं आता, ठीक है। अब देखो संविधान संशोधन नहीं आता, लेकिन बाद में देखो ये बात जो है वह इससे जुड़ गई कि केशवानंद भारती केस में बाद में ये कहा गया कि अगर वो संविधान संशोधन भी ऐसा है जिससे कि, अ, जो उल्लंघन है वह हुआ है मौलिक अधिकारों का, तब भी इसको चुनौती दी जा सकती है। अच्छा याद करो निन्यानवेवां संविधान संशोधन, ये मौलिक अधिकार वाली बात नहीं है पर फिर भी एक बार इसको देख लो। निन्यानवेवां संविधान संशोधन ये बेसिक स्ट्रक्चर से जुड़ा हुआ है। इसमें क्या किया गया था कि एक नेशनल जुडिशरी अपॉइंटमेंट कमीशन, राष्ट्रीय न्यायिक नियुक्ति आयोग का प्रावधान किया गया था और ये जो है वह न्यायिक स्वतंत्रता को बाधित कर रहा था कि न्यायाधीशों की नियुक्ति के लिए कहीं केंद्रीय कानून मंत्री और इन सबका एक अध्य-, एक जो आयोग है वह बनाया जाएगा, वो जाके कॉलेजियम पद्धति की जगह पर वो स्थान लेगा और वो न्यायाधीशों की नियुक्ति करेगा। निन्यानवेवां संविधान संशोधन राष्ट्रीय न्यायिक नियुक्ति आयोग एक स्वतंत्र आयोग की व्यवस्था करता है जो कि न्यायपालिका और न्यायपालिका की स्वतंत्रता चूंकि हमारी जुड़ी हुई थी बेसिक स्ट्रक्चर से, संविधान की मूल संरचना का भाग है कि संविधान जो न्यायपालिका जो है वह स्वतंत्र रहे, स्वतंत्र न्यायपालिका है ना। तो इस आधार पर निन्यानवेवां संविधान संशोधन को 14 मई आया 2015 में सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि जाओ असंवैधानिक है, असंवैधानिक है क्योंकि संविधान की मूल संरचना का उल्लंघन किया। ये भी जो प्रश्न उठता है, ये भी जिसका कारण था, यही केस था केशवानंद भारती केस, क्योंकि इसमें एक बात ये कही गई थी कि मौलिक, अ, जैसे मौलिक अधिकार जो है fundamental rights, ये भी हमारे बुनियादी, अ, संरचना का हिस्सा है, है ना, और न्यायपालिका की स्वतंत्रता, इसके अलावा और भी सारी बहुत सी चीज़ें। तो यहाँ पे एक बार ये भी यूपीएससी ने प्रश्न पूछा था कि।
क्या संविधान की मूल या बुनियादी संरचना को परिभाषित किया गया है? नहीं किया गया परिभाषित। समय समय पर न्यायपालिका इसकी व्याख्या जो है वह करती रहती है। आगे समझ में आर्टिकल 13, आर्टिकल 12, आर्टिकल 13। चलो आओ जरा प्रश्न देखो। विधिक व्यक्ति में क्या शामिल है? संवैधानिक निगम, कंपनी, पंजीकृत समिति। अगर कह रहे हैं कोई विधिक व्यक्ति है, इसके खिलाफ आपको केस, केस करना है, तो इसमें क्या शामिल होगा? सही विकल्प इसमें क्या होगा? संवैधानिक निगम, कंपनियां या पंजीकृत समितियां। अब देखो, अब हम आते हैं नेक्स्ट, राइट टू इक्वालिटी की हम बात करेंगे। आर्टिकल 14 से अब हम आ जाए, है ना, आर्टिकल 14 से हम शुरुआत करते हैं। तो देखो नेक्स्ट राइट टू इक्वालिटी की हम बात करते हैं। ये पहले, सबसे पहले आके हमने इक्वालिटी को प्रेफरेंस क्यों दी? राइट टू इक्वालिटी को हमने आर्टिकल 14 से लेके 18 में मेंशन किया, इसके प्रोविजन रखे, क्योंकि बिना समानता के स्वतंत्रता को सुनिश्चित नहीं किया जा सकता था, है ना। तो समानता का अधिकार 14, 15, 16, 17 और 18 में रखा गया है। आर्टिकल 14 की हम बात करेंगे, ये कहता है कि भारत के राज्य क्षेत्र में किसी व्यक्ति को विधि के समक्ष समता या विधियों के समान संरक्षण से वंचित नहीं किया जाएगा। प्रत्येक व्यक्ति, चाहे वह देश का नागरिक हो या विदेशी हो, सब पर ये अधिकार लागू होंगे, है ना। आर्टिकल 14 में भारत के राज्य क्षेत्र में ये कहा गया है कि विधि के समक्ष समता होगी, विधियों का समान संरक्षण होगा। आगे मैं इसको आपको समझाऊं उसके पहले मैं आर्टिकल्स दिखा देती हूँ, फिर हम शुरू करते हैं। सो आर्टिकल 15 कहता है कि राज्य के द्वारा किसी नागरिक के प्रति केवल धर्म, मूल वंश, जाति, लिंग या जन्म स्थान को लेकर विभेद नहीं किया जा सकता। यहाँ पे आपको दो शब्द दिख रहे होंगे, वन is विभेद एंड दूसरा केवल। <coughs> केवल शब्द का मतलब ये है कि इन आधारों के अलावा किसी अन्य आधार पर आप जो भेदभाव है वह कर सकते हैं। विभेद नहीं किया जा सकता। विभेद का मतलब है कि किसी के पक्ष में वह व्यवहार ना रहना, है ना। सार्वजनिक नियोजन के विषय में अवसर की क्षमता, अगर हम अनुच्छेद 16 की बात करें, आर्टिकल 16 कहता है कि राज्य के अधीन कोई भी जो पद है, ठीक है, जैसे कि आप यूपीएससी का ही समझ लो, तो यूपीएससी के लिए, है ना, सभी नागरिकों के लिए अवसर की जो है वह क्षमता होगी। हाँ, वो विशिष्ट जो एक आयु सीमा है या क्वालिफिकेशन है कि मिनिमम आपका ग्रेजुएशन जो है वह होना चाहिए, आपकी उम्र जो है वह 21 से अगर आप जनरल कैटेगरी के 32 तक मैक्सिमम या 4 अटेम्प्ट 6 अटेम्प्ट आप देख सकते हैं। ये कुछ ऐसी विशेष बातें हैं जो यूपीएससी ने तय कर ली, लेकिन इन लास्ट इन शर्तों के अधीन सभी व्यक्ति जो है उन्हें नागरिकों को, सभी नागरिकों को अवसर की क्षमता होगी। आर्टिकल 17 कहता है कि अस्पृश्यता को समाप्त करने की व्यवस्था जो है वह कही गई है ना, जो कि मैं पहले बता चुकी हूँ। और किसी भी रूप में इसका आचरण करना, है ना, अस्पृश्यता से उपजी किसी निर्योग्यता को लागू करना विधि के अनुसार दंडनीय होगा। कि अगर किसी भी तरीके से आप ये सोचें कि आप अस्पृश्यता को प्रैक्टिस करें, वो दंडनीय होगा। क्वेश्चन को देखो, आर्टिकल 18 उपाधियों का अंत करता है और इस संबंध में कौन सा प्रावधान किया गया है? राज्य सेना या शिक्षा संबंधी सम्मान के अलावा और कोई उपाधि प्रदान नहीं करेगा। कोई व्यक्ति किसी विदेशी राज्य से कोई भी उपाधि भारत के राष्ट्रपति की सहमति के बिना स्वीकार नहीं करेगा। मैं जब आपको अभी उपाधि बता देती हूँ then उसके बाद उसको आंसर करूंगी। 2017 में क्वेश्चन पूछा गया, one of the implication of equality in society is the absence of what? In the absence of, समाज में समानता एक निहितार्थ की अनुपस्थिति है। किसकी अनुपस्थिति है? क्या भरोगे यहाँ पे? एनी काइंड ऑफ प्रिविलेज की अगर हम बात करें, किसी भी तरह के <clears throat> विशेषाधिकार, किसी भी तरह का जो एनी काइंड ऑफ प्रिविलेज या विशेषाधिकार है, इसकी अनुपस्थिति है, है ना। सो ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर था, ऑप्शन नंबर ए सही आंसर था। अब हम चलते हैं आर्टिकल 14 से शुरू करते हैं, विधि के समक्ष समता और विधि का समान संरक्षण। विधि के समक्ष समता और विधि का समान संरक्षण, ठीक है। आर्टिकल 14 समानता का अधिकार, विधि के समक्ष समता व समान संरक्षण। अब हम इसमें देखेंगे कि दो बातें जो है वह लिखी गई हैं, ठीक है। विधि के समक्ष समता और विधि के समान संरक्षण में बेसिकली क्या है, दो बातें लिखी गई हैं। अगर हम विधि के समक्ष समता की बात करें, समझिएगा इस टर्म को, विधि के समक्ष समता, equality before law, equality before law, है ना, पहली बात। अब आपको पता है कि ये जो कॉन्सेप्ट है विधि के समक्ष समता, ये ब्रिटिश ओरिजिन है। ये क्या से लिया है हमने? ब्रिटेन के संविधान से। विधि के समक्ष समता ब्रिटेन के संविधान से ली गई अवधारणा है, ठीक है। और देखो इसमें ये कहा गया है आर्टिकल वैसे 14, आर्टिकल 14 ये कहता है कि, कि राज्य, मतलब भारत के राज्य क्षेत्र में किसी भी व्यक्ति को विधि के समक्ष समता और विधि के समान संरक्षण से वंचित नहीं करेगा।
इसमें दो बातें जो है वह लिखी गई हैं, है ना, दो बातें जो है वह लिखी गई हैं कि विधि के समक्ष समता की हम बात करें तो ये जो है बेसिकली ब्रिटेन के संविधान से हमने लिया हुआ है, ब्रिटिश मूल का ये कॉन्सेप्ट है। और यहाँ पर क्या है कि किसी व्यक्ति के पक्ष में विशेष अधिकारों की अनुपस्थिति होगी। इसका पहला मतलब क्या है? विशेष अधिकारों की अनुपस्थिति, विशेषाधिकारों की अनुपस्थिति, absence of any kind of privilege, विशेषाधिकारों की अनुपस्थिति। ठीक है, किसी भी व्यक्ति को कोई विशेष अधिकार जो है वह नहीं होंगे, ये पहली बात विधि के समक्ष समता में तय करना है। दूसरा इसमें कहा जाता है कि साधारण विधि के तहत सभी व्यक्तियों के लिए समान व्यवहार होगा। दूसरा कहा जा रहा है कि साधारण विधि के तहत समान व्यवहार, साधारण विधि के तहत समान व्यवहार की बात कही गई। और इसमें तीसरी बात यह है, कोई भी व्यक्ति कानून के ऊपर नहीं है, no one can above the law, कोई भी व्यक्ति कानून के ऊपर नहीं है, कोई भी व्यक्ति कानून के ऊपर नहीं है, है ना। तो ये तीन बातें विधि के समक्ष समता में रखी गई। अब चलते हैं हम दूसरे पॉइंट की तरफ, जो विधि का समान संरक्षण, विधि का समान संरक्षण, विधि का समान संरक्षण, equal protection of law, equal protection of law. ठीक है, और ये जो व्यवस्था है ये हमने कहाँ से ली है? ये हमने लिया है अमेरिका के कॉन्स्टिट्यूशन से, अमेरिका के संविधान से हमने इस व्यवस्था को लिया है, अमेरिकन कॉन्स्टिट्यूशन से। विधि का समान संरक्षण, और इसका मतलब है कि विधियों के द्वारा जो विशेषाधिकार और दायित्व दिए गए हैं वो समान परिस्थितियों के अंतर्गत समान होंगे, है ना। विशेषाधिकार, विशेषाधिकार जो विधियों ने दिए हैं, मतलब किसी लॉ के अंतर्गत विशेषाधिकार व दायित्व समान परिस्थितियों में समान होंगे, समान परिस्थितियों में समान परिस्थितियों में समान होंगे। पहली बात इसमें कही गई है ना कि इसमें किसी भी तरह का ये नहीं है कि किसी के लिए विशेष अधिकार कुछ और है उस लॉ के अंतर्गत, दूसरे के लिए कुछ और, बल्कि यहाँ पे जो भी विधि ने विशेष अधिकार दिए हैं और जो दायित्व आरोपित किए हैं समान परिस्थितियों में ये समान होंगे, व्यवहार समान रूप से ही किया जाएगा। और दूसरा इसमें यह कहा गया कि समान विधि के अंतर्गत सभी व्यक्तियों के लिए जो नियम है वह समान है। अगर सामान्य विधि है, ठीक है, समान विधि के अंतर्गत सभी समान होंगे, समान विधि के अंतर्गत सभी से जो है वह समान व्यवहार किया जाएगा, ठीक है, समान व्यवहार। इसमें एक बात और अंतर्निहित नहीं दिखाई दे रही, जो छुपी हुई है हमें दिखाई नहीं दे रही, मतलब समान विधि के अंतर्गत जो है वह समान व्यवहार किया जा रहा है, मतलब कुछ विधियां ऐसी भी हो सकती है जिसके अंतर्गत असमान व्यवहार किया जा सकता है, ठीक है। और नेक्स्ट है इसमें कि बिना भेदभाव समान के साथ समान व्यवहार होना चाहिए, ठीक है, मतलब जो लोग समान है उनके साथ समान व्यवहार, मतलब जो कुछ मायने में विशिष्ट है उनको विशेष व्यवहार दिया जाएगा। तो समान विधि के अंतर्गत सभी व्यक्तियों के साथ समान व्यवहार और समान, देखो पहली बात, दूसरी बात इसमें क्या कही जा रही है कि समान विधि के अंतर्गत व्यक्ति समान होंगे, और तीसरा इसमें यह कहा जा रहा है कि बिना भेदभाव के समान व्यवहार होना चाहिए अगर वह व्यक्ति कुछ मायनों में दूसरे के साथ समान है ना, तो समान के साथ समान व्यवहार मतलब असमान व्यवहार उनके साथ किया जा सकता है जो कि समान ना हो या कुछ मायने में अलग हो, है ना। अब एक बात समझो बच्चों, यहाँ पर क्या है कि पहला जो भाव है विधि के समक्ष समता, है ना, ये जो भाव है जानते हो ये कैसा है, ये नक, ये नकारात्मक होगा। विधि के समक्ष समता और विधि का समान संरक्षण, एक जो ब्रिटेन से लिया, दूसरा जो अमेरिका से लिया, इसकी हम बात करेंगे तो इसकी जो प्रकृति है वह कैसी है, नकारात्मक है। ये नकारात्मक प्रकृति का है, इसकी प्रकृति नकारात्मक होगी। और विधि के समान संरक्षण की बात करें, इसकी जो प्रकृति है वह कैसी होगी, ये प्रकृति इसकी सकारात्मक होगी। नेगेटिव होगा जो ब्रिटेन से लिया, इक्वालिटी बिफोर लॉ कुछ सेंस में, और पॉजिटिव होगा विधि का समान संरक्षण, ठीक है। अच्छा याद रखना कि दोनों का उद्देश्य एक एक नकारात्मक विधि है और दूसरा सकारात्मक विधि कही जाती है, और दोनों का उद्देश्य विधि अवसर व न्याय की समानता है। इन दोनों का उद्देश्य क्या है, दोनों का उद्देश्य वही है, दोनों का जो उद्देश्य है वह सेम है, ठीक है। तो यहाँ पर उद्देश्य न्याय विधि व अवसर की समता, न्याय विधि व अवसर की समता, ठीक है, ये इन दोनों का कॉमन उद्देश्य है। हाँ, विधि अलग अलग हो सकती है कि एक को हमने नकारात्मक कहा, एक को हमने सकारात्मक कहा। आप चाहे तो प्रकृति शब्द की जगह आप विधि शब्द जो है वह लिख लीजिए, ठीक है। आप प्रकृति शब्द हटा दीजिए, आप इसको जो है वह विधि शब्द कर लीजिए। एक विधि जो है वह सकारात्मक है, एक विधि जो है वह नकारात्मक है, ठीक है, क्लियर है। अच्छा देखो, उच्चतम न्यायालय ने ये कहा कि समान और असमान के बीच में अलग अलग व्यवहार अगर अगर होता है तो वहां पे आर्टिकल 14 लागू नहीं होगा। अगर किसी व्यक्ति के साथ, मतलब कोई व्यक्ति असमान है, यहाँ पे तो ये कहा गया कि समान के साथ समान व्यवहार, तो इसमें एक और क्लॉज देखो कि सुप्रीम कोर्ट ये कहता है, सुप्रीम कोर्ट ये कहता है कि असमान में असमान व्यवहार हो सकता है और जहां पे ये होगा वहां आर्टिकल 14 नहीं होगा, आर्टिकल 14 नहीं होगा, ठीक है, यहाँ पर आर्टिकल 14 नहीं होगा। और इसमें ये कहा जाता है, जैसे कि मान लो कि किसी के लिए कोई कोई ऐसा वर्ग है जिसके लिए कोई विशेष बात जो है, विशेष अधिकार उसको देने हैं, तब वहाँ पे आर्टिकल 14 लागू नहीं होगा। और इसमें ये भी कहा गया है कि बेसिकली यहाँ पे जो आप असमानता का ये वर्गीकरण कर रहे हैं ना, ये वर्गीकरण जो तर्कसंगत और न्यायपूर्ण होना चाहिए। तो ये समानता असमानता का आपने जो वर्गीकरण किया है ना, ये वर्गीकरण कैसा हो, तर्कपूर्ण हो, न्यायपूर्ण हो। तर्कपूर्ण हो, न्यायपूर्ण हो तो आप असमानों में अस, जो असमान व्यवहार है वह डेफिनेटली कर सकते हो, लेकिन उसके लिए क्या होना चाहिए, न्यायपूर्ण हो। अब आगे देखो कि जब हम बात करेंगे विधि के समक्ष समता, यहाँ से एक और बड़ा ही इंपॉर्टेंट जो आ, आ, हम देखेंगे कॉन्सेप्ट सामने आता है, जिसे कि हम कहते हैं विधि का शासन, ठीक है, विधि का शासन, रूल ऑफ लॉ। कहीं कहीं कानून का शासन होता है, बस इसे एक्यूरेट अगर शब्दों की बात करें तो विधि का शासन होगा। ब्रिटिश, अगर हम ब्रिटिश की बात करें तो ब्रिटेन के न्यायविद थे, ठीक है, जिनके द्वारा ये व्यवस्था दी गई थी, ब्रिटिश न्यायवादी ए वी डाइसी, है ना, ब्रिटेन के न्यायवादी थे ए वी डाइसी।
A V Dicey. इन्होंने बेसिकली रूल ऑफ लॉ में तीन बातों को शामिल करा, ठीक है। इन्होंने क्या किया, रूल ऑफ लॉ में बेसिकली तीन बातों को जो है वह शामिल किया। पहली बात इसमें यह कही गई कि राज्य के पास ऐसी शक्तियां, मनमानी शक्ति, आर्बिट्रेरी जो पावर है वह नहीं होना चाहिए कि किसी की व्यक्ति को गिरफ्तार कर लिया, किसी भी व्यक्ति को जेल में डाल दिया या उसको समानता से वंचित कर दिया। तो उन्होंने ये कहा कि जो इच्छाधीन शक्तियां हैं वह अनुपस्थित होगी और किसी भी व्यक्ति को विधि के उल्लंघन के सिवाय दंडित नहीं किया जाएगा, ठीक है। तो इसमें क्या कहा कि जो इच्छाधीन शक्तियां हैं, मनमानी शक्तियां नहीं होंगी, इच्छाधीन शक्तियां नहीं होंगी, इच्छाधीन शक्तियां नहीं हो, है ना, और किसी व्यक्ति को कानून के उल्लंघन के सिवाय दंडित ना किया जाए। जो कानून में लिखा हो कि अब आपने कानून का उल्लंघन किया उसको दंड दे दो, उसके सिवा नहीं, कानून के उल्लंघन के सिवा दंड नहीं दिया जाए, ठीक है। ये पहली बात इन्होंने कही। कानून का शासन हो, इन्होंने कहा कि कानून का शासन हो, आपने जो कानून बना दिया उसके हिसाब से काम करो। दूसरा इसमें यह कहा कि विधि के समक्ष समता जो है वह आवश्यक है, कोई भी व्यक्ति कानून के ऊपर नहीं है, चाहे वह अमीर गरीब हो, चाहे वह कहीं पे पदस्थ हो, चाहे वह आईएएस ऑफिसर हो या फिर कोई रेडी लगाने वाला हो। तो यहाँ पर क्या कहा, तीसरी दूसरी बात कि विधि के समक्ष समता बहुत ज़रूरी है, और तो विधि के समक्ष समता की ये बात करते हैं, विधि के समक्ष सभी समान होंगे, विधि के समक्ष समता, और कोई भी व्यक्ति कानून के ऊपर नहीं है। No one can above the law, कोई भी व्यक्ति कानून के ऊपर नहीं है, ठीक है, चाहे वह गरीब हो अमीर हो। तीसरी बात जो कही, ये थोड़ी सी अटपटी लगेगी आपको, अजीब बात है, थोड़ा सा डिफरेंट लगेगा आपको indian constitution में। इसमें देखो ये कहा गया कि जो संविधान है ना वो व्यक्तिगत अधिकारों का परिणाम है। इसमें कहा संविधान व्यक्तिगत अधिकारों का, इस बात को समझना, यहाँ पे स्टार लगा दूं, यूपीएससी ने पूछा हुआ है, ठीक है। संविधान व्यक्तिगत अधिकारों का परिणाम है, ठीक है। संविधान जो है वह क्या है, व्यक्तिगत अधिकारों का बेसिकली, तो इसमें व्यक्तिगत अधिकारों को जो है वह प्रमुखता दी गई है।
और इसमें यह नहीं कहा गया ना कि संविधान व्यक्तिगत अधिकारों का स्रोत है। क्या कहा गया? ना कि संविधान व्यक्ति, एक होता है सोर्स, एक होता है परिणाम। सोर्स है ना, सोर्स जैसे कि मान लो आप पॉलिटी जो है इस, इस बुक से कर रहे हैं, ये सोर्स हो गया, और अब आप कहो कि भाई परिणाम है ये, तो दोनों चीजों में डिफरेंस है कि क्या सोर्स है और क्या उसका रिजल्ट है, है ना। तो यहाँ पर देखो कि संविधान व्यक्तिगत अधिकारों का सोर्स है, ना कि व्यक्तिगत, सॉरी व्यक्तिगत अधिकारों का परिणाम है, ना कि सोर्स है। तो यहाँ पर ये दो बातें जो है वह भारतीय संदर्भ में लागू हैं। इस बात को समझना, पॉइंट वन एंड पॉइंट टू भारतीय संदर्भ में लागू है, भारतीय संदर्भ में लागू है। और जो पॉइंट थ्री है भारतीय संदर्भ में लागू नहीं है। क्यों? तीसरा जो है ये भारत के संबंध में लागू नहीं है, ये सही नहीं है। ऐसा क्यों है? ऐसा इसलिए है क्योंकि भारत में, क्योंकि भारतीय संविधान व्यक्तिगत अधिकारों का परिणाम नहीं बल्कि व्यक्तिगत अधिकारों का सोर्स है, व्यक्तिगत अधिकारों का स्रोत है। ठीक है, तो यहाँ पर अंतर क्या है बच्चों? अंतर यहाँ पर है कि यहाँ पे कहा गया कि ये परिणाम है और हमने कहा कि स्रोत है, और इसीलिए कि डाइसी ने जो तीन नियम बताए हैं रूल ऑफ लॉ के अंतर्गत कि एक स्वाधीन शक्तियाँ ना हो, कानून के उल्लंघन की सिवाय किसी भी व्यक्ति को जेल में ना डाला जाए, ठीक है, दूसरा है विधि के समक्ष समता हो, कोई भी व्यक्ति कानून के ऊपर ना हो, और अगली बात कहेगी कि संविधान व्यक्तिगत अधिकारों का परिणाम है ना कि सोर्स है। लेकिन तीसरी जो बात है वह भारतीय संविधान में लागू नहीं है क्योंकि व्यक्तिगत अधिकारों का सोर्स है एक, क्योंकि हमारा सोर्स कहाँ है, हम भारत के लोग, है ना, अथॉरिटी भी दे रहे हैं लेकिन उसमें जो अधिकार हैं वो बेसिकली संविधान से हमारे अधिकारों का सोर्स है। सो व्यक्तिगत अधिकारों के एक स्रोत के रूप में देखा जाता है ना कि परिणाम के रूप में। तो ये जो तीसरी बात है रूल ऑफ लॉ की, ये भारतीय संदर्भ में लागू नहीं है। यहाँ से यूपीएससी ने क्वेश्चन पूछा कि रूल ऑफ लॉ की ऐसी कौन सी बात है जो कि भारतीय संदर्भ में लागू नहीं है, क्या पूरी तरह से ये भारतीय संदर्भ में लागू है? नहीं लागू है, क्योंकि इसका तीसरा पॉइंट जो है वह जस्ट अपोजिट है। आया समझ में? कुछ इसके अपवादों की बात करें क्या? <coughs> जो बच्चों मैंने आपको बताया वो सारी चीजें लिखी हुई है। देखो, अगर हम कह रहे हैं कि कानून के समक्ष जो समानता है ब्रिटिश मूल से है और ये अवधारणा है किसी व्यक्ति के पक्ष में विशेष अधिकारों का अभाव है, इसका मतलब ये है कि सभी न्यायालय के द्वारा प्रशासित कानून के सामने सभी व्यक्तियों, और व्यक्ति में कौन आएगा, अमीर गरीब, सरकारी अधिकारी हो, गैर सरकारी व्यक्ति हो, कानून से कोई भी व्यक्ति ऊपर नहीं है। दूसरा अवधारणा हमने देखा कानून के समान संरक्षण, जो कि अमेरिका से ली गई है, और इसका इसका तात्पर्य है कानून के द्वारा प्रदत्त विशेष अधिकार और दायित्व के संदर्भ में समान परिस्थितियों में समान व्यवहार।
और सभी व्यक्तियों के लिए एक ही तरह के कानूनों को जैसे अनुप्रयोग है। तो दो बातें यहाँ पे लिखी गई है, क्लियर, इसको याद कर लेना। कानून के समक्ष समता, कानून का समान संरक्षण, बाकी हमने इसको और विस्तार से जो है वह देख लिया। आगे समझ में, चलो प्रश्न को बताओ। कानून के शासन की मुख्य विशेषता माना जाता है, 2018 का प्रश्न है। कानून के शासन की शक्तियों की सीमा, कानून के समक्ष समानता, सरकार के प्रति लोगों की जिम्मेदारी, स्वतंत्र और नागरिक अधिकार। कानून के समक्ष समता की बात तो भाई की गई है, है ना। सरकार के प्रति लोगों की जिम्मे, लोगों की जिम्मेदारी या स्वतंत्रता और नागरिक अधिकार या शक्तियों की सीमा, आखिर क्या ऐसा है जिसे कि कानून की विशेषता माना जाए? आपके लिए क्वेश्चन। अब यहाँ पर भी मैं शुरू कर देती हूँ स्टार से। यूपीएससी ने पूछा था कि कानून के या फिर समानता का जो है कोई अपवाद नहीं है। भाई एक्सेप्शन जो है वह सभी क्लॉजेस में आ जाते हैं। अगर हम अपवाद की बात करें, एक्सेप्शन की बात करें कि क्या समानता के अधिकार का कोई अपवाद है, बिल्कुल है, है ना, बिल्कुल है। जैसे कि आर्टिकल समानता के अधिकार का अपवाद है, है ना। तो इसमें पहली बात तो देखो ये कही जाती है इस अपवाद में अनुच्छेद 361, जहां पर समानता जो है ये चला जा रहा है, ठीक है। आर्टिकल 361, आर्टिकल 361 में जानते हो क्या शामिल है? राष्ट्रपति और राज्यपाल को कुछ विशेष अधिकार दिए गए हैं। राष्ट्रपति व राष्ट्रपति व राज्यपाल को कुछ विशेष अधिकार है, ठीक है। अब देखो ये विशेष अधिकार कैसे है, जैसे कि इनके कार्यकाल के दौरान इन्हें गिरफ्तार नहीं किया जाए, कार्यकाल के दौरान गिरफ्तार नहीं किया जा सकता, ठीक है। इसके अलावा है कि इन पे जब तक इनका कार्यकाल है, जब तक किसी भी तरह का कोई मुकदमा या कोई कार्यवाही इनके खिलाफ नहीं की जा सकती और ये किसी भी निर्णय के लिए किसी न्यायालय में जवाबदेह नहीं होंगे। दोनों के संदर्भ में बात की जा रही है कि किसी भी निर्णय के लिए, किसी भी निर्णय के लिए, लेकिन हम और आप तो हैं, किसी भी निर्णय के लिए जवाबदेह नहीं है, ठीक है, जवाबदेह नहीं है। तो यहाँ पर ये क्या हो गया, ये एक तरह से काइंड ऑफ ये असमानता ही तो हो गई है ना, ये असमानता हो गई कि इनके पास विशेष अधिकार है। तो ये क्या हो गया, ये आर्टिकल 361 जो है ये एक्सेप्शन है, ये अपवाद है, ठीक है। तो देखो नेक्स्ट हम देखेंगे यहाँ पर कि हम देखते हैं कि कोई भी व्यक्ति जो है वह सदन, चाहे हम सदन के सदस्य की बात करें, सांसदों की बात करें या विधायकों की बात करें, उनके पास अधिकार है कि वह कोई प्रकाशन या जो है वह सब कर सकते हैं, जो सदन की कार्यवाही के संबंध में चीज़ें हैं वह बता सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर उसमें भी देश के किसी भी न्यायालय में उनके खिलाफ मुकदमा नहीं हो रहा है। अब एक और देखो कि संसद का जो सदस्य आर्टिकल 105 विशेषाधिकारों से मेंस का जो प्रश्न है वह पूछा गया है, ठीक है। यहाँ पर हम बात कर रहे हैं आर्टिकल 105 की। अनुच्छेद 105 ना कुछ विशेषाधिकारों की बात करता है कि जो सांसद सदस्य, आप इनका देखते होंगे व्यवहार कितना मर्यादित होता है कुछ कुछ लोगों का। तो यहाँ पर क्या है कि सांसद अपनी भावनाओं की अभिव्यक्ति जो है वह संसद में कर रहा है और वो अगर गलत तरीके से भी कर रहा है तब भी वह न्यायालय में जिम्मेदार नहीं है, उसे जवाबदेह नहीं ठहराया जा सकता। तो वो अपनी किसी बात या फिर मत के विरुद्ध किसी न्यायालय में कोई कार्रवाई नहीं की जाएगी। तो सांसद की कही बात या निर्णय के विरुद्ध न्यायालय में कार्रवाई नहीं की जाएगी, न्यायालय में कार्रवाई नहीं की जाएगी, ठीक है। अब ये जो नहीं है ना, ये इनके लिए एक विशेष अधिकार वाली बात हो गई। तो ये विशेष अधिकार है आर्टिकल 105 में सांसद सदस्यों के लिए और 194 में नाइन, 194 अगर हम आर्टिकल की बात करें इसके अंतर्गत विधानमंडल के सदस्यों के लिए, मतलब जो राज्य विधानसभा या विधान परिषद के सदस्य, तो विधानमंडल के सदस्यों के लिए, विधानमंडल सदस्य के लिए, ठीक है। तो केवल ऐसा नहीं है कि केवल आर्टिकल 105 में ही बात की गई है, आर्टिकल 194 पे भी इस बात को कहा गया है, बट ये राज्य के विधानमंडल के जो सदस्य उनके संदर्भ में बात कही गई, ठीक है। साथ ही देखो राज्य के विधानमंडल में अगर कोई समिति में विधानमंडल के किसी सदस्य ने कोई बात कही तब भी यहाँ पर जो न्यायालय में कोई कार्रवाई नहीं होगी। इसके अलावा 31 का आर्टिकल 31, आर्टिकल 14 का अपवाद है, इस बात को समझिएगा, ठीक है। आर्टिकल 31 का आर्टिकल 14 का अपवाद है। अब देखो यहाँ पे उच्चतम न्यायालय ने व्याख्या की कि जहां एक आता है वहां से दूसरा चला जाता है, ठीक है। यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट क्या कह रहा है, सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि जहां 31 गा आएगा वहां से जो 14 है वह चला जाएगा।
इसका अर्थ ये है, आर्टिकल 31 का ये कहता है कि जो डीपीएसपी है, डीपीएसपी को प्रभावी करने के लिए डीपीएसपी को प्रभावी करने के लिए कुछ नीतियां बना सकते हैं जो कि समानता का उल्लंघन कर सकती है, जैसे कि किसी को विशेष अधिकार, किसी के लिए विशेष व्यवस्थाएं कर देना, है ना। तो यहाँ पर क्या है कि डीपीएसपी को प्रभावी बनाने के लिए अगर कुछ ऐसी नीतियां जो है वह संसद जो विधानमंडल है वह बनाता है, तो वहाँ पे जो आर्टिकल 14 है ये लागू नहीं होगा। आर्टिकल 14 लागू नहीं होगा। यहाँ पे आप ये नहीं कह सकते कि नहीं ये तो भेदभाव हो रहा है, ये भेदभाव नहीं बल्कि ये आवश्यकता है, ठीक है, ये भेदभाव नहीं बल्कि ये क्या है, आवश्यकता है। तो यहाँ पर ये चार पांच बातें इंपॉर्टेंट है याद रखना। एक तो आर्टिकल 361 की हमने बात की, दूसरी हमने आर्टिकल 104 की बात की, तीसरी बात हमने आर्टिकल 194 की बात की और 31 का की हम बात कर रहे हैं, जिसमें कि ये सुप्रीम कोर्ट का एक जो कथन है आपको याद रखना है कि जहां से 31 का आएगा वहां से जो 14 है वह चला जाएगा। तो ये समानता के कुछ अपवादों की जो बात है वह की गई। इसके अलावा जैसे कि विदेशी संप्रभु हैं, जो राजदूत हैं, जो कूटनीतिज्ञ व्यक्ति हैं, उन वो उनके खिलाफ दीवानी या फौजदारी जो मुकदमे हैं वह नहीं चलाए जाएंगे, ठीक है। या फिर यूएन की कोई एजेंसी है उसे भी कूटनीतिक एक तरह से जो मुक्ति है वह इन सबसे मिली हुई है। तो ये है। अब हम चलते हैं कुछ आधारों पर विभेद का प्रतिषेध, ठीक है। कुछ आधारों पर विभेद का प्रति, वो आर्टिकल 14 था इतना, आप सोचोगे कि कितना ज़्यादा पढ़ा दिया मैम ने, अरे इतना ज़्यादा है, क्वेश्चन आएंगे तब आपसे यही से क्वेश्चन जो है वह निकलेंगे, है ना। थोड़ा विस्तार से पढ़ लो, फंडामेंटल राइट है या प्रेसिडेंट है या पार्लियामेंट है, बड़े इंपॉर्टेंट टॉपिक है, हमेशा यहाँ से क्वेश्चन आते हैं। सो देखो, अगर हमने केवल ऊपर ऊपर या केवल ऐसी चीज़ों को पढ़ लिया कि भाई ये बस इंपॉर्टेंट है, सारी चीज़ों को नहीं पढ़ा, क्वेश्चन वहीं से आ गया। क्वेश्चन वहाँ 31 गा से जो है वह क्वेश्चन आ गया कि क्या ये दोनों साथ में लागू होंगे, नहीं होंगे, एक लागू होगा तो दूसरा लागू नहीं होगा, ठीक है। तो देखो कुछ आधारों पर विभेद का प्रतिषेध, और यहाँ पर हम आर्टिकल 15 की बात कर रहे हैं। आर्टिकल 15 क्या कहता है? आर्टिकल 15 कहता है कि राज्य किसी नागरिक के प्रति केवल धर्म, मूल वंश, जाति, लिंग या जन्म स्थान के आधार पर विभेद नहीं करेगा। इसमें एक बात समझो, यहाँ पे एक तो केवल शब्द है और यहाँ पे दूसरा विभेद शब्द है, है ना। एक तो केवल शब्द है, दूसरा विभेद शब्द है। तो केवल शब्द का मतलब क्या है? केवल शब्द का मतलब है कि अन्य आधारों पर मतभेद किया जा सकता है, अन्य आधारों पर भेदभाव जो है वह हो सकता है, अन्य आधारों पर भेदभाव जो है वह हो सकता है, केवल पांच आधारों पर नहीं हो सकता। धर्म, मूलवंश, जाति, लिंग या जन्म स्थान, इन पांचों के अलावा कोई और अगर है पॉइंट तो उस आधार पर विभेद जो है वह किया जा सकता है। विभेद का मतलब क्या है? किसी के विरुद्ध विपरीत मामला या किसी के उसके पक्ष में ना रहना, मतलब किसी के खिलाफ जाया जा सकता है, उसके खिलाफ असमानता का व्यवहार किया जा सकता है, ये बात इसमें कही गई, ठीक है, क्लियर है। तो देखो कुछ आधारों पर विभेद के प्रतिषेध की जो बात है यहाँ पर की गई है। साथ ही इसमें यह कहा गया है कि कोई नागरिक धर्म, मूलवंश, जाति, जन्म स्थान किसी के भी आधार पर दुकानों या सार्वजनिक भोजनालय या फिर जो भी पब्लिक इस तरह की प्रॉपर्टीज है उनका एक्सेस ले सकता है, उसके साथ भेदभाव नहीं किया जाएगा। या फिर पूर्णतः या फिर भागतः, पूरी तरह से या फिर कुछ आधे रूप पे सही, राज्य अगर, राज्य सरकार, आप समझ गए आर्टिकल 12, राज्य का जहां पे वर्णन आ रहा है, राज्य शब्द का मतलब वही है, है ना, कि राज्य अगर चाहे, मतलब राज्य के द्वारा अगर पूरी तरह से या आधी तरह से किसी संस्था को अगर पैसा दिया जा रहा है तो उसके लिए सभी का, मतलब बेसिकली पब्लिक अगर प्रॉपर्टी है तो पब्लिक एक्सेस होगा, वहां पे आप विभेद इन आधारों पर नहीं कर सकते। लेकिन इसके कुछ अपवाद भी हैं। इसके अपवाद ये है, इसके एक्सेप्शन है कि राज्य को इस बात की अनुमति होती है कि वह बच्चों व महिलाओं के लिए विशेष व्यवस्था करे। तो यहाँ पे अपवाद क्या है, पहला, राज्य बच्चों व महिलाओं के लिए, बच्चों व महिलाओं के लिए विशेष व्यवस्था करे, विशेष व्यवस्था करे, ठीक है, कर सकता है ऐसा। अब विशेष व्यवस्था हो गई मतलब समानता की बात कहाँ होगी, हो गया ना भेदभाव, बट ये भेदभाव नहीं कहलाएगा, ये इसका एक्सेप्शन है, ठीक है। तो यहाँ पर जैसे कि स्थानीय निकायों में महिलाओं का आरक्षण, अब आप कहेंगे कि वो जो आरक्षण की व्यवस्था है वो भेदभाव है, तो नहीं। यूपीएससी ने 2023 में क्वेश्चन भी पूछा था कि अगर आप किसी के साथ इस आधार पर भेदभाव कर रहे हैं कि उसको उसकी जरूरत है, तब आपकी राय में क्या ये भेदभाव होगा, या असमान व्यवहार हमेशा भेदभाव कहलाएगा, है ना। तो यहाँ पर क्या है कि अगर संविधान में ये व्यवस्थाएं की गई है, अच्छा यहाँ पे एग्जाम्पल भी लिख लो, एग्जाम्पल, एग्जाम्पल बहुत जरूरी है, जैसे कि स्थानीय निकायों में, स्थानीय निकायों में महिला आरक्षण एक तिहाई सीटों पर है, अब तो लोकसभा राज्यसभा में भी हो गया नारी शक्ति, है ना, वंदन अधिनियम। दूसरा इसमें कहा जाता है कि राज्य को इसकी अनुमति है कि सामाजिक और शैक्षणिक रूप से जो पिछड़ा है उसके लिए विशेष व्यवस्थाएं करे। सामाजिक, ध्यान से पढ़ना इस शब्द को, मैंने लिखा है सामाजिक और मैंने लिखा है शैक्षणिक, social and educational backward and शैक्षणिक। यहाँ पे कहीं आर्थिक दिख रहा क्या? यहाँ पे कहीं आर्थिक दिख रहा क्या? मैंने आर्थिक शब्द लिखा नहीं लिखा। संविधान में सामाजिक रूप से कि हिस्टोरिकल इनजस्टिस हो रहा है, उसकी पीढ़ियों के साथ अन्याय हुआ है, तो सामाजिक रूप से और शैक्षणिक दृष्टि से दो आधार है आरक्षण के, आर्थिक नहीं था तभी उसमें संविधान संशोधन करना पड़ा, आएंगे उस पर भी। सामाजिक व शैक्षणिक दृष्टि से पिछड़े समुदायों को, सामाजिक व शैक्षणिक दृष्टि से पिछड़े समुदायों को आरक्षण। तो यहाँ पे महिला आरक्षण की बात हो गई, यहाँ पर एस सी एस टी आरक्षण की बात हो गई, ठीक है, यहाँ पर एस सी एस टी जो आरक्षण है इनकी बात हो गई। तो इस तरीके से ये जो है वह विभेद के प्रतिषेध का अभाव है। तीसरा हम देखेंगे कि राज्यों को ये अधिकार है, ठीक है, राज्यों को ये अधिकार है कि एक विशेष उपबंध की बात करें, जैसे कि अच्छा ये देखो कि विधानमंडलों में विशेष विशेष जो है वह सीटों का आरक्षण किया जाता है, जैसे कि लोकसभा में भी किया गया है, ठीक है। तो यहाँ पर अगला है कि शैक्षणिक संस्थाओं में प्रवेश के लिए कोई नियम बनाए। राज्यों को यह अधिकार है कि एक तो विशेष उपबंध करे, शैक्षणिक प्रवेशों के लिए जो है वह नियम बनाए, ठीक है। तो शैक्षणिक की बात यहाँ पर हो गई। यहाँ मैं विशेष उपबंध लिख देती हूँ कि इन वर्गों के लिए विशेष उपबंध करे, जैसे कि विधानमंडलों में सीटों का आरक्षण, जैसे कि ताकि सबका पर्याप्त प्रतिनिधित्व जो है वह हो, विधानमंडल में सीटों का आरक्षण, विधानमंडल में सीटों का आरक्षण, ठीक है। तो इस तरीके से हमने देखा कि ये कुछ ऐसे मामले हैं जहां पर विभेद हो सकता है। अब तो देखो सरकार ने कमजोर वर्ग की उन्नति के लिए भी ये प्रयास किया है और 10% जो सीटें हैं वह भी आरक्षित कर दी है। अब बस हम उस पर ही आते हैं, ठीक है। और साथ ही शैक्षणिक संस्था अगर हम देखेंगे तो शैक्षणिक संस्थाओं में जो ओबीसी वर्ग के लिए आरक्षण है उसकी भी हम बात करते हैं। यहाँ पर हमने एससी एसटी की बात कर ली, ठीक है। अब हम बात करेंगे कि शैक्षणिक संस्थाओं में अदर बैकवर्ड जो क्लासेस है, अदर बैकवर्ड क्लासेस, ठीक है, कि एससी एसटी के अलावा भी ऐसा लगभग 50 से बावन प्रतिशत लोग है, कम्युनिटी है जो कई आधारों पर पिछड़ी हुई है, यहाँ पर उसकी बात की जा रही है। 93 संविधान संशोधन हुआ था 2005 में और इसमें ओबीसी के छात्रों के लिए सभी शैक्षणिक संस्थानों में 27% जो सीटें हैं वो दिया गया था, ओबीसी रिजर्वेशन, ठीक है, 27% जो आरक्षण है वह दिया गया था। 2008 में सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा कि क्रीमी लेयर का जो सिद्धांत है उसका पालन किया जाए, क्योंकि अदर बैकवर्ड क्लासेस में भी कुछ ऐसी कम्युनिटीज है जो कि काफ़ी हम कह सकते हैं कि उनमें अब वो क्षमतावान हो गए हैं आर्थिक और शैक्षणिक रूप से, उनकी जो आर्थिक शैक्षणिक सामाजिक दृष्टि से हम देखें तो वो बड़े पावरफुल हैं, और ऐसे में उन्हें अगर ओबीसी में रिजर्वेशन का मिलता है तब तो ये गलत हो गया। तो ऐसे में क्या कह रहा है सुप्रीम कोर्ट, कहता है कि क्रीमी लेयर का जो सिद्धांत है वह पालन किया जाएगा। और यहाँ पर क्रीमी लेयर का मतलब क्या है? क्रीमी लेयर का मतलब है कि अगर कोई संवैधानिक पद धारण करने वाला व्यक्ति है, ठीक है, अगर कोई राष्ट्रपति है, राज्यपाल है या फिर और है, अगर ग्रुप ए बी की सेवा में कोई अधिकारी है, कोई गजेटेड ऑफिसर है, वो कहे कि नहीं हमें ओबीसी रिजर्वेशन, ठीक है, तो यहाँ पर ये कि सेना में कोई कर्नल है तो उसे शैक्षणिक संस्थानों में जो 27% सीटें का आरक्षण उसके बच्चे को नहीं मिल रहा।
डॉक्टर अधिवक्ता है, कलाकार है, लेखक है, सलाहकार है, व्यापार वाणिज्य में लगा है, शहरी क्षेत्रों में जिन लोगों के पास भवन है, जिन लोगों की सालाना आय साढ़े चार लाख रुपए से ज़्यादा है, मतलब कुछ ऐसे आप देखेंगे कि क्रीमी लेयर के जो कुछ सिद्धांत है समटाइम्स चेंज होते रहते हैं। ओबीसी का सर्टिफिकेट ऐसा नहीं है कि एक बार बन गया तो बन गया, फिर उसके बाद उसको चेंज कराना पड़ता है, रिन्यू कराना पड़ता है, कुछ डॉक्यूमेंट्स दिखाने पड़ते हैं कि नहीं अभी भी हमारी आय इतनी है या फिर इतनी नहीं है। तो यहाँ पर क्या है कि अगर हम बात करें तो क्रीमी लेयर का जो सिद्धांत है इसके पालन करने की बात जो सुप्रीम कोर्ट के द्वारा है वह कही जाती है, ठीक है। और इन्हें जो आरक्षण है वह नहीं दिया जाएगा क्योंकि सत्ता। अच्छा एक बात और याद रखो बच्चों, क्या अगर हम आईआईटी और आईआईएम, आईआईएम जैसे संस्थानों की बात करें तो क्या आईआईटी आईआईएम में ये जो 27% ओबीसी रिजर्वेशन है, आईआईटी आईआईएम, यस, यहाँ पर भी ये जो रिजर्वेशन है उसके अंतर्गत सीटें जो है वह इन छात्रों को डेफिनेटली दी जाएगी। अब हम आ जाते हैं आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के लिए आरक्षण। आर्थिक रूप से कमजोर वर्गों के लिए आरक्षण शैक्षिक संस्थानों में। अब देखो 2019 में 103वां संविधान संशोधन हुआ था। कौन सा संविधान संशोधन है? एक सौ तीन, एक सौ तीनवां संविधान संशोधन। और इस संविधान संशोधन के द्वारा क्या किया गया था कि जो इकोनॉमिक वीकर सेक्शन है, EWS, economic weaker section, economic weaker section, आर्थिक रूप से जो पिछड़ा हुआ कम्युनिटी है उसे कितना 10% रिजर्वेशन, 10%, 10% जो रिजर्वेशन है इसकी बात की गई। 10% रिजर्वेशन की जो बात है ईडब्ल्यूएस सेक्शन के लिए किया गया। अब इसमें कुछ योग्यताएं तय कर दी गई कि किनका ईडब्ल्यूएस बनेगा, जिनकी सालाना आय 6 लाख से कम है, संपत्ति 5 एकड़ या उससे अधिक की अगर भूमि है तो नहीं बनेगा, कम है तो बन जाएगा। 1000 वर्ग फीट से बड़ा आवासीय फ्लैट है शहर या नगर में। अधिक सूचित जो नगर पालिकाएं हैं वहां पे 100 गज से बड़ा फ्लैट है, ठीक है। अधिसूचित क्षेत्रों के बाहर 200 गज से बड़ा आवासीय भूखंड है। तो यहाँ पर ये कुछ योग्यताएं हैं कि इकोनॉमिक वीकर सेक्शन की। देखो ये भी जो सिद्धांत है वह कुछ कुछ इसमें चेंज हुआ है, आप देख लीजिएगा, करंट अफेयर से थोड़ा सा अपडेट रहना। तो यहाँ पर ये कहा गया कि रिजर्वेशन फॉर ईडब्ल्यूएस मतलब इन एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस है ना, शैक्षणिक संस्थानों में जो ये प्रवेश के लिए आरक्षण की व्यवस्था की गई, इसके लिए कुछ योग्यताएं जो है वह तय कर दी गई हैं और उसी के आधार पर ही जो रिजर्वेशन है वह दिया जाएगा। तो ये देखो, ये सब हमने आर्टिकल 15 में पढ़ा है, आपको पता है। आर्टिकल 14 में समता का अपवाद पढ़ा था, कुछ आधारों पर विभेद का प्रतिषेध, ये सब हम पढ़ रहे थे आर्टिकल 15 में।
ये हम आर्टिकल 15 में पढ़ रहे थे, है ना, और आर्टिकल 15 में ही विभेद के प्रतिषेध के जो अपवाद थे उन अपवादों में हमने क्या पढ़ा, हमने अदर बैकवर्ड क्लासेस, ठीक है, हमने यहाँ पर महिलाओं के लिए आरक्षण, विशेष उपबंध for S C S T and E W S आरक्षण जो है इन एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन, उसको पढ़ लिया। अब हम आते हैं आर्टिकल 16, लोक नियोजन के विषय में अवसर की समता। आर्टिकल 16 क्लॉज 1 ये कहता है राज्य के अधीन किसी पद या नियोजन की नियुक्ति के संबंधित विषयों पर सभी नागरिकों के लिए अवसर की समता होगी। अवसर की समता, है ना, अवसर की समता होगी, ये बात कहाँ पे कही गई, प्रस्तावना में भी की गई है और आर्टिकल 16 क्लॉज 1 इस बात को कहता है। 16 क्लॉज 2 इस बात को कहता है कि राज्य के अधीन किसी नियोजन के पद में केवल धर्म, वंश, मूलवंश, जाति, लिंग, उद्भव या जन्म स्थान या निवास स्थान, देखो अब यहाँ पे निवास स्थान की भी बात की गई कि इस आधार पर कि कोई व्यक्ति यूपी का है या कोई व्यक्ति एमपी का है या कोई छत्तीसगढ़ का है तो वो इस आधार पर जो है वह इस पद के लिए नहीं कर सकता। तो यहाँ पे जन्म स्थान, निवास स्थान के आधार पर ना तो कोई नागरिक अपात्र होगा और ना ही उससे विभेद किया जाएगा। विभेद इन सेंस कि उसके विपक्ष में है ना, उसके पक्ष में ना रहना, तो अपात्र नहीं होगा, मतलब आप अयोग्यता जो है वह आरोपित नहीं कर सकते। तो आर्टिकल सिक्सटीन, सिक्सटीन वन क्या कह रहा है, ये कह रहा है कि किसी राज्य के अधीन किसी पद में जो है वह सभी के अवसरों, नागरिकों के अवसर की समता होगी। अब अवसर की समता के यहाँ पर बात की गई है, ठीक है, और 16(2 जो है वह कुछ ऐसे आधार बता रहा है। याद रखना आर्टिकल 14 और आर्टिकल 15 में किसकी बात की गई है, ध्यान से याद करो, आर्टिकल 14 और आर्टिकल 15 में पांच आधारों की बात की गई है, धर्म, मूलवंश, जाति, लिंग और जन्म स्थान। यहाँ पे उद्भव और निवास एक्स्ट्रा आपको दिख रहा है, है ना। तो हम देखेंगे कि 14 और 15 और आर्टिकल 16 क्लॉज 2 में, अब बस यही चीजें आपको याद रखनी है, आर्टिकल 14 एंड 15। अब देखो मैं एक बात आपको बताती हूँ, अगर मैं आपसे ये कहूँ कि आर्टिकल 14, 15 और आर्टिकल 16 क्लॉज 2 में जो आधार दिए गए हैं उसमें अंतर है, मतलब कुछ ऐसे आधार हैं जिनके आधार पर आप भेदभाव कर सकते हैं, लेकिन वो विस्तृत सूची मतलब थोड़ा सा बड़ा दायरा आर्टिकल 16 क्लॉज 2 में है कि इसमें पांच से ज्यादा बातों को शामिल किया गया है, ठीक है। अब देखो नेक्स्ट देखो कि इसमें अपवाद भी होगा, एक्सेप्शन, हर एक चीज पे हमने एक्सेप्शन की बात की है। एक्सेप्शनल जो केसेस है, जो एक्सेप्शनल प्रोविजन है, वो हमने चाहे समानता की बात हो सभी में हमने देखे कि आखिर इसके जो अपवाद है वह क्या होंगे, ये जरूर याद रखना है, ठीक है। अब देखो इसमें अपवाद ये है कि संसद अगर चाहे तो किसी विशेष रोजगार के लिए निवास की शर्त आरोपित कर सकती है, राज्य नियुक्ति में आरक्षण की व्यवस्था कर सकता है और किसी सांप्रदायिक संस्था में धर्म विशेष के व्यक्ति की नियुक्ति की जा सकती है। अगर हम किसी गुरुद्वारे की बात करें, मस्जिद की बात करें, मंदिर की बात करें, तो वहां पर ये हो सकता है कि वहां की नियुक्ति के संदर्भ में आप ये नहीं कह सकते कि आप धर्म को आधार मत बनाओ, वहां हो सकता है, है ना। तो कुछ ऐसे आधार है कि जैसे कि संसद ने एक निवास की जो शर्त है वह लेकर आ गई, ठीक है, निवास की जो शर्त है वह आरोपित कर सकती है कि कोई व्यक्ति अगर यहाँ का व्यक्ति है या व्यक्ति नहीं है तो उसे इस आधार पर प्रायोरिटाइज किया जाएगा, नहीं किया जाएगा। नियुक्ति के आधार पर हम देखेंगे राज्य जो है वह आरक्षण की व्यवस्था कर सकता है। अगर ऐसा लगता है कि किसी का, आप देखो इसमें देखो, ऐसा अगर राज्य को ये महसूस हो जाए, है ना, कि किसी कम्युनिटी का, किसी वर्ग या समुदाय का, किसी वर्ग या समुदाय का उचित प्रतिनिधित्व नहीं है, एटिकेट रिप्रेजेंटेशन नहीं है, उचित प्रतिनिधित्व नहीं है, उचित प्रतिनिधित्व नहीं है, तो आरक्षण कर सकता है, है ना, तो उसके लिए विशेष प्रावधान कर सकता है। और ऐसा आर्टिकल 16 क्लॉज 4 कहता है, आर्टिकल 16 क्लॉज 4 कहता है, और ये बिल्कुल भी अगेंस्ट नहीं है समानता के, बल्कि ये उसका एक्सपेंशन होगा, विस्तार होगा। ठीक है, आगे चलो। अब देखो मंडल आयोग की बात की गई है इसमें कि आखिर जो मंडल आयोग है वह क्या है। 1990 के बाद की अगर आप राजनीति देखेंगे, सीआरटी में पढ़े हो ना, 1990 के बाद की राजनीति में एक बड़ा ही मुख्य मुद्दा जो है वह छाया रहा, जिसने कई दशकों तक जो है, कई 20-30 वर्षों तक भारतीय राजनीति को प्रभावित किया। और यहाँ पर देखो क्या हुआ कि जैसे कि अगर मंडल मुद्दा देखो, मंडल मुद्दा था, था क्या, ओबीसी अदर बैकवर्ड क्लासेस को 27% आरक्षण। इसके पहले तक जो मंडल आयोग था, इसके पहले तक केवल एससी एससी कम्युनिटी को आरक्षण दिया जा रहा था और जो other reserve other backward classes है उनके लिए रिजर्वेशन का प्रोविजन नहीं था। आगे क्या किया गया कि बीपी मंडल बेसिकली अध्यक्ष थे, बीपी मंडल, और इसलिए इसे लोकप्रिय नाम मंडल आयोग। इसने जो रिकमेंडेशंस की थी कि एक ऐसा भी वर्ग है जिसे कि ज़रूरत है कि समाज में जो है शैक्षणिक और सामाजिक आधारों पर आरक्षण की जरूरत है, बैकवर्ड है ये, है ना। तो यहाँ पर क्या है कि मंडल आयोग या दूसरा सामाजिक और शैक्षणिक पिछड़ा वर्ग आयोग को वर्ष 1979 में भारत के सामाजिक और शैक्षणिक वर्गों के लिए पहचान करने के लिए गठित किया। इसकी अध्यक्षता चूंकि वीपी मंडल ने की थी, 90 से हम देखेंगे अपनी रिपोर्ट 1980 के आसपास प्रस्तुत कर रहा है, 90 में इसे लागू किया गया। अब देखो, अगर हम देखेंगे कि यहाँ पर एक केस हुआ था, केस था कि एम आर बालाजी बनाम मैसूर राज्य, है ना। इस केस में नाइनटीन सिक्सटी, नाइनटीन, ये केस देख लो, ठीक है, मैं इसका वर्ष एक बार चेक कर लेती हूँ।
कि देखो यहाँ पर क्या हो रहा है कि वीपी मंडल, जो मंडल आयोग है वह 1979 की बात करेंगे तो पहले तो मोरारजी सरकार, मोरारजी देसाई की सरकार थी, द्वितीय पिछड़ा वर्ग आयोग का इन्होंने गठन किया था और ये द्वितीय पिछड़ा वर्ग आयोग था वीपी मंडल, है ना। यहाँ पे देखो न्यायालय के फैसले के खिलाफ गया था बेसिकली 1963 में एक मामला जिसमें 50% की सीमा निर्धारित की गई थी एस सी एस टी के पहले ये 22% पहले से ही ये 22% आरक्षण पहले ही एस सी एस टी के लिए था, लेकिन अगर 27% आरक्षण दे दिया जाएगा तो आप खुद देखिए कि यहाँ पर आरक्षण जो है वह लगभग 50 के आसपास जा रहा है। उच्चतम न्यायालय के द्वारा अब अगर हम देखेंगे कि टोटल जो रिजर्वेशन है, टोटल रिजर्वेशन वो 50% से अधिक नहीं होना चाहिए। और अगर हम ये देखें कि ये जो रिजर्वेशन है किसी एक वर्ष में इतना हो सकता है कि क्या हम कैरी फॉरवर्ड कर दें, जैसे कि मान लो कि जो एस सी एस टी, ठीक है, या ओ बी सी की जो सीट है, ये सीट जो टोटल सीट्स की हम बात करें टोटल, है ना, और यहाँ पर हम सामान्य सीटों की बात करें जिस पर रिजर्वेशन नहीं है, तो यहाँ पर किसी भी वर्ष में ऐसा नहीं होगा कि ये 50% से ज़्यादा नहीं हो सकता, 50% से ज़्यादा नहीं हो सकता, ठीक है। तो अगर कैरी फॉरवर्ड भी किया गया है कि इस साल जो है इस पहले वर्ष में केवल जो निर्धारित पद में 50% ही भर पाए तो 50% अगले साल कर लो, और अगले साल की भी भर्तियों का 50% था, मतलब आप इस तरह से सीट्स नहीं ला सकते। तो किसी भी वर्ष में ये जो संख्या है, ये जो अनुपात है, वह 50% से अधिक नहीं होगा। अभी हम इंदिरा साहनी केस की भी बात करेंगे तो हम देखेंगे कि ओबीसी के लिए आरक्षण को यहाँ पर कितना निर्धारित कर दिया गया था, 27% निर्धारित किया गया था, और गैर हिंदुओं के बीच में जो पिछड़ा वर्ग है उसकी पहचान की गई थी। सो ओबीसी को सार्वजनिक क्षेत्र और सरकारी नौकरियों में 27% आरक्षण दिया गया था। ये रिकमेंडेशंस थी, ये सिफारिशें थी मंडल आयोग की, ठीक है, ये सिफारिशें थी। सिफारिश नंबर वन, सिफारिश नंबर टू ये है कि सार्वजनिक सेवाओं में सेवाओं में सभी स्तरों पर पदोन्नति में समान 27% जो आरक्षण है वह दिया जाए। हालांकि सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा कि पदोन्नति में आरक्षण की जो व्यवस्था है, जो आरक्षण का मामला है, वो आपका मौलिक अधिकार नहीं है। राज्य अगर ऐसा समझेगा कि किसी पर्टिकुलर कम्युनिटी का एटिकेट रिप्रेजेंटेशन नहीं है, पर्याप्त प्रतिनिधित्व नहीं है, तब वह इसके लिए नियम बना सकता है। लेकिन आप ये कहो कि आपका फंडामेंटल हाल ही में दिया था सुप्रीम कोर्ट ने ये डिसीजन, है ना, तो मंडल आयोग के द्वारा ये है। अब देखो मंडल आयोग का परिणाम ये रहा कि एस सी एस टी को था, ओबीसी को मिला, और भी जो कई इस तरह की और कम्युनिटीज थी वो आगे आने लगी कि अब हमें भी रिजर्वेशन चाहिए, हमें भी विशेष उपबंध जो है वह लागू करो। ऐसे में आप देखेंगे कि जब कभी कोई व्यवस्था आती है, देखो आरक्षण के आरक्षण एक ऐसा मुद्दा, बड़ा ही विवादित मुद्दा है कि नहीं लोग जैसे जिनका मानना है कि ये सही है, जिन्हें लाभ मिल रहा है या जो समझ रहे हैं उनका मानना सही है। अब एक जो है वह विरोधी तबका है कि नहीं भाई इससे जो है वो समानता खत्म हो रही है। सही जो मान रहे हैं, सही इस मायने भी हो सकता है कि सभी का जो प्रतिनिधित्व है वह नहीं है तो प्रतिनिधित्व मिलेगा। जो विरोध की बात कर रहे हैं उन्हें लग रहा है कि नहीं समान अवसर होना चाहिए, ठीक है, उन्हें लग रहा है समान अवसर होना चाहिए। जैसे ही मंडल आयोग की सिफारिशों को जो है वह सरकार के द्वारा लागू किया गया और उसके बाद हम देखेंगे 1990 में वीपी सरकार थी, है ना, वीपी सिंह की सरकार थी। 1990 में, 1990 में वीपी सिंह की सरकार थी और इनके द्वारा घोषणा कर दी गई कि लागू कर दिया गया। वीपी सिंह सरकार में इन घोषणाओं को, इन सिफारिशों को लागू किया। इसके बाद बड़े मुद्दे पर जो बहस है वह पूरे देश में छिड़ गई और इत-, और सुप्रीम कोर्ट में इतनी सारी याचिकाएं, इतने सारे जो केसेस हैं वह दायर किए गए कि आप इसको अवैध घोषित करो। अब देखो जब मामला सुप्रीम कोर्ट के पास पहुंचा, पक्ष विरोध विपक्ष चल रहा था, अब विरोध के संदर्भ में अब देखो एक तीसरी कड़ी यहाँ पर जुड़ गई और इस तीसरी कड़ी का नाम था न्यायपालिका। तो न्यायपालिका में बहुत सारे जो विवाद है उनको शामिल करा गया है ना। न्यायपालिका ने कहा कि चलो अब सबको एक कर लेते हैं, एक करके एक केस में सुनवाई कर दी और उस एक केस का नाम रखा इंदिरा साहनीवाद। उस एक केस का नाम रखा इंदिरा साहनीवाद और इसमें डिसीजन दे दिया कि 50% से अधिक का जो रिजर्वेशन है वह नहीं किया जाएगा, है ना। तो ये इंदिरा का, अ, साहनीवाद था। सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा, ओबीसी के लिए 27% जो आरक्षण है, कहा कि ये इसे अवैध घोषित नहीं किया। डिमांड यही की गई थी कि इसको अवैध घोषित कर दे, बट यहाँ पर जो सुप्रीम कोर्ट था, सुप्रीम कोर्ट जो ओबीसी रिजर्वेशन था, ओबीसी आरक्षण को, ठीक है, वैध माना, अवैध घोषित नहीं किया, वैध माना, ठीक है। हाँ, ये इसमें कहा कि किसी भी जो है वो 50% की एक उस पर जो कैप है वह लगा दी और कहा कि पदोन्नति में इसे नहीं बढ़ाया जाएगा। साथ ही क्रीमी लेयर की भी बात सुप्रीम कोर्ट ने की कि समुदाय में जो संपन्न लोग हैं उनको बाहर रखा जाए, वही क्रीमी लेयर, क्रीमी लेयर मतलब जो संपन्न लोग हो गए हैं। अब देखो एक कैरी फॉरवर्ड का नियम भी आता है। समटाइम्स ये नहीं होता कि देखो अगर अब 2023 की जो आपकी चीजें थी वो अब आप 2024 में ले जाओगे। अब तो वैसे भी भाई न्यू ईयर आने वाला है, आप सभी कुछ कुछ ओथ लेंगे कि आज से 4 बजे से उठ के पढ़ना है, आज से 10 घंटे पढ़ना है, और भी जाने कितने, आज से जॉगिंग जाना है, आज से योगा करना है, अब जो है वह हेल्दी फूड खाना है, आदतें सुधारनी है, सोशल मीडिया का बहुत सारे युद्ध जो आप जो है ऐसे इस तरह की अपने मन में ही जो घोषणा है वह कर सकते हैं कि चलो ठीक है। कितने लोग उसको मानेंगे? कहते हैं कि साल बदलने का इंतजार नहीं करते। जिन लोगों को कुछ बदलना होता है वो साल बदलने का इंतजार नहीं करते कि एक तारीख को याद रखेंगे, 4-6 दिन याद रहेगा, फिर अगले हफ्ते से नॉर्मल। सो 2023 की चीज़ों को 24 में ले जाना है ना, वही बात थी। तो यहाँ पर ये कहा गया कि अगर आप कैरी फॉरवर्ड भी कर रहे हैं अगर आप जिन बच्चों ने अकाउंट्स किया देखते होंगे कि जो बैलेंस राशि थी उसको एक वर्ष से दूसरे वर्ष ले जाया जाता है। तो ये जो कैरी फॉरवर्ड है इसको भी करोगे ना तब भी 50% से ज्यादा नहीं होगा। कि मान लो ऐसा कोई मामला आ गया कि आगामी वर्ष में पिछले वर्ष की नियुक्ति आपने आरक्षण वाले जोड़ दी थी तो रिजर्वेशन 50% से ज्यादा चला गया, तो जो भी सीट्स आई है उसमें इस अनुपात को हमेशा ध्यान में रखा जाएगा, मोर देन 50% रिजर्वेशन जो सीट्स है वह नहीं होगी, ठीक है। तो इसका जो उल्लंघन है वह नहीं होगा। ये था इंदिरा साहनी केस। प्रश्न देखो, संविधान कहता है सरकार भारत में किसी भी व्यक्ति को कानून के समक्ष समता या कानून का समान संरक्षण से वंचित नहीं करेगी। उपरोक्त के संदर्भ में आपको असत्य बताना है, ठीक है, इनकरेक्ट बताओ। पहला कहता है एक राजनीतिक नेता, सरकारी अधिकारी और एक सामान्य नागरिकों के बीच में कुछ अंतर हो सकता है। सरकार किसी भी नागरिक के खिलाफ केवल धर्म, नस्ल, जाति, लिंग, भाषा या जन्म स्थान के आधार पर भेदभाव नहीं करेगी। कानून का शासन हमारे संविधान का मूल ढांचा है। अच्छा, ये बात मैं आपको बताना भूल गई थी, है ना, कि अगर हम रूल ऑफ लॉ की बात करेंगे, ठीक है, रूल ऑफ लॉ कानून के अनुसार सब चलेगा और ये हमारा मूल ढांचा है, मतलब मूल ढांचे के अंतर्गत आएगा, मूल ढांचे का भाग है, part of our basic structure, part of our basic structure, ठीक है। अभी वो बता दूंगी कौन सा वाद था जिसमें ये कहा था सुप्रीम कोर्ट ने, समानता का अर्थ है सभी के लिए समान, ठीक है। इसमें जो गलत है कि सरकार किसी नागरिक के खिलाफ केवल धर्म, नस्ल, जाति, लिंग या जन्म स्थान है, लेकिन भाषा इसमें नहीं था, तो ऑप्शन नंबर बी जो है इसमें असत्य है, बाकी सब सही है, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पर अब हम आते हैं नेक्स्ट, स्वतंत्रता का अधिकार। बहुत पढ़ लिया समानता, अब हम आ जाते हैं स्वतंत्रता के अधिकार में। स्वतंत्रता के अधिकारों की अगर हम बात करेंगे, हम आर्टिकल 19 से शुरू करते हैं। अनुच्छेद 19, 20, 21, 22, चार अधिकार पढ़ने हैं, ठीक है। अनुच्छेद 19 कहता है, जो कि छह तरह की स्वतंत्रताओं की घोषणा करता है। नागरिकों को स्वतंत्रता में मतलब छह अधिकारों की गारंटी दी गई है। वाक और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, है ना, शांतिपूर्ण सम्मेलन में भाग लेने की स्वतंत्रता, संगम या संघ बनाने की स्वतंत्रता, अबाध संचरण मतलब कहीं भी आने जाने इंडिया की सीमा में, निवास का अधिकार और व्यवसाय की स्वतंत्रता, ठीक है। तो ये कुछ ऐसे अधिकार हैं जो कि हमें दिए गए हैं। हालांकि याद रखना बच्चों कि इन सभी पर, इन सभी अधिकारों पर आर्टिकल 19(1 में जो स्वतंत्रताएं दी गई है, ठीक है, उचित प्रतिबंध लगाया जा सकता है, रीजनेबल रेस्ट्रिक्शंस, उचित प्रतिबंध लगाया जा सकता है। साथ ही हमने एक और इंपॉर्टेंट बात अब तक पढ़ी है कि अगर राष्ट्रीय आपातकाल है, राष्ट्रीय आपातकाल, तो स्वतः निलंबन इसका हो जाएगा। राष्ट्रीय आपातकाल में उन्नीस एक में जो स्वतंत्रताएं दी गई हैं का स्वतः निलंबन हो जाएगा, स्वतः निलंबन हो जाएगा। ठीक है, याद रखना, लेकिन इसमें आधार अलग होगा। अगर आंतरिक आपातकाल में नहीं होगा, पढ़ चुके ना इस बात को, बट यहां भी बता दिया, आंतरिक आपातकाल में नहीं होगा, लेकिन अगर विदेशी आक्रमण या युद्ध है तो युद्ध के आधार पर तुरंत हो जाएगा। तो राष्ट्रीय आपातकाल है तो हो जाएगा, आंतरिक आपातकाल में इसका स्वतः निलंबन नहीं होगा। ठीक है, तो यहाँ पर ये जो छह स्वतंत्रताएं दी गई हैं इस पर याद रखना, उचित जो प्रतिबंध है वह इन पर लगाया जा सकता है। ठीक है, क्लियर है। जैसे कि अगर हम भाषण और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता की बात करें, भाषण और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, अच्छा देखो, सोमनाथ लाहिड़ी ये कहते हैं कि मैं समझता हूं कि अनेक मौलिक अधिकारों को सिपाही के दृष्टिकोण से बनाया गया है, काफ़ी कम अधिकार दिए गए और प्रत्येक अधिकार के बाद एक उपबंध जोड़ा है जो लगभग प्रत्येक अनुच्छेद के बाद एक उपबंध है और अधिकार को पूरी तरह से टेक अवे कर लेता है, अधिकार को पूरी तरह से वापस कर लेता है। जैसे कि यहाँ पर मैं आपको आर्टिकल 19(1 की बात करूँ जो कि आपको अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता देता है। ठीक है, और आर्टिकल 19(2 की अगर हम बात करें तो इसमें लिखा हुआ है कि सार्वजनिक व्यवस्था, पब्लिक ऑर्डर, ठीक है, सार्वजनिक व्यवस्था, नैतिकता, राष्ट्रीय सुरक्षा, राष्ट्रीय सुरक्षा, संप्रभुता, किसी देश के साथ मैत्री संबंध, अन्य देशों के साथ मैत्री संबंध, इस आधार पर प्रतिबंध लगाया जा सकता है। तो 92 में, 19(1 में जहां आपको जो राइट दिया गया है, ठीक है, और 19(2 में बेसिकली इसमें प्रतिबंध लगा दिया गया है, इसको वापस ले लिया गया है। और इसी बात को इन्होंने बड़े अच्छे से समझाया कि लगभग मैं ये मानता हूँ कि एक पुलिसिया दृष्टिकोण से बनाए गए हैं, ठीक है, ये एक पुलिस कांस्टेबल के पॉइंट ऑफ व्यू से बनाए गए हैं कि एक अधिकार, एक आर्टिकल आपको अधिकार देगा और दूसरा आपसे पूरी तरह से जो है वह वापस ले लेगा। ठीक है, जैसे कि तो वाक और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता हो गई। अब देखो शांतिपूर्ण सम्मेलन की अगर हम बात करें, शांतिपूर्ण सम्मेलन आप कर सकते हैं, लेकिन अगर इसमें बड़ी आसानी से जो सरकार है वह प्रतिबंध लगा सकती है। कैसे? कुछ ऐसे क्षेत्र हो सकते हैं, कुछ क्षेत्रों में, कुछ क्षेत्रों में लागू नहीं होता। सरकार जो है वह कह दे कि नहीं भाई यहाँ पर पाँच से ज़्यादा जो मेंबर्स है वह इकट्ठा नहीं हो सकता, सुरक्षा का सवाल है और यहाँ पर आप जो सम्मेलन है वह नहीं कर सकते, तो आपको एकत्र होने का तो अधिकार है, लेकिन सार्वजनिक व्यवस्था और भारत की संप्रभुता और अखंडता के आधार पर प्रतिबंध लगाया जा सकता है। तो यहाँ पर क्या है, सार्वजनिक व्यवस्था, आप कहो कि मैं चौराहे पर बैठकर जो है वह सम्मेलन करूँगा, पॉसिबल नहीं है। सार्वजनिक व्यवस्था का ध्यान रखना है, ठीक है, सार्वजनिक व्यवस्था और देश की एकता अखंडता के आधार पर इस पर प्रतिबंध लगाया जा सकता है। फिर हम देखेंगे कि यहाँ पर संघ बनाने की स्वतंत्रता है आपको, लेकिन भा-, देखो भारत की संप्रभुता और अखंडता इसमें भी आएगा। और याद रखना कि संप्रभुता और अखंडता का जो ये शब्द जोड़ा गया था ना, ये जोड़ा गया था सोलहवें संविधान संशोधन के द्वारा। भारत की संप्रभुता व अखंडता के आधार पर के आधार पर प्रतिबंध को सोलहवें संविधान संशोधन के द्वारा, सोलहवें संविधान संशोधन के द्वारा जोड़ा गया था। मतलब ये प्रतिबंध का आधार होगा, ठीक है, इसको सोलहवें संविधान संशोधन के द्वारा जो है वह जोड़ा गया था। क्लियर है? अच्छा, इसके अलावा देखो कि अगर हम ये देखें कि पूरे देश में कहीं भी आने जाने की स्वतंत्रता है, स्वतंत्रता अगर आपको है तो आम जनता के हित में, या फिर कोई ऐसा क्षेत्र है जो कि ट्राइबल्स का क्षेत्र है, अनुसूचित जनजातियों का क्षेत्र है, तो उस पर प्रतिबंध लगाया जा सकता है, ठीक है। और ये आम जन पूरे देश में स्वतंत्र घूमने या फिर किसी एक हिस्से में रहने या निवास करने के लिए ये दोनों आधार सेम होंगे, ठीक है। आप कोई भी पेशा आप चुन सकते हैं, लेकिन सेम वही बात कि आम जनता के हित में अगर नहीं है तब आप पेशा नहीं चुन सकते, अगर उससे नैतिकता प्रभावित होती है तब भी आप उसको नहीं चुन सकते, ठीक है। या फिर किसी राज्य का, किसी नागरिक का बहिष्कार अगर राज्य के द्वारा किया गया हो या फिर किसी व्यापार व्यवसाय का बहिष्कार किया गया हो तब भी आप उस पेशे को नहीं चुन सकते, ठीक है, क्लियर। तो यहाँ पर ये कुछ स्वतंत्रताओं की हमने बात कर ली। पृष्ठ को देखो जरा। भाग तीन प्रस्तावना में उल्लेखित स्वतंत्रता, समानता और न्याय के वादे को प्रभावी बनाता है। भाग तीन को छह व्यापक भागों में विभाजित किया गया है। व्यक्ति सरकार की आलोचना करने, लोगों को सरकार के खिलाफ विद्रोह करने और उकसाने के लिए स्वतंत्र है। देखो इसमें लिखा है कि उकसाने के लिए स्वतंत्र है, और अब जब हम देखेंगे कि आप किसी भी तरीके से अगर नैतिकता की स्थापना प्रभावित हो रही है या न्यायालय की अवमानना हो रही है तब आपकी अभिव्यक्ति वहां पे काम नहीं करेगी। आप उकसा नहीं सकते लोगों को, है ना, आलोचना करो पर उकसाने के लिए स्वतंत्र नहीं है। ये दोनों बातें इसमें सही लिखी हुई है, ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा, ठीक है। चलिए अब हम नेक्स्ट देखेंगे। देखो इसमें क्या है कि जब हम वाक और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता की बात करेंगे तो इसमें कई तरह की स्वतंत्रताएं शामिल है, जैसे कि प्रेस की स्वतंत्रता, ठीक है। कुछ कुछ इसके बारे में थोड़ा सा, ज़्यादा नहीं, थोड़ा बहुत एक्सप्लेन हम कर लेंगे, बाकी चीज़ें लिखवाऊंगी नहीं, बता दूंगी, ठीक है। वाक और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, इसमें कौन कौन सी स्वतंत्रताएं शामिल हैं? वाक और अभिव्यक्ति। अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता को प्रतिबंधित क्यों नहीं किया जाना चाहिए? राजा राम मोहन राय कहते हैं कि वो प्रेस के, वो इस अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के बड़े ही, बहुत ही इंटेंस एक तरह से समर्थक रहे और उन्होंने ये कहा कि अगर राज्य ये चाहता है कि नागरिक अपनी आवश्यकताएं बताए या उनकी आवश्यकताएं सुने तो बोलने का भी तो अधिकार दो, वो बता ही नहीं पाएगा कि उसकी क्या आवश्यकता है, तब क्या, तो अभिव्यक्ति का अधिकार बहुत जरूरी है, है ना। तो इसमें क्या आ गया कि जैसे कि हम विचारों को प्रसारित करने की स्वतंत्रता आएगी, है ना, कि आपको जो है अपने विचार बताने की, विचार प्रसारित करने की स्वतंत्रता है। इसके अलावा प्रेस की स्वतंत्रता है, देखो, ठीक है, प्रेस की स्वतंत्रता है आर्टिकल 19(1 में, प्रेस की स्वतंत्रता है, प्रेस की स्वतंत्रता है, याद रखना। लेकिन इन पर किस आधार, अच्छा, फोन टैपिंग करने के विरुद्ध, फोन टैपिंग करने के विरुद्ध अधिकार आपको है, सरकारी गतिविधियों की जानकारी का अधिकार आपको है, सरकारी गतिविधियों की राइट टू इंफॉर्मेशन आपको, वैसे तो राइट टू लाइफ और उन सब में भी शामिल किया गया, बट यहाँ पर ध्यान रखना सरकारी गतिविधियों की जानकारी, ये अधिकार आपके पास है। फोन टैपिंग के विरुद्ध, इसको आप लिख लीजिए, फोन टैपिंग के विरुद्ध जो है वह अधिकार है, ठीक है। इसके अलावा देखो, चुनाव लड़ने वाले उम्मीदवारों को जानने का अधिकार है, जो चुनाव लड़ रहे हैं उम्मीदवारों के बारे में जानने का जो मतदाताओं का अधिकार है वह इसी संदर्भ में है, ठीक है। अच्छा, अब यहाँ पर इंटरनेट की बात भी लिख ही लो, social media, internet, social media या इंटरनेट का अधिकार, ये इसमें शामिल होगा। अब लेकिन देखो कि इसमें प्रतिबंध जो है इसके कई आधार हैं, जैसे कि आप न्यायालय की अवमानना एक आधार है जिस पे प्रतिबंध लगाया जा सकता है, ठीक है। तो इसमें प्रतिबंध के कई आधार मैं आपको बता चुकी हूँ। एक और मैं बता देती हूँ कि अगर आप कुछ ऐसा कहते हैं, कुछ ऐसा करते हैं कि न्यायालय की अवमानना होगी, कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट हो जाए, तो भाई न्यायालय के पास अपनी अवमानना के लिए दंड देने की शक्ति है। न्यायालय की अवमानना के आधार पर जो प्रतिबंध है वह डेफिनेटली लगाया जा सकता है। अब देखो, हमने देखा कि शांतिपूर्ण सम्मेलन की स्वतंत्रता है, ठीक है। नेक्स्ट आ जाओ इसमें, शांतिपूर्ण सम्मेलन, शांतिपूर्ण सम्मेलन, क्या इसमें हड़ताल का अधिकार है? शांतिपूर्ण सम्मेलन का अधिकार है, ठीक है, लेकिन हड़ताल का अधिकार इसमें शामिल नहीं है। मजदूर यूनियन जो है वह एक हो जाए, तालाबंदी कर दे, वो इसमें शामिल नहीं है। हड़ताल का अधिकार शामिल नहीं है। क्लियर है? हड़ताल का जो अधिकार है वो इसमें शामिल नहीं किया गया है। साथ ही देखो कि राज्य जो है बेसिकली संगठित होने के लिए प्रतिबंध लगा सकता है। एक तो देश की एकता, अखंडता, सार्वजनिक आदेश, और दूसरा है यातायात नियंत्रण के लिए, ठीक है। तो यहाँ पर प्रतिबंध जो आप जानते हैं वो मैं नहीं बता रही हूँ, जो नहीं जानते उन बातों को मैं लिख देती हूँ। तो प्रतिबंध का आधार हो सकता है शांतिपूर्ण सम्मेलन कि आप क्या है यातायात नियंत्रण को प्रभावित कर रहे हो, यातायात नियंत्रण है ना, ये एक आधार हो सकता है जिसके आधार पर प्रतिबंध लगाया जा सकता है। इसके अलावा हम देखेंगे कि अगर कोई आपराधिक व्यवस्था में है ना, जो न्यायाधीश है अगर वह कोई बैठक या इन सब चीज़ों को कर रहा है तो उसमें उसमें आप व्यवधान नहीं डाल सकते कि आप वहाँ बैठ गए, अरे भाई न्यायाधीश न्यायालय की जो कार्रवाई है उसको होने दो। तो कई ऐसे जो प्रतिबंध है इसमें लगाए गए हैं कि आप कहाँ कहाँ जो है वह शांतिपूर्ण सम्मेलन और इन सबको नहीं कर सकते, ठीक है। अच्छा, इसके अलावा देखो बच्चों, अब संगम या संघ बनाने का अधिकार है, संगम या संघ बनाने का अधिकार है, लेकिन संघ जैसे कि सहकारी समितियां बनाने का अधिकार उसमें शामिल है, बट संगम या संघ बनाने के अधिकार में भी हड़ताल का या तालाबंदी का जो है वह अधिकार नहीं है, ठीक है। याद रखना, हड़ताल या तालाबंदी का जो अधिकार है संगम या संघ बनाने में भी नहीं है। अगली बात देखो, आबाद संचरण की स्वतंत्रता, आपको देश में कहीं भी आने जाने, घूमने फिरने, निवास करने की स्वतंत्रता है, ठीक है। तो यहाँ पर आबाद संचरण मतलब बिना किसी बाधा के आना जाना, आबाद संचरण की सुविधा का अधिकार, नॉट सुविधा, अधिकार। और याद रखना कि ये जो अधिकार है अगर राष्ट्रीय सुरक्षा को खतरा है या जनजातीय हित को खतरा है तो उसके आधार पर प्रतिबंध लगाया जा सकता है। प्रतिबंध किस आधार पर लगाया जा सकता है? एक तो राष्ट्रीय सुरक्षा की, अपराधी आदतन अपराधी है भाई, अपराध है, अपराधी है और वो क्या कर रहा है कि इधर उधर घूम रहा है कि नहीं भाई मेरा तो अधिकार है, उसके पास नहीं है, तो राष्ट्रीय सुरक्षा एक आधार है। जनजातियों का हित एक आधार है, जनजातियों का हित है ना, ये एक आधार हो सकता है। नैतिकता एक आधार हो सकता है। या फिर इसके अलावा हम देखेंगे कि सुप्रीम कोर्ट भी समटाइम्स क्या करता है, कहीं कभी-कभी कुछ ऐसे डिसीजंस दे देता है कि वो इसमें शामिल हो जाते हैं कि किन आधारों पर जो प्रतिबंध है वह लगाया जा सकता है, ठीक है, क्लियर। तो जैसे कि अब निवास का अधिकार भी है, ये तो आबाद संचरण की बात हो रही है, अब आपको कहीं रहने का भी अधिकार है, ये भी इसमें शामिल है। बेसिकली ये दोनों जुड़े हुए हैं, आना जाना, घूमना और वहां पर निवास का अधिकार। उच्चतम न्यायालय ने कहा निवास का अधिकार है। लेकिन याद रखना इसमें भी प्रतिबंध का आधार वही होगा कि जनजातीय अगर प्रभावित हो रही है या फिर व्यवस्था जो है वह प्रभावित हो रही है। लेकिन उच्चतम न्यायालय ने कहा कि जैसे कि जो पेशेवर अपराधी है, जो पेशेवर अपराधी हैं उनको घूमने का अधिकार, उनको निवास का अधिकार नहीं है। ठीक है, तो पेशेवर अपराधी या फिर कोई और अनैतिक जो काम है, ठीक है, वहाँ पे उनको जो निवास का अधिकार है इस आधार पर प्रतिबंध लगाया जा सकता है। क्लियर? चलो अब हम बात करेंगे व्यवसाय की स्वतंत्रता। ठीक है, आपको कोई भी पेशा चुनने का अधिकार है, अच्छी बात है। व्यवसाय की स्वतंत्रता है ना, व्यवसाय की स्वतंत्रता। और इस स्वतंत्रता में देखो क्या है कि पहले जो है वह इंटरनेट शामिल नहीं था, बट अब जब से आपका इंटरनेट के द्वारा व्यवसाय और जो शिक्षा है वह होने लगी, तब इसको एक मौलिक अधिकारों के प्रसार के रूप में देखा जाता है। सर अनुराधा भसीन एक केस था, अनुराधा भसीन केस। तो सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा कि इंटरनेट के माध्यम से किसी पेशे के अभ्यास करने की स्वतंत्रता है, इसलिए इंटरनेट का अधिकार भी आपको संवैधानिक जो संरक्षण है वह प्राप्त है ना। तो यहाँ पर यह बात जो है वह उच्चतम न्यायालय ने कहा। याद रखना कि इसमें आपको व्यवसाय करने की स्वतंत्रता है, लेकिन जीवन निर्वहन के लिए आपको किसी पेशे को चुनने की स्वतंत्रता है, लेकिन अनैतिक कृत्य जो है वह शामिल नहीं है। अनैतिक काम, अनैतिक कृत्य शामिल नहीं, जैसे कि वैश्यावृत्ति, ठीक है, अनैतिक जो कृत्य है वह इसमें शामिल नहीं है। आप सोचो कि आप आपराधिक संगठन बनाओ, ठीक है, कि भाई हम तो जो है वह माफिया बनेंगे, डॉन बनेंगे, इस काइंड ऑफ, तो आप ये भी नहीं कर सकते। तो यहाँ पर क्या है कि व्यवसाय या किसी पेशे को चुनने की स्वतंत्रता है, लेकिन समाज खतरे में आ जाए, नैतिकता खतरे में आ जाए, राष्ट्रीय सुरक्षा खतरे में आ जाए, तब आपकी इस तरह की स्वतंत्रताओं पर प्रतिबंध लगाया जा सकता है। तो आर्टिकल 19 की कुछ स्वतंत्रताओं की हमने यहाँ पर बात की, इनका कुछ विस्तार देखा। अब हम चलते हैं आर्टिकल 20 की तरफ, जिसमें कि कहा गया है अपराध के लिए दोष सिद्धि के संबंध में संरक्षण, अपराध के लिए दोष सिद्धि के संबंध में संरक्षण, ठीक है। आर्टिकल 20 ये कहता है कि जो अभियुक्त या दोषी व्यक्ति है, ठीक है, चाहे वह कोई नागरिक हो, विदेशी या कंपनी या परिषद हो या कानूनी व्यक्ति हो, उसके विरुद्ध मनमाने ढंग से, उसके विरुद्ध मनमाने ढंग से अतिरिक्त जो दंड है उससे संरक्षण देता है। तो यहाँ पर क्या है, चूंकि कानून का शासन है, वही बात है, रूल ऑफ लॉ है। रूल ऑफ लॉ कहता है कि एक अगर कोई अपराध है तो उसमें एक बार से ज़्यादा जो दंड है वह नहीं दिया जा सकता। मतलब कई तरह की जो व्यवस्थाएं हैं वह की गई हैं और इस संदर्भ में तीन व्यवस्थाएं की गई हैं। मैं आपको एक प्रश्न के माध्यम से पूछ लेती हूँ।
कोई भी व्यक्ति एक ही अपराध के लिए एक से अधिक बार दंड नहीं दिया जा सकता, है ना। किसी भी व्यक्ति को एक ही अपराध के लिए एक से ज्यादा बार दंड नहीं दिया जा सकता। कानून किसी भी कार्रवाई को पिछली तारीख से अवैध घोषित नहीं कर सकता। किसी भी व्यक्ति को अपने विरुद्ध साक्ष्य देने के लिए नहीं कहा जाएगा, है ना। तो यहाँ पर यह कहा जाता है कि इसके लिए कुछ जो प्रावधान है वह बनाए गए हैं, ठीक है। कुछ जो प्रावधान है वह बनाए गए, जिसमें पहला प्रावधान ये कहा गया है कि कोई भी जो व्यक्ति है, है ना, या कोई भी अपराध जो है वह पहले से, मतलब आज जो है आज से अपराध आप घोषित कर दो, अब से ये जो होगा ये अपराध होगा, आज से पहले से जो है आप अपराध इसको घोषित नहीं कर सकते, तो कोई पूर्व पद प्रभाव कानून नहीं, है ना। इस पारिभाषिक शब्द लिख लो, कोई पूर्व पद प्रभाव कानून नहीं, या पिछली तारीख से आप किसी कानून को, पिछली तारीख से जब वह कानून नहीं था उसको आप अपराध घोषित नहीं कर सकते, कोई पूर्व पद प्रभाव कानून नहीं, ठीक है। दूसरी बात ये कही जाती है कि एक ही अपराध के लिए एक से ज़्यादा बार जो क्षति है वह नहीं की आ, दी जा सकती, इसको दोहरी क्षति कहा जाता है कि जो दोहरी क्षति है वह नहीं होगी कि एक ही अपराध के लिए जो है वह दो बार काम हो गया, ठीक है, दोहरी क्षति नहीं हो सकती। और स्व अभिशंसन नहीं, स्व अभिशंसन नहीं इन सेंस दोहरी क्षति नहीं, ठीक है। और स्व अभिशंसन that means अपने ही विरुद्ध साक्ष्य नहीं रख सकता, स्व अभिशंसन नहीं, ठीक है, अपने ही विरुद्ध उससे साक्षी होने के लिए नहीं कहा जाएगा। अब देखो, किसी व्यक्ति को एक अपराध के लिए एक से अधिक बार दंड नहीं किया जाएगा, कानून किसी भी पिछली कार्रवाई से अवैध घोषित करेगा, नो, नहीं कर सकता, अपने विरुद्ध साक्ष्य देने के लिए नहीं कहा जाएगा, यस, आंसर इज वन और थ्री। चेंज कर लो, वन और सी कर लो, वन और थ्री, ठीक है। तो देखो यहाँ पर क्या है कि बेसिकली कोई भी जो व्यक्ति है, तीसरे वाले में देखो अपने विरुद्ध साक्ष्य होने के लिए नहीं कहा जाएगा कि वह बोलकर मौखिक रूप से या फिर लिखकर, दोनों ही तरीके से उसको अपने विरुद्ध साक्ष्य होने के जो संरक्षण है वह प्राप्त है। और यहाँ पर एक बात और आपको याद रखना है बेसिकली बच्चों कि अगर हम ये कहते हैं कि इस, क्या इस पर कोई सीमाएं लगाई जा सकती हैं, अनुच्छेद 20 और 21 की अगर हम बात करें, क्या इस पर कोई सीमाएं लगाई जा सकती है, तो आपातकाल में याद रखना कि अनुच्छेद जो 20 है, है ना, और कुछ कुछ हो सकते हैं इसमें भी कुछ और ऐसे प्रोविजन if but वाले आ सकते हैं, कुछ एक्सेप्शन, लेकिन यहाँ पर हम देखेंगे कि ये जो दोष सिद्धि के संबंध में संरक्षण और ये सारी बातें हैं, आपातकाल में इसको लागू मतलब निलंबित नहीं किया जा सकता है ना, आपातकाल में 20 और 21 जो है वह बने रहेंगे। चलिए अब आता है बहुत ही इंपॉर्टेंट, अब देखो कितने सारे क्वेश्चन, नंबर ऑफ क्वेश्चन देखो ज़रा कितने सारे जो है वह आर्टिकल 21 से आए। अभी ये मेंस का क्वेश्चन जो है 2023 में ये भी इससे रिलेटेड था। सो, प्राण व दैहिक स्वतंत्रता, right to life and personal liberty, इसके कई मायने हैं। Right to life and personal liberty, हर एक चीज का यहाँ पर कि पर्सनल लिबर्टी जब हम कह रहे हैं तो इसका मतलब क्या है, पर्सनल लिबर्टी। और जब हम राइट टू लाइफ की बात कर रहे हैं तो इस पे क्या-क्या शामिल है, है ना। तो यहाँ पर इन शब्दों के जो है वह अलग-अलग व्याख्याएं दी गई है। आर्टिकल 21 कहता है कि किसी व्यक्ति को उसके प्राण या दैहिक स्वतंत्रता से विधि के द्वारा स्थापित प्रक्रिया के अनुसार ही वंचित किया जाएगा, अन्यथा नहीं। यहाँ पर मैं एक स्टार लगा देती हूँ। यूपीएससी ने क्वेश्चन पूछा कि व्यक्ति को किसी भी आ, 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 मतलब किसी भी प्रक्रिया के द्वारा उसको वंचित नहीं किया जा सकता। अरे किया जा सकता है, जैसे अपने अगर उसने कोई अपराध किया तो उसे डेथ पेनल्टी हो सकती है, फांसी की सजा हो सकती है ना। तो यहाँ पर यही बात है, है ना। तो यह अधिकार नागरिक और गैर नागरिक दोनों को प्राप्त है। याद रखना कि ये जो अधिकार है वो नागरिक और गैर नागरिक दोनों को प्राप्त है। प्रश्न को देखो जरा, यूपीएससी ने प्रीलिम्स 2018 में क्वेश्चन पूछा था, निजता का अधिकार, राइट टू प्राइवेसी, जीवन के अधिकार और व्यक्तिगत स्वतंत्रता के आंतरिक भाग के रूप में संरक्षित है और कौन सा भारत के संविधान में उपरोक्त कथन का सही और उचित अर्थ है। अब देखो यहाँ पे आपसे क्या पूछा, आर्टिकल और भाग पूछ लिया, आर्टिकल या संशोधन पूछ लिया, कुछ दे दिया यहाँ पर आपको, ठीक है। जैसे कि आर्टिकल 14 और 42 संविधान संशोधन, अरे 40 तो बात करता है समता के अधिकार की, निजता के अधिकार को तो यही बता दिया कि स्वतंत्रता के अधिकार से संबंधित है। तो अब 19 से लेके 22 के बीच में है, 17 और भाग 4 में नहीं, 17 में तो अस्पृश्यता की बात है, समानता की बात है। आर्टिकल 21 ये लग रहा है और भाग 3, डेफिनेटली ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर है कि अनुच्छेद 21 है और भाग 3 इसमें गारंटी कर जो स्वतंत्रता है इसको जोड़ा गया, राइट टू प्राइवेसी है ना। तो यहाँ पर देखो कि आर्टिकल 21 की अगर हम बात करें तो मानवीय प्रतिष्ठा के साथ जीने का अधिकार है, तो मानवीय प्रतिष्ठा के साथ मरने का भी अधिकार है। देखो यहाँ पर कौन कौन से अधिकार शामिल है, जरा इसको देखो, जीना यहाँ मरना यहाँ है ना, दोनों चीजें शामिल है। तो प्रतिष्ठा के साथ, प्रतिष्ठा के साथ, अब यहां से भी प्रश्न पूछा कि क्या मरने का भी अधिकार है, तो प्रतिष्ठा के साथ जीने, मैं साथ में ही बता देती हूँ मरने की स्वतंत्रता, ठीक है। अब लेकिन यहां पर ये जो मरने की स्वतंत्रता है ये कैसे है, ये एक्टिव नहीं बल्कि आपने पैसिव जो यूनिट सी आई वह सुना होगा, निष्क्रिय इच्छा मृत्यु, जिसमें कि किसी व्यक्ति को, जैसे कई देशों में क्या किया जाता है कि उसको जो है वह जहरीला इंजेक्शन दे दिया जाता है, या फिर और भी कई तरीके ऐसे हैं कि वो जो है वह सुकून के साथ मर सके। इंडिया में ऐसा नहीं है, यहाँ पर अगर कोई व्यक्ति वेंटिलेटर पर है उसका लाइफ सपोर्ट जो है वह हटाया जा सकता है, लाइफ सपोर्ट जो है वह हटा लो, है ना, बस यहाँ तक हो सकता है। तो निष्क्रिय इच्छा मृत्यु का जो अधिकार है वो यहाँ पर है। गरिमा के साथ मरने का अधिकार है आर्टिकल 21 में, बेसिकली याद रखना ये भी शामिल है। इसके अलावा हम देखेंगे स्वास्थ्य, निजता, आश्रय का अधिकार, सब सब साथ साथ में लिख देती हूँ कि अगर हम राइट टू हेल्थ की बात करें, स्वास्थ्य का अधिकार, निजता का अधिकार, ठीक है, या आजीविका, आवास का अधिकार, आजीविका, आवास का अधिकार, ये सब अधिकार है। अब देखो, पश्चिम बंग बनाम मजदूर संघ समिति एक मामला था, एक व्यक्ति ट्रेन से गिरकर चोटिल हो जाता है और जब वो गया तो उसे कई छः सात आठ जब वह सरकारी अस्पतालों में गया, मना कर दिया, उसका इलाज नहीं किया। ठीक तो वो हो गया। फिर जब सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर की गई उस संघ समिति के द्वारा, सुप्रीम कोर्ट ने उसे क्षतिपूर्ति देने का कहा राज्य सरकार को और ये कहा कि राज्य का ये कर्तव्य है कि वह प्राथमिक स्वास्थ्य दे, ठीक है। पुट्टास्वामी वाद में निजता के अधिकार, राइट टू प्राइवेसी की बात जो है वह इसमें शामिल की गई। राइट टू प्राइवेसी ही पूछा हुआ है। आजीविका की बात करेंगे, आप याद करो ओल्गा टेनिस बनाम बॉम्बे नगर निगम, इसमें यह कहा कि अगर इस व्यक्ति को जो कि रेडी पे चला रहा है इसको यहाँ से हटा दिया, यहीं पे इसने अपना जो है वह टपरी बनाई हुई थी उसी में ये रह रहा था, अगर आपने उसके उस छत को हटा दिया, उस जगह को हटा दिया, उसका आजीविका कहाँ रहेगा, वो कहाँ रहेगा? तो आप चूंकि उसको वहाँ रहने का अधिकार हो, पुलिस उसको प्रताड़ित ना करे, तो आजीविका आवास का अधिकार, आवास का अधिकार ये कहा, जैसे कि पीएम आवास योजना क्यों चलाई जाती है, कहा जाता है अगर किसी व्यक्ति के पास आवास नहीं है, आश्रय नहीं है, तो वो सुबेद हो जाता है, जीवन का अधिकार उसका कभी भी जा सकता है, बहुत ठंड लग जाए, बहुत गर्मी लग जाए, मर जाए। तो यहाँ पर क्या है कि आश्रय का अधिकार जो है वह भी इसमें शामिल होगा। इस तरह के कई अधिकार। अच्छा एक और बात सुनो, विदेश यात्रा करने का अधिकार है, त्वरित सुनवाई का अधिकार है, हथकड़ी लगाने के विरुद्ध अधिकार है। अगर आप जा रहे हो तो हथकड़ी क्यों लगाएगा, है ना, हथकड़ी लगाने की जरूरत क्या है, धक्के मार के गाड़ी में बैठाने की जरूरत क्या है। तो कई तरह के अधिकार है, ये सारे अधिकार इसमें शामिल है। देर से फांसी के विरुद्ध अधिकार है कि अगर भाई फांसी हो गई है कि आप डेथ पेनल्टी जो है जज ने सुना दी तो अब देर मत करो, दे दो अब, है ना, डेथ पेनल्टी जो दे दो, वो वहां पर उसकी ह्यूमन राइट का हनन है, वो वहां पर बेसिकली हम देखेंगे कि उसकी प्राण और दैहिक स्वतंत्रता का हनन है कि वो वैसे ही मर रहा है कि अरे आप आज फांसी थी अब टाल दी, अब कल है फांसी, वो वैसे ही मर जाएगा, उसको फांसी तक ले जाना ही नहीं पड़ेगा। तो और इसके अलावा सुनो, एकांत कारावास के विरुद्ध अधिकार, आपको ऐसा नहीं कि कारावास अगर दिया जा रहा है जब तक कोई ऐसा एकदम कुख्यात टाइप का अपराधी नहीं है, तो एकांत कारावास से भी सुरक्षा का जो अधिकार है वो उसमें प्रदान किया गया है, ठीक है। तो हिरासत में शोषण के विरुद्ध अधिकार है, डॉक्टर की सहायता का अधिकार है, आपातकालीन चिकित्सा सुविधा का अधिकार है, सरकारी अस्पतालों में इलाज का अधिकार है, राज्य से बाहर जाने, देश से बाहर जाने, है ना, दुनिया से बाहर जाने नहीं, देश और राज्य से बाहर जाने का अधिकार है, निष्पक्ष सुनवाई का अधिकार है, कैदी के जीवन की आवश्यकताएं पूरी हो ये अधिकार है, कैदियों का बड़ा ध्यान रखा गया भाई इसमें, ठीक है। सूचना का अधिकार इसी में शामिल होगा, सूचना का अधिकार, अपनी पसंद के व्यक्ति से विवाह का अधिकार, ये भी इसमें शामिल। हादिया केस था जिसमें सुप्रीम कोर्ट के द्वारा ये डिसीजन जो है वह दिया गया था। एक क्वेश्चन मैं आपको बताती हूँ, भारत के संविधान में कौन सा अनुच्छेद किसी व्यक्ति को अपनी पसंद के व्यक्ति से शादी का अधिकार देता है? 2019 में पूछा गया था। आर्टिकल 19, 21, 25, 29। 19, 19 की बात नहीं हो रही अभी, हम 21 पे हैं। Right to life and personal liberty, Hadiya case में ये कहा गया था। राइट टू प्राइवेसी भी पूछा गया है, निजता का अधिकार, राइट टू प्राइवेसी किस पे आएगा? देखो 2020 का क्वेश्चन, ये 21 का है और ये देखो 19 का है, है ना, ये अभी आर्टिकल 21। और इस बार देखो प्रश्न क्या पूछा गया है, इस बार 2023 का प्रश्न देखो जरा। देखो बच्चों, अगर आप ठीक से पढ़ोगे ना, मैं इस बात की गारंटी देती हूँ, जो बच्चे ऐसे हैं जो मेरी इस बात को सुन रहे हैं, अगर सुनो तो कमेंट ज़रूर कर देना, ये बात मैं सिर्फ आपसे कह रही हूँ कि आपको अगर ठीक तरीके से पढ़े और आपको कोई ऐसी क्लास मिल जाए कि आपको लग रहा है कि नहीं अब मेरी क्षमता नहीं है कि मैं कहीं ऑफलाइन या ऑनलाइन क्लासेस ले सकूं, पी डब्ल्यू OnlyIAS के आपको इतने सारे मतलब जो चैनल्स मिल रहे हैं उस पर सारी चीज़ें मिल रही है। अगर आप मेरी क्लासेस से अगर आपने पॉलिटी की है और आपने सिंसेरिटी के साथ की है, आपने उन सभी चीज़ों को फॉलो किया जो आपको मैंने गाइड किया है, आपको ज़रूरत ही नहीं कहीं और से पढ़ने की। आपको एक सही विज़न, एक इंसाइट्स जो हो सकते हैं वो सारे मैं दे देती हूँ। कोशिश करते हैं कि आपकी इस क्लास के पहले हम घंटों मेहनत करें कि आपको वो जो मेहनत है वह ना करनी पड़े, आपको एक गाइडेंस जो है वो मिल जाए कि मुझे केवल अब इतना इतना करना है जो मैम ने कह दिया, ठीक है। अब जैसे अगर मैंने right to life personal liberty बताया तो इससे बेहतर तरीका मुझे समझ में नहीं आता, आपके पास हो तो ज़रूर बताना कि जैसे कि मैंने अब आपको क्वेश्चंस भी करा दिए, करंट अफेयर भी बता दिया, इसमें जो चीज़ें रिलेट थी वो भी हमने कर लिया, मेंस का क्वेश्चन भी कर लिया, ठीक है। तो एक, एक ऐसी कनेक्टिविटी, एक ऐसी इंटरलिंकिंग जो है वह बन जाती है कि अब प्रश्न जब आएगा इससे बाहर, मतलब सारी चीज़ें हो गई ऑलरेडी, तो ऐसा कुछ नहीं है कि आप इससे बाहर जो है वह चला जाओ और आपसे बनेगा, ज़रूर बनेगा, ठीक है। भारत का संविधान अत्यधिक गतिशीलता के साथ, क्षमताओं के साथ एक जीवंत यंत्र है, प्रगतिशील समाज के लिए बनाया गया है। जीने के अधिकार और व्यक्ति के स्वतंत्रता के अधिकार में हो रहे निरंतर विस्तार, हो रहे निरंतर विस्तार जो है इसके संदर्भ में बात कीजिए। यही तो विस्तार है, प्रतिष्ठा, जीने का अधिकार, मरने का अधिकार, निष्ठा का अधिकार, सूचना का अधिकार, पसंद के व्यक्ति से विवाह का अधिकार, ये सारी चीज़ें क्या है कि समय समय पर इसका विस्तार ही तो हो रहा है, इन्हीं बातों को लिखना था, है ना। थोड़ा सा ये बता देते कि जीवंत है, चूंकि जीवंत हम इसके इस सेंस में कहते हैं कि संविधान में संशोधन हो सकता है, है ना, क्लियर है। चलिए, तो ये प्राण व दैहिक स्वतंत्रता की जो बात है वह यहाँ पर की गई है। अच्छा देखो, अगर हम कहें कि प्राण की स्वतंत्रता है, है ना, एक व्यक्ति की प्राण स्वतंत्रता है, इसमें कहा गया कि प्राण का अधिकार है, शारीरिक बंधनों में नहीं बांधा गया बल्कि मानवीय सम्मान से जुड़े हुए कई पहलू भी इसमें शामिल है। तो ऐसा नहीं कि किसी व्यक्ति को बांध के रखा है तभी उसके प्राण जो है वह खतरे में है। अगर किसी व्यक्ति के साथ कुछ ऐसा गलत होता है कि उसकी गरिमा प्रभावित होती है तब भी उसके प्राण संकट में ही समझो, तो प्राण का अधिकार है, ठीक है, प्राण का अधिकार है, ये इसमें कहा गया। अच्छा एक बात और याद रखो कि आर्टिकल 21 की जो अभिव्यक्ति है विधि के द्वारा स्थापित प्रक्रिया और विधि की विधिवत प्रक्रिया, इन दोनों में अंतर है। विधि के द्वारा स्थापित प्रक्रिया शब्द अमेरिका में है और विधि की विधिवत जो प्रक्रिया है जो कि भारतीय संविधान में है, इन दोनों में थोड़ा सा डिफरेंस है, शब्दों में बड़ा डिफरेंस है, ध्यान रखना है इस बात का, ठीक है। चलिए, तो ये आर्टिकल 21 था। अब 21 का में एक और अधिकार है जिसे शिक्षा का अधिकार कहा जाता है, पर उसके पहले जरा प्रश्न देख लो। निजता का अधिकार व्यक्तिगत स्वतंत्रता के अधिकार के आंतरिक भाग में संरक्षित है, कौन सा इस वाक्य को सही? अब देखो यहाँ पे भी राइट टू प्राइवेसी 18 में भी पूछा और 21 में भी पूछा, राइट टू प्राइवेसी 18 में भी पूछा और 21 में भी पूछा। 18 में थोड़ा सा उसका विस्तार पूछ लिया था, तरीका क्या था, चीजों को मिक्स करके पूछते का। अब देखो ये जो तरीका आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है, ये तरीका आपको यहाँ पे भी दिखाई दे रहा है। एक और क्वेश्चन था ना, अच्छा ये तो हो गया आपका, है ना, हाँ निजता का अधिकार हो गया, ठीक है, उसमें पहले ही हमने सॉल्व कर लिया। तो देखो यहाँ पर हमने देखा कि तरीके जो है वह कभी-कभी सेम हो जाते हैं। इस प्रश्न को देखो, स्वतंत्रता के अधिकार के संबंध में कौन सा वाक्य सही है? संविधान कहता है कि किसी भी व्यक्ति को किसी भी परिस्थिति में उसके जीवन या व्यक्तिगत स्वतंत्रता से वंचित नहीं किया जाएगा। नहीं भाई, विधि द्वारा विधि, विधि द्वारा किया जा सकता है, जैसे कि डेथ पेनल्टी दे देना, जैसे कि डेथ पेनल्टी दे देना, ठीक है, आप दे दो, लेकिन याद रखना कि फांसी में देरी मत करना, नहीं तो वो जो फांसी में देरी है वो उसकी प्राण और दैहिक स्वतंत्रता के हनन में माना जाएगा, ठीक है, क्लियर है इतना? चलिए, अच्छा, एक व्यक्ति जिसे गिरफ्तार किया गया है, हिरासत में लिया गया, उसे गिरफ्तारी के 12 घंटे के भीतर निकटतम मजिस्ट्रेट के सामने। याद रखना कि जो गिरफ्तारी है वह दो तरीके की होती है, ठीक है। तो यहाँ पर गिरफ्तारी का एक ये हो सकता है अपराध के बाद गिरफ्तारी। अपराध के बाद अगर गिरफ्तार किया गया है तो इसे 24, 24 घंटे के भीतर न्यायाधीश, जो भी निकटतम न्यायाधीश मजिस्ट्रेट है, इनके सामने पेश किया जाएगा। न्यायाधीश ये बताएगा कि हिरासत में लिया जाना सही है या नहीं है, अगर नहीं है तो छोड़ने के लिए कह सकता है। 24 घंटे में इस तरह की सुनवाई का अधिकार है, है ना, अपराध के बाद जो गिरफ्तार व्यक्ति है उसे। इसके अलावा क्या है, खुद को डिफेंड, राइट टू डिफेंड है, बचाव का अधिकार है, बचाव का अधिकार है, वकील करने का अधिकार है, बचाव का अधिकार है, वकील का अधिकार है, ठीक है। हाँ, एक और बात भाई, गिरफ्तार तभी करोगे जब कारण बताओगे, तो कारण बताना यहाँ जरूरी होगा। अब इसमें देखा कि गिरफ्तारी का एक आधार हो गया अपराध के बाद। कभी-कभी कुछ असामाजिक तत्वों से निपटने के लिए अपराध के पहले भी गिरफ्तार किया जा सकता है, अपराध के पहले, है ना, जिसे कि हम निवारक नजरबंदी के रूप में जानते हैं, प्रीवेंटिव डिटेंशन, निवारक नजरबंदी, प्रीवेंटिव प्रीवेंटिव डिटेंशन, ठीक है, ठीक है। इसमें क्या होता है कि एक व्यक्ति जो अपराध करने वाला है या फिर किसी अनलॉफुल एक्टिविटी में शामिल है, गिरफ्तार कर लो, तीन महीने तक उसको रख लो जेल में, ठीक है। तो यहाँ पर निवारक नज़रबंदी का कॉन्सेप्ट रखा गया है। इस पर एक समिति बनी थी, पहले ये था कि थ्री मंथ तक तो रखा जा सकता है, समिति बनी उसने कहा दो मंथ तक ये प्रावधान है, उसके बाद आपको एक सलाहकार बोर्ड के सामने पेश करना पड़ेगा जो कि ये आगे डिसाइड करेगा कि अब आगे उस, उस व्यक्ति का किया क्या जाना है। पर इस समिति की सलाह जो है वह मानी नहीं है। वर्तमान में भी थ्री मंथ का जो प्रोविज़न है वह लागू है, ठीक है। वर्तमान में भी क्या है, टू थ्री मंथ्स का जो प्रोविज़न है वह लागू है कि निवारक नज़रबंदी के तहत अगर किसी व्यक्ति को गिरफ्तार किया गया है, आशंका है कि यह अपराध करेगा, तो उसे थ्री मंथ्स के अंतर्गत जो जेल में है वह रखा जा सकता है, ठीक है। बारह घंटे की अवधि नहीं है भैया, किसी भी परिस्थिति में व्यक्ति की स्वतंत्रता से वंचित है, ऐसा नहीं है, विधि के द्वारा स्थापित प्रक्रिया है। तो यहाँ पर सही विकल्प आपको चुनना था, दोनों में से कोई भी सही नहीं है, दोनों ही यहाँ पर गलत है। आया समझ में? ठीक है। तो यहाँ पर चलिए, शिक्षा का अधिकार आर्टिकल 21 ए की जो थोड़ी सी चर्चा है वो मैं और आपसे कर लेती हूँ। आर्टिकल 21 ए शिक्षा का अधिकार की बात करता है और इसमें ये कहा गया है कि 6 से 14 वर्ष की आयु के सभी बच्चों को निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा जो है वह उपलब्ध कराएगी। 6 वर्ष तक के बच्चों के लिए कहाँ प्रावधान किया गया है बता सकते हैं आप मुझे? 6 वर्ष तक के बच्चों के लिए प्रावधान किया गया है, कोई एक प्रावधान तो है, या तो आप मौलिक कर्तव्यों में ढूंढ लो या तो आप नीति के निदेशक तत्वों में ढूंढ लो, ठीक है। यहाँ मैं आपको नहीं बताऊंगी। 6 से 14 वर्ष के जो बच्चे हैं उन्हें निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा का अधिकार है। एक बात और याद रखना कि आप कहो कि नहीं भाई राज्य तो जो है वह हमें आ, कुछ स्पेशल जो है वह कराने के लिए हमें ब्रिटेन यूके भेज दे हमें, वो सब वो सब का अधिकार नहीं है। प्राथमिक शिक्षा का अधिकार है, उच्च शिक्षा का अधिकार नहीं है कि राज्य जो है आपको ब्रिटेन से जो है एमबीए करा दे रहा है, ठीक है, रूस से या फिर बाकी जगह से मेडिकल करा दे रहा है, तो ये आपका अधिकार नहीं कि नहीं मेरे को भेजो। यहाँ पर क्या है कि आप देखेंगे कि उच्च और व्यावसायिक शिक्षा के संदर्भ में ये अधिकार नहीं है, ये केवल केवल आवश्यक शिक्षा की जो बात है वह की गई है। ये प्रावधान। अच्छा एक बात और जो प्रश्न पूछा गया वो ये था किस संविधान संशोधन के द्वारा इसको शामिल किया गया, तो 86 कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट था, छियासीवां संविधान संशोधन था और 2002 के अंतर्गत इसको शामिल किया। अब एक बात को याद रखना कि पहले ये नीति के निदेशक तत्वों में शामिल था आर्टिकल 45 के अंतर्गत, अनुच्छेद 45 में पहले ये व्यवस्था की गई थी, है ना। लेकिन फिर देखो क्या हुआ कि इसे छियासीवें संविधान संशोधन के ऐसा नहीं था कि ये नया शामिल किया गया था, था पर नीति के निदेशक तत्वों में था, इसमें शामिल किया गया शिक्षा के अधिकार को आर्टिकल 21 ए में रखा गया और मौलिक अधिकार बना दिया गया। सो राइट टू एजुकेशन अब हमारे डीपीएसपी में शामिल नहीं है कि सरकार जो है वह लोक कल्याणकारी काम के लिए ऐसा करेगी, बल्कि इसमें क्या है, fundamental rights है अब हमारा, है ना, शिक्षा का अधिकार। अच्छा शिक्षा का अधिकार, आप तो ऑनलाइन एजुकेशन कर रहे हैं, यूट्यूब से पढ़ रहे हो, इंटरनेट शटडाउन अगर बार बार हो रहा है तब यहाँ पे इंटरनेट का अधिकार ना केवल आपके पेशे को प्रभावित करेगा, क्या आप फ्लिपकार्ट या अमेजन से कोई सामग्री बेच रहे थे, वो व्यवसाय आपका वहां प्रभावित हुआ, यहाँ आपकी शिक्षा प्रभावित होगी, तो कहीं ना कहीं इंटरनेट का राइट, यूएन कहता है कि इंटरनेट का राइट ह्यूमन राइट है, ठीक है, ह्यूमन फंडामेंटल राइट में शामिल है। तो यहाँ पर क्या है कि शिक्षा के अधिकार इनडायरेक्टली अगर हम कहें तो यहाँ पर इसको फंडामेंटल राइट का हिस्सा माना जाना चाहिए, क्योंकि अब शिक्षा और व्यवसाय ऑनलाइन हो गए, इंटरनेट पर आधारित हो गए। आर्टिकल 22 की बात करेंगे, किसी व्यक्ति को निरोध या गिरफ्तारी से संरक्षण प्राप्त है। दो तरह की होती है, दंड विषयक और निवारक। दंड विषयक मतलब दंड देने के लिए जब अपराध के बाद गिरफ्तार किया जाएगा, निवारक मतलब अपराध के पहले। अनुच्छेद 22 का पहला भाग साधारण कानूनी मामले से संबंधित और इसमें शामिल है कि गिरफ्तार के आधार पर सूचना देने का अधिकार, ठीक है, विधि व्यवसाय से परामर्श का अधिकार, ये गिरफ्तार व्यक्ति का अधिकार है। मजिस्ट्रेट के सामने 24 घंटे के अंतर्गत यात्रा के समय को मिलाकर, यात्रा के समय को मिलाकर पेश होने का अधिकार है और दंडाधिकारी द्वारा बिना अतिरिक्त निरोध के 24 घंटे में रिहा करने का भी अधिकार है। तो ये पहला भाग किससे शामिल है, क्योंकि इसमें दो तरह की गिरफ्तारी की बात की गई। अनुच्छेद 22 कह रहा है किसी व्यक्ति के निरोध व गिरफ्तारी से संरक्षण, शत्रु देश का कोई व्यक्ति आतंकवादी उसको संरक्षण नहीं प्राप्त होगा, ये सामान्य नागरिकों की बात हो रही है ना। तो यहाँ पर क्या है कि दंड विषयक व निवारक जो नजरबंदी है, दो तरह की बातें की गई। दंड विषयक मतलब अब जो है अपराध के बाद उसको गिरफ्तार किया जा रहा है, तो कारण बता दो, चौबीस घंटे में मजिस्ट्रेट के सामने पेश कर लो, उसे राइट टू डिफेंड है, अपनी पसंद के वकील करने का अधिकार दे दो। मजिस्ट्रेट को लग रहा है गलत आधार पर गिरफ्तार कर लिया, गलत व्यक्ति है, तो छोड़ने का अधिकार दे सकती है, मतलब कह सकती है। लेकिन आर्टिकल 22 का दूसरा भाग निवारक हिरासत है और इसमें क्या है, ये नागरिक व विदेशी दोनों के लिए सुरक्षा भी, इस अनुच्छेद में नागरिक और विदेशी दोनों के लिए कुछ सुरक्षा भी जो है वह उपलब्ध है। अनुच्छेद 22 का दूसरा भाग ये कहता है, निवारक नजरबंदी वाला, ठीक है, कि किसी व्यक्ति को, वैसे बेसिकली इसका यूज क्यों किया जाता है, इस तरह की आवश्यकता हमें क्यों होती है, आवश्यकताओं पे भी अगर आपको एक लाइन भी क्लियर है ना, और अगर मेंस में क्वेश्चन आ गया आप लिख जाओगे आंसर, क्योंकि आपका बेसिक क्लियर है, क्योंकि आपको पता है कि यहाँ से जो है इसका मेन टर्म जो है वह ये है कि असामाजिक तत्वों से निपटने के लिए ये ज़रूरी होता है, ठीक है। अब हम आएंगे नेक्स्ट, शोषण के विरुद्ध अधिकार, आर्टिकल 23, आर्टिकल 24, दो तीन बातें इसमें लिखी गई हैं। जब हमारा देश स्वतंत्र हुआ बहुत सारे चैलेंज थे, मिलियन ऑफ लोग जो है वह कई लाख लोग ऐसे थे जिनको, जिनके पास अधिकार नहीं था, और ऐसा समुदाय बड़ा सुभेद्य था कि उससे आप जबरन श्रम करा लो, उसको आप बंधुआ मजदूर बना लो, मनुष्य का क्रय विक्रय कर लो, उसको दास बना लो, नौकर बना लो, बच्चों से काम करवा लो।
इन सभी चीजों को रोकने के लिए, मानव तस्करी को रोकने के लिए, बलात्श्रम या बंधुआ मजदूरी, फोर्स लेबर को रोकने के लिए, बंधुआ मजदूरी या बॉन्डेज लेबर की बात करें, ये कहे जाते हैं कि आप विदाउट पे किसी से काम करा रहे हैं, बिना शुल्क के आप किसी से काम करा रहे हैं। तो इसमें देखो क्या क्या शामिल है कि मानव तस्करी नहीं होगी और जो बलात्श्रम है वह नहीं होगा, है ना। सो भारत में पुराने समय में जो जमींदार या सूदखोर हुआ करते थे या फिर मनी लेंडर या फिर लैंडलॉर्ड टाइप के लोग हुआ करते थे, वो बेसिकली जैसे कोई भट्टे पे काम कर रहा है उसको वहाँ बंधुआ मजदूर बना लिया। जैसे देखो पहले नील की खेती हुआ करती थी, चाय के बागान हुआ करते थे, अब बागानी के चारों तरफ जो निकलने नहीं दे रहे, बस बांध लिया वहां पे, कहाँ से निकलोगे, कैसे जाओगे। तो यहाँ पर क्या था कि इस तरह की व्यवस्थाएं थी। ऐसे लोगों को शोषण से मुक्त बताने के लिए, बनाने के लिए बहुत जरूरी था कि राज्य आवश्यक कदम उठाए, और राज्य ने उठाए और 23 24 में इसको शामिल करा। याद रखना कि राइट टू एक्सप्लॉइटेशन नहीं, जैसे अभी तक हम पढ़ रहे थे कि भाई समानता का अधिकार है, स्वतंत्रता का अधिकार है, शोषण का अधिकार है, शोषण के नहीं, शोषण के विरुद्ध अधिकार है, शोषण के विरुद्ध अधिकार है। तो यहाँ पर इसको अपराध घोषित कर दिया गया है और ये कानून के द्वारा दंडनीय है, ध्यान रखना, ठीक है, क्राइम घोषित कर दिया। आर्टिकल 23 कहता है कि मानव तस्करी, बेगार, बलात्श्रम और इसी प्रकार से अन्य बलात्श्रम के जो भी प्रकार हैं, बलात्श्रम हम इसको बॉन्डेज लेबर भी कह सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पर जबरन श्रम या बॉन्डेज लेबर जो है, इसका मतलब ये है कि आप विदाउट पे करा रहे हैं, आप विदाउट पे करा रहे हैं। आपको पता है 1982 में क्या हुआ था? 1982 में देश में हुए थे एशियन गेम्स, और एशियन गेम्स में एशियन गेम्स में कंस्ट्रक्शन का काम जो है वह बड़े जोरों पर था, निर्माण कार्य। जैसे कि आप देखेंगे कि अभी भी इंडिया में वर्ल्ड कप जो हुए, आपको पता होगा कि कितना ज़्यादा जो कंस्ट्रक्शन हुआ होगा, जहाँ पर भी मैच हुए हैं, चाहे स्टेडियम का काम हो, फ्लाईओवर का काम हो। तो यहाँ पर जो इसमें वर्कर काम कर रहे थे ना, उन, एक तो उनको वर्किंग कंडीशन सही नहीं थी और उनको कम पैसा जो है वह प्रेस्क्राइब, मतलब गवर्नमेंट ने जितना पैसा न्यूनतम मजदूरी की बात की थी उससे कम दिया गया था, है ना, उससे कम जो पैसा है वह दिया गया था, मजदूरी दी गई थी। सुप्रीम कोर्ट में आखिर पिटीशन दायर हुई और सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि गवर्नमेंट ने जो प्रेस्क्राइब किया है उतना बेसिकली दिया जाए, ठीक है, गवर्नमेंट ने जो प्रेस्क्राइब्ड है उतना दिया जाए, इस बात पर कहा, क्योंकि ये शोषण था। अगर आपने निर्धारित मजदूरी से कम दिया तब ये क्या था बच्चों, शोषण था, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है कि बॉन्डेज लेबर विदाउट पे काम कराना, और इसी तरह के कामों के लिए देखो अनैतिक दुर्व्यापार निवारण अधिनियम जो है ये भी लागू किया गया उन्नीस सौ छप्पन में। तो यहाँ पर मानव तस्करी, मानव का क्रय विक्रय जो है वह नहीं हो सकता। ये 23 था। अब 24 जो था वो बच्चों से संबंधित है, 23 ओवरऑल संबंधित है, 24 बच्चों से संबंधित है कि 14 वर्ष से कम उम्र का अगर बच्चा है, बिलो देन 14 ईयर, तो यहाँ पर क्या होगा कि ये जो बच्चा है, ठीक है, ये फैक्ट्री, खान या अन्य इस तरह की गतिविधियों में काम नहीं करेगा, ठीक है, या फिर इससे जो है निर्माण कार्य में काम नहीं लिया जाएगा कि आप माइनिंग में काम करा रहे हो, पटाखा फैक्ट्री में काम करा रहे हो, ये सब जो है वह नहीं किया जाएगा। बाल श्रम प्रतिषेध अधिनियम भी बना 1986 में, एक महत्वपूर्ण कदम था। संसद ने देखो ये जो है वह बनाया, और साथ में एक पेंसिल पोर्टल, आप एक बार सर्च करेंगे पेंसिल जो पोर्टल है वह क्या है, ये बेसिकली निगरानी के लिए है कि बाल श्रम जो है वह अभी भी नहीं हो रहा, हो तो नहीं रहा कहीं, है ना। तो बाल श्रम निषेध और रोकथाम संशोधन अधिनियम 2016 जो है लागू किया। 14 वर्ष से कम आयु के बच्चों को सभी प्रकार के व्यवसायिक कामों में, और 14 से जो 18 थे, इस अधिनियम ये कहता है कि 14 से 18 वर्ष के जो किशोर है उन्हें हजार्ड्स ऑक्यूपेशंस में ना नहीं लगाया जाए, वरना जिसने नियोजन किया उसके खिलाफ आपराधिक कार्रवाई होगी। तो 23, 24। आओ एक क्वेश्चन दिखाती हूँ। यूपीएससी ने क्वेश्चन पूछा था 2017 में, शोषण के विरुद्ध अधिकार की परिकल्पना किसमें की गई? मानव तस्करी, बलाश्रम पर रोक, अस्पृश्यता का उन्मूलन, अल्पसंख्यक के हितों की सुरक्षा, कारखानों और खानों में बच्चों के रोजगार पर रोक। अस्पृश्यता को हटा दूं, अब तो आर्टिकल 17 आप पढ़ चुके, आर्टिकल 17 समानता की बात करता है, दूसरा हटा दोगे तो अपने आप आंसर आ जाएगा। मानव तस्करी वैसे आप पढ़ चुके हो तो आप जा, अपनी जानकारी के आधार पर भी आंसर जो है वह लगा सकते थे, है ना। चलिए, तो यहाँ पर हमने देखा कि शोषण के विरुद्ध जो अधिकार है ये बात करता है किसकी, आर्टिकल 23 एंड आर्टिकल 24। आर्टिकल जो 23 है, आर्टिकल 23 में मानव क्रय विक्रय, मानव क्रय विक्रय, बंधुआ मजदूरी, मानव क्रय विक्रय, ठीक है, बंधुआ मजदूरी, जबरन श्रम, इस पर प्रतिबंध है और एक दंडनीय प्रतिबंध भी है और इसको दंडनीय भी कर दिया है ना। 24 की बात करेंगे, बाल श्रम से संबंधित है, बाल श्रम से संबंधित है कि बच्चों को जो है वह खतरनाक कार्यों में नियोजन नहीं कर सकते। नेक्स्ट आया धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार। अच्छा, मानव दुर्व्यापार की बात करेंगे, कुछ और बातें जो इसमें है वो देख लो कि अगर हम मानव दुर्व्यापार की बात करेंगे, इसमें यह भी शामिल है मानव का क्रय विक्रय या मानव दुर्व्यापार, मानव दुर्व्यापार है ना, इसमें वेश्यावृत्ति कराना, वेश्यावृत्ति कराना ये कानूनी अपराध है, है ना, दंडनीय अपराध है। इसके अलावा जैसे कि अगर हम देवदासी प्रथा की बात करें, देवदासी प्रथा, ठीक है, देवदासी प्रथा ये शोषण था बेसिकली, देवदासी या फिर जो दास प्रथा थी, ठीक है, देवदासी या दास बना लेना या फिर नौकरों की तरह काम कराना, बंधुआ मजदूर, ये सारी चीज़ें जो है इसमें शामिल होंगी, ठीक है। तो अगर याद याद रखना कि इसका कोई भी उल्लंघन अगर किया जा रहा है तब यहाँ पर नागरिक और गैर नागरिक दोनों को दोनों के लिए होगा और किसी व्यक्ति को केवल राज्य के खिलाफ बल्कि व्यक्ति के खिलाफ भी यहाँ पर सुरक्षा जो है वह प्राप्त है। राज्य तो ऐसा करे तो अलग बात है, लेकिन अगर कोई व्यक्ति कर रहा है ना तो व्यक्ति भी नहीं कर सकता और राज्य भी नहीं कर सकता। अगर राज्य सरकार मान लीजिए कि कोई निर्माण कार्य करा रहे, जैसे 1982 का एशियन गेम्स, उसमें जो कंस्ट्रक्शन का एक हज़ार से ज़्यादा मजदूरों को सरकार ने कहा था, न्यायपालिका ने कहा था कि जो कम मजदूरी दी गई, जो बकाया उनको दिया जाए, उसी के हिसाब से पे करो, ठीक है। ये बात जो है वहाँ पर की गई है। क्लियर है? तो 23 हो गया, 24 हो गया। अच्छा, 24 कहता है कि फैक्ट्री, खान या जो भी संकटमय गतिविधियां 14 वर्ष से कम उम्र के बच्चों को वहां पर जो काम है वह नहीं कराना, कराया जाना चाहिए। और 2016 में बाल श्रम संशोधन अधिनियम भी आया। अब हम आते हैं धर्म की स्वतंत्रता के अधिकार की बात करते हैं। धर्म की स्वतंत्रता की बात हमने आर्टिकल 25 से 28 तक की है, ठीक है, 25 से 28 तक की है। और यहाँ पर देखो इसमें चार पॉइंट्स इसमें शामिल है। अंतःकरण और धर्म को अबाध रूप से मानने की स्वतंत्रता, आचरण और प्रचार प्रसार की स्वतंत्रता। दूसरा है धार्मिक कार्यों के प्रबंधन की स्वतंत्रता, है ना, 26 प्रबंधन। धार्मिक कार्यों की अभिवृद्धि के लिए कर के संदाय से स्वतंत्रता, मतलब आपको उसके लिए जो टैक्स है वह पे नहीं करना है, 27। 28 कहता है धार्मिक शिक्षा में उपस्थित होने का अधिकार, ठीक है, तो यहाँ पर 28 ये कह रहा है, तो 25, 26, 27, 28, 25 से शुरू करते हैं, जो कि कहता है कि धर्म को अबाध रूप से मानने, उसके अनुसार आचरण करने और प्रचार करने की स्वतंत्रता है। याद रखना कि आप केवल इंफॉर्मेशन को स्प्रेड कर सकते हैं, आप केवल प्रचार में ये बता सकते हैं कि ये धर्म अच्छा है। जबरन श्रम जो है, जबरन धर्म परिवर्तन जो है वो अपराध माना जाएगा, है ना। जबरन धर्म परिवर्तन सुप्रीम कोर्ट ने कहा राष्ट्रीय सुरक्षा के लिए खतरा है। सो भारतीय संविधान अनुच्छेद 25 कह रहा है कि सभी व्यक्तियों को अंतःकरण की स्वतंत्रता, धर्म को अबाध रूप से मानने, आचरण प्रचार प्रसार करने की स्वतंत्रता है, आग-, नागरिक और अ, अ, गैर नागरिक दोनों के लिए। अच्छा, खुद सोचो कि कोई व्यक्ति मान लो क्रिश्चियन है या कोई और धर्म से बिलोंग करता है, वो इंडिया में घूमने आया, तो क्या उसका धर्म, धर्म परिवर्तन करा दोगे? तो उसको भी तो ये स्वतंत्रता होनी चाहिए, जैसे कि प्राण और दैहिक स्वतंत्रता होनी चाहिए, वैसे ये स्वतंत्रता भी तो चाहिए कि वो अपना धर्म अगर लेकर आए उसी धर्म के साथ वापस चला जाए, है ना, ना कि जबरदस्ती कन्वर्ट करा दो कि नहीं ये धर्म लो। तो आर्टिकल 25 केवल धार्मिक विश्वास को ही नहीं बल्कि आचरण को भी समा-, समाहित करता है। ऐसा अगर आपकी कोई पूजा पद्धति है, आप प्रार्थना कर रहे हो, आप नमाज पढ़ रहे हो, आप, आप गुरुद्वारे जा रहे हैं, आप जो करना चाहते हैं आपको उसके अनुसार आचरण कर सकते हैं। आप तिलक लगाइए, धागा पहनिए, तो टोपी पहनिए, तो जो भी आपका मन है, है ना। जैसे कि आप देखोगे कि केश कंघी और भी कई कई ऐसी चीजें हैं, जैसे सिखों में पगड़ी पहनना। अब जो, अ, ट्रैफिक पुलिस वाला है वो नहीं रोक सकता कि आपने हेलमेट क्यों नहीं वेयर किया, वो नहीं पहन सकता, पगड़ी पहना हुआ है। तो यहाँ पर क्या है कि राज्य उसकी अनुमति दे रहा है, चूंकि सेकुलर स्टेट है, सेकुलरिज्म को अपनाया। 25 से 28 तक हमने राइट टू रिलीजन ऑफ, अ, जो फ्रीडम की बात है वह हम कर रहे हैं, और अगर हमने धार्मिक स्वतंत्रता दी है तो फिर आप इसको प्रतिबंधित नहीं कर सकते, ठीक है। सो सीमाएं हैं सार्वजनिक व्यवस्था, नैतिकता और स्वास्थ्य, ध्यान रखना। सार्वजनिक व्यवस्था, नैतिकता और जो स्वास्थ्य है ये यहाँ पर क्या है, इसके लिए प्रतिबंध है।
क्लियर है इतना? चलिए नेक्स्ट हम देखेंगे धार्मिक कार्यों के प्रबंधन की स्वतंत्रता, आर्टिकल 26। अनुच्छेद 26 कह रहा है कि आप धार्मिक कार्यों का प्रबंधन कर सकते हैं। आपने केशवानंद मामला सुना क्या? अभी तो बताया मैंने, है ना। तो केशवानंद भारतीवाद क्या था? इंपॉर्टेंट केस था क्योंकि बहुत सारी व्याख्याएं इस संबंध में की। केशवानंद की अगर हम बात करें, आप देखेंगे कि एक मठ से मठाधीश थे और इन्होंने क्या किया था कि केरल सरकार ने उस मठ की जो भूमि है वह अधिग्रहण कर ली थी। तब ऐसे में इन्होंने सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर की और ये कहा कि अगर आप धार्मिक कार्यों के प्रबंधन का अधिकार दे रहे हैं तो इस भूमि को कैसे ले सकते हैं, है ना। तो यहाँ पर क्या है कि धार्मिक संप्रदाय या उसके अनुभाग को धार्मिक या मूर्त रूप से संस्थानों की स्थापना रखरखाव का अधिकार हो और प्रबंधन का अधिकार होगा। और अगर प्रबंधन का अधिकार होगा, सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि केरल, जो केरला हाई कोर्ट या फिर जो वहाँ की जो सरकार ने जो डिसीजन लिया वो गलत है। वो गलत इसलिए है क्योंकि फंडामेंटल राइट आपने ऑलरेडी दिया हुआ है कि धार्मिक कार्यों का प्रबंधन कर सकता है, प्रबंधन में भूमि उसका एक हिस्सा है। ठीक है, आया समझ में? तो यहाँ पर देखो कि बेसिकली कि जो भी अस्थायी और स्थायी और अस्थायी जो संपत्ति है वह रखने का अधिकार होगा। ठीक है, इसकी बात जो है वह यहाँ पर की गई है। अब नेक्स्ट है 26 हो गया, 27 कर से संबंधित है। याद रखना कर और शुल्क में अंतर है। आप जाते कहीं कहीं पर्ची कटा लेते हैं क्या? कहीं कहीं शुल्क, कोई शुल्क आप दे देते हैं क्या कहीं? अगर आप कभी, जैसे कि आप क्या वैष्णो देवी गए हुए हैं या कहीं और, कहीं और ऐसी जगह याद करो जहाँ पे आपने पर्ची कटाई हो, कोई शुल्क दिया हो, टैक्स नहीं, गवर्नमेंट टैक्स नहीं ले रहा, कुछ शुल्क आपसे लग सकता है, कोई चंदा, कुछ भी, मतलब चंदा नहीं आएगा, शुल्क शब्द ज़्यादा सही है। 26 क्या कह रहा है कि धर्म की अभिवृद्धि के लिए ऐसा नहीं कि आप सरकार को जितना टैक्स दोगे उतना प्रोपेगेट कर लोगे, उतना प्रचार प्रसार कर लोगे, नहीं भैया, इसमें जो है वह टैक्स नहीं दिया जा रहा। तो यहाँ पर याद रखना कि टैक्स शब्द जो है 27 में मनाही, बट शुल्क लिया जा सकता है। सो किसी व्यक्ति को किसी विशेष धर्म, धार्मिक संप्रदाय की अभिवृद्धि, उसके रखरखाव की व्यवस्था के लिए कर देने के लिए बाध्य नहीं किया जाएगा, है ना। याद रखना इस बात को कि कर देने के लिए जो बाध्य है वह नहीं किया जाएगा। सो वह अपने धार्मिक उत्थान कर सकता है, उसके रख रखाव के लिए जो व्यय और सारी चीज़ें वो करे, लेकिन यहाँ पर कर देने के लिए उसको बिल्कुल भी बाध्य नहीं किया जा सकता। तो ये व्यवस्था केवल कर उगाही पर लोग रोक लगाती है, ना कि शुल्क पर। ये व्यवस्था, इस लाइन को लिख ही लो क्योंकि इसी तरह की पॉइंट्स, ये व्यवस्था कर उगाही पर रोक लगाती है, कर उगाही पर रोक लगाती है, ना कि शुल्क पर। कर उगाही पर रोक लगाती है, ना कि शुल्क पर। ठीक है, क्लियर है? क्लियर है इतना? अब देखो नेक्स्ट है धार्मिक शिक्षा में उपस्थित होने का अधिकार, आर्टिकल 28। राज्य निधियों से पूर्णतः पोषित या किसी शैक्षणिक संस्थान में कोई धार्मिक शिक्षा नहीं दी जाएगी। सरकारी स्कूल आपने देखे हैं क्या? सरकारी स्कूल में चलो राष्ट्रगान हो रहा है, राष्ट्रगीत करा लो, कोई पूजा पद्धति नहीं अपनाई जाएगी, ना तो वहां पे ऐसा कुछ है कि किसी एक पर्टिकुलर जो धर्म है उसको बढ़ावा दिया जाए। तो यहाँ पर ये व्यवस्था इन संस्थानों में लागू नहीं होगी। लेकिन याद रखना कि अगर जिनका जो प्रशासन है वह कोई धर्म के द्वारा या फिर कोई ऐसा ट्रस्ट कर रहा है, अब जैसे कि मदरसे की हम बात करें, वहां पे शिक्षा दी जा रही है, लेकिन अगर राज्य के द्वारा पोषित है, राज्य निधियों के द्वारा पूर्णतः या अंशतः किसी भी तरीके से पोषित है, तब उसमें जो आ, हम देखेंगे कि धर्म की शिक्षा नहीं दी जाएगी। ठीक है, धर्म की शिक्षा नहीं दी जाएगी। तो यहाँ पर ऐसे संस्थान पूरी तरह से रखरखाव राज्य करे, प्रशासन राज्य करे, स्थापना राज्य करे, राज्य के द्वारा मान्यता हो या राज्य के द्वारा व्यवस्था जो है वह कुछ भी उसकी व्यवस्था की जाए, उसमें बेसिकली धार्मिक शिक्षा नहीं दी जाएगी। ठीक है, उसमें धार्मिक शिक्षा नहीं दी जाएगी। तो ये आपके धर्म की स्वतंत्रता थी। आर्टिकल 25, धर्म को मानो, प्रबंधन करो, कर से छूट है, शुल्क से नहीं है, धार्मिक शिक्षा में उपस्थित होने का अधिकार। और अब आ जाओ अगले अधिकार पे, आर्टिकल 29, 30, संस्कृति और शिक्षा संबंधी अधिकार। 29 और 30 संस्कृति और शिक्षा संबंधी अधिकार। देखो तो आर्टिकल 29 की हम बात करेंगे, ये अल्पसंख्यकों के हितों की संरक्षा की बात करता है। अल्पसंख्यक या माइनॉरिटी, अल्पसंख्यक मतलब जो संख्या में कम है, माइनॉरिटी है ना, इससे समझ लो। लेकिन यहाँ पर धर्म या संस्कृति के आधार पर भी अल्पसंख्यक बनाया जा सकता है, बताया जा सकता है। सो भारत के किसी भी भाग में रहने वाले नागरिकों के किसी भी अनुभाग को अपनी बोली, भाषा, लिपि और संस्कृति को सुरक्षित रखने का अधिकार है। बोली, भाषा, लिपि, ठीक है, संस्कृति। आर्टिकल 29 कहता है कि धार्मिक अल्पसंख्यकों व भाषाई अल्पसंख्यकों को सुरक्षा प्रदान करता है। धर्म और भाषा, धार्मिक और भाषाई आधार पर अल्पसंख्यकों को जो सुरक्षा है वह ये प्रदान कर रहा है। ठीक है, ध्यान रखना है इस बात को। तो इसमें ये व्यवस्था की गई है कि बेसिकली समूह के अधिकारों की जो रक्षा है वह होगी। क्या व्यवस्था की गई है? समूह के अधिकारों की रक्षा। और अब इसी से कंपैरिजन कर लो अमेरिका का, तो अमेरिका में व्यक्ति के अधिकारों की बात की जाती है, समूह के अधिकारों की बात नहीं की जाती। इंडिया में समूह के अधिकारों की भी बात की जाती है, जैसे कि 29 में की गई है। तो समूह के अधिकारों की रक्षा का जो प्रावधान है वह इसमें किया गया है। ठीक है, क्लियर है?
चलो नेक्स्ट है शिक्षा संस्थानों की स्थापना और प्रशासन, अल्पसंख्यक वर्गों का अधिकार, अनुच्छेद 30 ये कहता है कि अपनी रुचि की शिक्षा संस्थानों की स्थापना प्रशासन का अधिकार होगा। राज्य के द्वारा अल्पसंख्यक वर्ग की शिक्षा संस्था में किसी भी संपत्ति के अनिवार्य अधिग्रहण के लिए क्षतिपूर्ति राशि से उनके लिए प्रतिबंधित या निरस्त नहीं होंगे। ठीक है, तो यहाँ पर ये उपबंध 44वें संविधान संशोधन के द्वारा जोड़ा गया था। साथ ही अच्छा यहाँ पे देखो मैं ना एक स्टार लगा देती हूँ, तीन लगा देती हूँ, चलो एक नहीं तीन लगा देती हूँ। इस लाइन को पढ़ो, राज्य आर्थिक सहायता में अल्पसंख्यक द्वारा प्रबंधित किसी भी शैक्षणिक संस्थान के साथ भेदभाव नहीं करेगा। क्या जो राज्य है वह किसी को अगर कोई कोई अमाउंट दे रहा है, कोई सहायता निधि दे रहा है, तो क्या उसमें पक्षपात कर सकता है कि ये इस धर्म के द्वारा है इसलिए हम इसको ज़्यादा पैसा दे देते हैं या हम इसको ज़्यादा निधि दे देते हैं? ऐसा नहीं है, है ना। क्यों नहीं है? तो यहाँ पर आप दे सकते हैं बट स्टेट प्रेफरेंशियल बेसिस पर नहीं दे सकता, प्राथमिकता जो है वह किसी धर्म को नहीं दे सकता। क्लियर? अब आ गया सब अधिकारों को लागू कराने का अधिकार। सब अधिकारों को लागू कराने का जो अधिकार है ये आ गया। ठीक है, इस अधिकार में कहा जाता है ये आर्टिकल 32 और आर्टिकल 32 को, ठीक है, अनुच्छेद 32, इसे संवैधानिक उपचारों का अधिकार, राइट टू कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज कहा जाता है। राइट टू कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज, इसमें आपके पास ये अधिकार है और यही वह अधिकार है जिसे डॉक्टर अंबेडकर के द्वारा संविधान की आत्मा व हृदय कहा गया, संविधान की आत्मा व हृदय कहा गया, डॉक्टर अंबेडकर। ठीक है, आर्टिकल 32 को संविधान का सबसे महत्वपूर्ण अनुच्छेद माना जाता है क्योंकि यह प्रावधान करता है कि मौलिक अधिकारों के संरक्षण का अधिकार स्वयं में एक मौलिक अधिकार है। मौलिक अधिकारों का संरक्षण करना भी एक मौलिक अधिकार है, आर्टिकल 32। ठीक है, मौलिक अधिकारों के प्रवर्तन के लिए उपायों का अधिकार देता है और इसके अंतर्गत आप आर्टिकल 32 के अंतर्गत सुप्रीम कोर्ट में जो है वह रिट दायर कर सकते हैं। क्वेश्चन देखो, सर्वोच्च न्यायालय ने व्यवस्था दी कि अनुच्छेद 32 में संविधान की मूल विशेषताएं हैं और इसे संविधान संशोधन के द्वारा बदला नहीं जा सकता। आर्टिकल 32 को क्या संविधान संशोधन के द्वारा बदल दिया जाए? अगर बदल दिया गया तो खुद सोचो कि संविधानों को लागू या प्रवर्तन, प्रवर्तन शब्द लागू के लिए आता है, प्रवर्तन या लागू कैसे कराएंगे? आपके पास कोई ऐसा कुछ टूल ही नहीं होगा, आप कैसे उसको इन्फोर्समेंट कराओगे, कैसे जाके आप, जब आपातकाल होता है तो ऐसा नहीं है कि आपके घर से स्वतंत्रता का अधिकार, समानता का अधिकार छीनने कोई आता है, बस आर्टिकल 32 उस वक्त लागू नहीं होता। आप कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज जो है इसको इम्प्लीमेंट नहीं करा सकते। उस आपातकाल के दौरान जो कुछ हुआ है उसके लिए आप सुप्रीम कोर्ट नहीं जा सकते कि कर्फ्यू लगा था, हम घर में बंद हो गए 8 दिन के लिए, हमें केवल 2 घंटे जो कोविड में ऐसा हुआ था ना कि सुबह शाम बस दूध, सब्जी और इस तरह की जो आपकी इंडिया में दैनिक आवश्यकताएं होती हैं उसकी व्यवस्था के लिए 2 घंटे के लिए जो है वह लॉकडाउन ओपन हो जाता था। तो यहाँ पर क्या था कि बेसिकली आप उस दौरान ये नहीं कह सकते कि मेरे अधिकारों का हनन हुआ, अरे भाई वो व्यवस्था के लिए जरूरी था। तो आर्टिकल 32 एक मूल विशेषता है और इसे संविधान संशोधन के द्वारा बदला नहीं जा सकता, और इसमें ये दोनों ही जो बातें हैं वह सही हैं। ठीक है, इस बात को याद रखना कि डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने भी कहा कि संविधान का बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण अनुच्छेद है, क्योंकि एक तर्कहीन, अर्थहीन और शक्तिहीन हो जाते फंडामेंटल राइट अगर आर्टिकल 32 नहीं होता। तो आर्टिकल 32 क्या है? एक हम ये कहते हैं fundamental rights को लागू कराने की मशीनरी है, प्रशासनिक कोई मशीनरी तो होनी चाहिए ना। तो यहाँ पर ये क्या है, एक प्रशासनिक मशीनरी के रूप में देखा जाता। अगर fundamental rights केवल दिए गए होते, लागू कराने के लिए कोई व्यवस्था नहीं दी गई होती, तब क्या होता, वो तर्कहीन होते। ठीक है, तो मूल अधिकारों का संरक्षण, मूल अधिकारों का संरक्षण स्वयं में मौलिक अधिकार है, ध्यान रखना। मूल अधिकारों के संरक्षण का अधिकार स्वयं में एक मौलिक अधिकार है और ये आर्टिकल 32 में इस बात को कहा गया है। क्लियर है इतना? अच्छा देखो बच्चों, आप ना आर्टिकल 32 के अंतर्गत, आर्टिकल 32 के अंतर्गत आप सुप्रीम कोर्ट में, आर्टिकल 32 के अंतर्गत आप सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर कर सकते हैं, रिट दायर कर सकते हैं। और अगर हम आर्टिकल 226 की बात करें, 226 के अंतर्गत आप हाई कोर्ट में, जो उच्च न्यायालय है ना, हाई कोर्ट में इस तरह की जो रिट है वह दायर कर सकते हैं और अपने जो fundamental rights है इनको लागू करा सकते हैं। प्रश्न देखो जरा।
अनुच्छेद 32 में कौन से प्रावधान शामिल नहीं है? मौलिक अधिकार को प्रवर्तित करने के लिए समुचित कार्यवाही के द्वारा सर्वोच्च न्यायालय में समावेदन करने का अधिकार प्रत्याभूत है। सर्वोच्च न्यायालय को किसी भी मौलिक अधिकार के संबंध में निर्देश या रिट जारी करने का अधिकार है। राष्ट्रपति को यह शक्ति है कि वह किसी भी अन्य न्यायालय को सभी प्रकार के निर्देश आदेश जारी करने की शक्ति प्रदान करे या सभी सत्य है। क्या इसका सही होगा आंसर? ठीक है, एक क्वेश्चन, एक और प्रश्न देखो, आर्टिकल 33, 34 और 35 के बारे में। आर्टिकल 33 कहता है कि संसद को यह अधिकार है कि वह सशस्त्र बलों, अर्धसैनिक बलों, पुलिस बलों, खुफिया एजेंसी और अन्य के मौलिक अधिकारों को युक्तियुक्त प्रतिबंधित कर सके। आर्टिकल 33 क्या कह रहा है कि अच्छा ये बताओ, पुलिस ये कहे कि नहीं उसके पास भी जो है वह संघ बनाने का अधिकार, कहीं पुलिस यूनियन सुना है क्या? संघ बनाने का अधिकार है, ऐसा कुछ है क्या? तो सार्वजनिक व्यवस्था कैसे चलेगी अगर पुलिस ही हड़ताल पर बैठ गई, सभा करने लगी, सम्मेलन करने लगी, इस तरह के, है ना? तो यहाँ पर देखेंगे कि सार्वजनिक व्यवस्था को बनाए रखने के लिए बहुत ज़रूरी हो जाता है। ठीक है, अब जैसे कि एक इसमें आता है कि भाई जो देश की बॉर्डर पर जो सैनिक खड़ा हुआ है, ठीक है, उसे राइट टू वोट है, अगर उसे राइट टू वोट है तो उसे वोटिंग के लिए छुट्टी क्यों नहीं दी जा रही? कोई और तरीका अपना लो, छुट्टी नहीं मिलेगी, ये क्या है? तो क्या राइट टू वोट अगर बाकी नागरिकों के लिए वो बॉर्डर से हट जाए, दुश्मन देश आ जाए, तो राइट टू वोट का करोगे क्या? तो यहाँ पर क्या होता है, कई ऐसी परिस्थितियां आ जाती है कि हमें कुछ लोगों के लिए इस तरह के अधिकारों को सीमित करना होता है, है ना। तो यहाँ पर युक्ति युक्त जो प्रतिबंध है, खुफिया एजेंसी वाला कहे कि मैं तो सारे राज जो है वह बता दूंगा, सारी सुरक्षा संबंधित लूप होल्स बता दूंगा, तो इस पर जो प्रतिबंध है वह लगाया जा सकता है। आर्टिकल 33, ये अधिकार किसके पास है? संसद के पास है। 34 कहता है कि मौलिक अधिकार तब प्रतिबंध लगते हैं जब भारत में कहीं मार्शल मार्शल लॉ लागू होगा। 35 कहता है केवल संसद को कुछ विशेष मौलिक अधिकारों को प्रभावी बनाने के लिए कानून बनाने की शक्ति और यह राज्य विधानमंडल के पास है। ठीक है, अभी मैं इसको कराती हूँ, पहले आप ये देख लो जरा, रिट के प्रकार देख लो। रिट जो है वह आखिर क्या है? ठीक है, तो रिट एक तरह से कानूनी आदेश है, एक लीगल ऑर्डर है। रिट क्या है? अ लीगल ऑर्डर, जो ये आदेश दे सकता है कि कुछ करने या ना करने के लिए कह सकता है। तो सर्वोच्च न्यायालय आर्टिकल 32, 226 के अंतर्गत उच्च न्यायालय जो है वह रिट जारी कर सकता है, दायर कर सकता है, जारी कर सकता है। पांच तरह के लिए रिट, पांच प्रकार की रिट हो सकती है। बंदी प्रत्यक्षीकरण, हैबियस कार्पस, परमादेश, मैंडमस, प्रतिषेध, प्रोहिबिशन, उत्प्रेषण, सर्ट्यूररी, अधिकार प्रक्षा, क्यू वारंटो, अधिकार प्रक्षा, क्यू वारंटो। ठीक है, हिंदी इंग्लिश दोनों में याद रखना। अच्छा, यूपीपीसीएस में एक क्वेश्चन पूछा गया था, आ, मुझे याद नहीं आ रहा कि इनमें से कौन सा था, उसमें इंग्लिश लिखा हुआ था या हिंदी पूछा गया था, उससे इंग्लिश पूछ लिया गया था।
तो बंदी प्रत्यक्षीकरण हैबियस कार्पस, इसका मतलब होगा कि जिसको गिरफ्तार किया उसको सामने लेके आओ। जब रॉलेट एक्ट जो है वो 1919 लागू किया गया था तब इसी को हटा दिया गया था कि जिसको गिरा, अगर भगत सिंह लोगों की हम बात करें, उन्हें जो फांसी हुई थी है ना, तो लोगों ने कहा था कि, कि गिरफ्तार किया है दिखाओ, तो सरकार कुछ बता नहीं रही थी, ब्रिटेन गवर्नमेंट की बात करें कुछ बता ही नहीं रही थी पुलिस। तो यहाँ पर क्या था कि उसको प्रत्यक्षीकरण वाला जो मामला था वहां पर नहीं लागू था, है ना। सो परमादेश, हम आदेश देते हैं अगर कुछ करने के लिए किसी का मौलिक अधिकार का हनन हो रहा है क्योंकि कोई अधिकारी काम नहीं कर रहा, तो यहाँ पर इस बात को श्योर किया जा सकता है, यहाँ पर आदेश इसको दिया जा सकता है कि आप जाओ ये काम करो। परमादेश का मतलब होता है हम आदेश देते हैं, आप ये काम करो, ठीक है। प्रोहिबिशन प्रतिषेध, जब कोई अपने अधिकार सीमा से ज्यादा आगे जाकर काम करता है, ठीक है, उस पर एक तरह से प्रतिबंध लगाने का काम। उत्प्रेषण, सर्टियोरेरी और अधिकार प्रक्षा, ठीक है, ये पांच हो गए रिट। एक एक करके पढ़ते हैं। सबसे पहले अधिकार प्रक्षा। अधिकार प्रक्षा का मतलब हुआ, इस कड़ी में एक रिट है जिसे आप क्या प्राधिकार, आपका जो है वह क्या प्राधिकार है, क्या अवैधानिक रूप से अगर कोई सार्वजनिक पद पर कोई व्यक्ति बैठा है, आप किस अधिकार से उस पद पर बैठे हुए हैं, वो जो पब्लिक ऑफिस है आप कैसे होल्ड किए हुए, उससे ये प्रश्न किया जाता है कि आप आखिर किस अधिकार से, तो ये क्यू वारंटो है। साधारण अवस्था में संवैधानिक उपचारों को निलंबित नहीं किया जाता। संसद इसको लागू करने के लिए उचित अधिनियम बनाएगा और आपातकाल स्थिति में अध्यादेश या फिर अधिनियम के द्वारा भारत या किसकी किसी प्रदेश में आवश्यकता अनुसार कुछ या सभी मौलिक अधिकारों को निलंबित किया जा सकता है ना। ये पॉइंट भी याद रखना, ये अलग से पॉइंट है, ये अलग से मैं इसको हाईलाइट कर देती हूँ कि यहाँ पर ये साधारण अवस्था में तो लिखा है कि इसको निलंबित नहीं किया जाएगा, लेकिन संसद बेसिकली इसको क्या लागू करने के लिए उचित अधिनियम बनाएगा, इन सारी व्यवस्थाएं करेगा, ठीक है। तो एक पॉइंट ये हो गया। अधिकार प्रक्षा की हमने बात कर ली, अब हम बात करते हैं परमादेश की। परमादेश क्या कहता है? परमादेश कहता है, तो परमादेश अंग्रेजी कॉमन लॉ में एक प्रमुख लेख है जिसका अर्थ है साधारण कानूनी उपाय आप पर्याप्त होने पर संप्रभु इकाई के द्वारा जारी किया गया असाधारण रिट या असाधारण आदेश। इसका मतलब है हम आज्ञा देते हैं, अर्थात किसी व्यक्ति या निकाय जो कि सार्वजनिक या अर्ध सार्वजनिक है, ध्यान रखना निजी को नहीं, सार्वजनिक या अर्ध सार्वजनिक है, ठीक है, उसको ये आदेश दिया जा रहा है कि कर्तव्य पालन करे, क्योंकि ऐस कर्तव्य पालन करने ना करने से किसी के फंडामेंटल राइट का हनन हो रहा है, मौलिक अधिकारों का अगर हनन हो रहा है आप रिट दायर कर सकते हैं। चूंकि एक व्यक्ति के द्वारा या फिर किसी सार्वजनिक पदाधिकारी के द्वारा किसी पर्टिकुलर काम को नहीं किया गया, उससे आपका जो जीवन या कुछ भी संकट में है, कोई अधिकार आपका संकट में है, तब ऐसे में क्या है कि आप रिट दायर कर सकते हैं। सुप्रीम कोर्ट यहाँ पर सीधा जो है डिसीजन लेगा, सीधा जो है वह क्या करेगा, एक मैंडमस जो परमादेश है उसको जारी कर देगा, ठीक है, और उसे काम करने के लिए कह देगा उस व्यक्ति या निकाय को। परमादेश हो गया। बंदी प्रत्यक्षीकरण आप समझ गए, जिस बंदे को न्यायाधीश के सामने उपस्थित जिसे पकड़ा गया है उसे न्यायाधीश के सामने उपस्थित रखे, करे और अगर कारणों से असंतुष्ट असंतुष्ट है तो उसे छोड़ने के लिए कहा जा सकता है। प्रोहिबिशन, प्रतिषेध, न्यायिक और अर्ध न्यायिक संस्था के विरुद्ध जारी हो सकता है। न्यायालय क्या करता है? न्यायिक या अर्ध न्यायिक संस्था को अधिकार क्षेत्र से बाहर निकलकर कार्य करने से रोकती है। प्रतिषेध या प्रोहिबिटेड मतलब किसी तरह का प्रतिबंध लगा देना। तो जब अपने अधिकार क्षेत्र से बाहर जाकर जो उसके बियॉन्ड ज्यूरिसडिक्शन एरिया होता है कि मान लो मेरे ज्यूरिसडिक्शन में एरिया में ये नहीं है, मैं वो काम कर रही हूँ, उस करने से रोक दिया जाए, है ना। सो प्रतिषेध का मुख्य उद्देश्य होता है किसी अधीनस्थ न्यायालय को अपनी अधिकारिता या अतिक्रमण करने से रोकना कि वो उसके अधिकार क्षेत्र में नहीं था, वो उसका जो डिसीजन है वह दे रहे हैं, तो यहाँ पर ये रोक देना। विधायिका कार्यपालिका किसी निजी व्यक्ति या निजी संस्था के खिलाफ प्रयोग नहीं होता। देखो इंपॉर्टेंट है, किसके खिलाफ प्रयोग नहीं होता, तो किसी निजी के खिलाफ ये जो प्रयोग है वह नहीं होगा। प्रतिषेध वाली जो बात है ये केवल न्यायिक संस्था या अर्ध न्यायिक संस्थाओं के खिलाफ होगा। विधायिका, कार्यपालिका, निजी व्यक्ति या निजी संस्था के लिए इसका जो प्रयोग है वह नहीं होगा। ठीक है, अब हम बात करेंगे सर्टियोरेरी के उत्प्रेषण के। यह रिट किसी वरिष्ठ न्यायालय के द्वारा अधीनस्थ न्यायालय को या न्यायिक निकाय जो आपसी अधि, अपनी अधिकारिता का उल्लंघन करे रोकने के उद्देश्य से जारी की जा रही है। और प्रतिषेध, अगर हम प्रतिषेध की बात करें और उत्प्रेषण की बात करें, इसमें एक अंतर है कि प्रतिषेध उस समय जारी की जाएगी जब कोई कार्रवाई चल रही हो और इसका मूल उद्देश्य कार्रवाई को रोकना है, लेकिन उत्प्रेषण रिट कार्रवाई समाप्त होने के बाद निर्णय समाप्ति के उद्देश्य से जो है वह की जाती है, है ना। तो उत्प्रेषण से क्या हो सकता है, किसी एक कार्य को अपने पास बुला लेने का जो अधिकार है वह किसी भी उच्च न्यायालय को होगा। तो ये पांच तरह की रिटों की हमने बात की। रिट के हम कुछ प्रावधान देख लेते हैं, ठीक है, कि आर्टिकल 32 और 226 की बात हो गई। हम जानते हैं कि विशेष अधिकार कुछ ऐसे होते हैं न्याय न्याय न्यायपालिका के पास, सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट के पास, कि वह मूल अधिकारों को लागू करने के लिए इनको जारी कर सकती है। पर इन दोनों में देखो कुछ अंतर होता है। हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के पास जो अधिकारिता है उसमें कुछ अंतर है और इनके अंतर से जो प्रश्न है वह पूछा गया है। ठीक है, यहाँ पे मैं लिख देती हूँ, स्टार लगा देती हूँ, इनके अंतर से जो प्रश्न है बच्चों वह आया हुआ है। देखो क्वेश्चन, उच्चतम न्यायालय की रिट अधिकारिता का प्रभाव संपूर्ण भारत पे है, लेकिन उच्च न्यायालय का अधिकार कहाँ तक होगा? उच्च न्यायालय की जो अधिकारिता है, उच्च न्यायालय के निर्णय का जो प्रभाव है वह केवल उस संबंधित राज्य की सीमा तक ही होगा। उच्चतम न्यायालय केवल मौलिक अधिकारों के हनन की स्थिति में रिट जारी करती है। अब देखो यहाँ पर केवल शब्द आ गया, केवल उच्चतम न्यायालय के पास जो शक्ति है ना, केवल फंडामेंटल राइट को लेकर है। लेकिन जब हम उच्च न्यायालय की बात करेंगे तो याद रखना कि ये इसके पास कुछ अन्य विषय भी हैं। तो मूल शक्ति तो डेफिनेटली उच्चतम न्यायालय के पास से ज़्यादा है, पर अगर हम इसका विस्तार देखें कि केवल फंडामेंटल राइट को लेकर जो रिट है वह उच्चतम न्यायालय के पास होगा, पर उच्च न्यायालय के पास ये भी पावर होता है कि fundamental rights के अलावा और जो विषय है उस पर भी इस तरह की रिट जारी जारी कर सके। तो यहाँ पर क्या होगा कि एक जो विस्तार है ना, विस्तार जो है वो ज़्यादा किसके पास है, उच्च न्यायालय के पास है इस शक्ति का। उच्चतम न्यायालय उच्च न्यायालय के विरुद्ध प्रतिषेध और उत्प्रेषण जारी कर सकता है, परंतु उच्च न्यायालय उच्चतम न्यायालय के विरुद्ध ऐसा नहीं कर सकता। अब उच्चतम न्यायालय उच्च न्यायालय, क्योंकि इसका मतलब ही प्रतिषेध और उत्प्रेषण, इसका मतलब ही क्या होगा कि जो ऊपर वाला न्यायालय है वो बाकी न्यायालयों के लिए कर रहा है, है ना। तो अब सुप्रीम कोर्ट चूंकि अपेक्स कोर्ट है, भारत का शीर्ष कोर्ट है, हमने देखा कि न्यायपालिका की संरचना भारत देश में कैसी है, एकीकृत है, और सबसे टॉप पर सुप्रीम कोर्ट है, फिर राज्यों के हाई कोर्ट है, फिर बाकी और जिला अधीन सबऑर्डिनेट कोर्ट है। तो यहाँ पर अगर अपेक्स कोर्ट उच्चतम न्यायालय है तो उच्चतम न्यायालय उत्प्रेषण और प्रतिषेध जो रिट है वह जारी कर सकता है, प्रोहिबिशन है सर्ट्यूररी, पर ये उल्टा नहीं हो सकता कि हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट के लिए कर दे। उच्चतम न्यायालय अनुच्छेद 32 के तहत दाखिल किए गए रिट की सुनवाई से इनकार नहीं कर सकती। अनुच्छेद 226 के तहत उच्च न्यायालय स्वीकार करे, संवैधानिक रूप से अनिवार्य नहीं है। Clear? Doctor Ambedkar consider right to constitutional remedy heart and soul of constitution. Clear हो गया रिट, रिट संबंधी जो प्रावधान है वो क्लियर हो गए। चलिए प्रश्न देखो जरा, असत्य आपको बताना है, ये क्वेश्चन आप सभी के लिए है, पढ़िए क्वेश्चन को। संपत्ति का अधिकार देखो, अगर हम ये देखें कि संपत्ति के अधिकार की वर्तमान स्थिति क्या है, यूपीएससी इस प्रश्न को पूछ चुका है 2021 में, क्या इसकी स्थिति है, ठीक है। आर्टिकल 31 में पहले जो है यह मूल अधिकारों में शामिल था, लेकिन आपको पता है कि राइट टू प्रॉपर्टी बेसिकली जो एक बैरियर बन रही थी कि समाज में अगर समानता की बात करनी है, इक्वालिटी की बात करनी है, या फिर जो संसाधन है उसका वितरण करना है, स्पेशली जब भूमि की बात आती है तो जमींदार हो सकता है एक जमींदार के पास 100 गांव हो, बाकी कोई जिसके साथ उसके पास एक टुकड़ा भी नहीं है भूमि का, दूसरे क्या काश्तकारी कर रहा है, मजदूर बना हुआ है। तो यहाँ पर क्या था कि जब हम राइट टू प्रॉपर्टी की बात करते हैं, ठीक है, तो राइट टू प्रॉपर्टी को लेकर न्यायपालिका और सरकार के बीच में एक खासी बहस रही, न्यायपालिका और सरकार के बीच में। अब सरकार का ये मानना था कि जो आ, हम कह सकते हैं कि समाज का कल्याण, जो सोसाइटल वेलफेयर है, वो जस्टिस ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। तो यहाँ पर कहा कि भाई सामाजिक कल्याण के लिए ज़रूरी है, सामाजिक कल्याण के लिए, और सामाजिक कल्याण व्यक्तिगत हित से ऊपर है। न्यायपालिका कहती है नहीं, फंडामेंटल राइट में कटौती नहीं करोगे, फंडामेंटल राइट में कटौती नहीं होगी। हालांकि मौलिक अधिकारों को संशोधन संविधान संशोधन के द्वारा बदला जा सकता है, सामान्य विधि के अंतर्गत नहीं, है ना। मौलिक अधिकारों को संविधान संशोधन के द्वारा बदला जा सकता है। तो यहाँ पर हम देखेंगे कि संपत्ति के अधिकार को पहले बुनियादी ढांचे के बाहर किया गया, बुनियादी ढांचे के बाहर किया, उसके बाद चवालीसवां संविधान संशोधन द्वारा इसे फंडामेंटल राइट से बाहर कर दिया और एक विधिक अधिकार बना दिया। संपत्ति के अधिकार, ठीक है, एक लीगल राइट है, एक लीगल राइट है जो कि किसी भी व्यक्ति को उपलब्ध कानूनी अधिकार है, किसी भी व्यक्ति को उपलब्ध एक कानूनी अधिकार है जिसका वर्णन जो है वह आर्टिकल 300 ए में किया गया है। 1978 में चवालीसवां संविधान संशोधन हुआ था जिसके द्वारा इसको हटाया गया था। प्रश्न देखो, एक लीगल राइट है अवेलेबल टू एनी पर्सन, बस संपत्ति का अधिकार मूल अधिकार में, मतलब मूल संविधान में शामिल था। चवालीसवां संविधान संशोधन 1988 के द्वारा इसको हटाया गया। ध्यान रखना मैंने यहाँ पे ईयर लिखा हुआ है एक, ठीक है। और भाग 12 की बात करें 300 ए में इसको कानूनी अधिकार बनाया गया। इस क्वेश्चन का आंसर आप देंगे। एक और प्रश्न देखो, सर्वोच्च न्यायालय ने, असत्य को आपको चुनना है, सर्वोच्च न्यायालय ने भोजन के अधिकार को शामिल करने के लिए जीवन के अधिकार के अर्थ के रूप में विस्तार किया। भोजन का अधिकार, आपको पता है उड़ीसा और राजस्थान में एक समय था कि जब बहुत ज़्यादा ऐसे सूखे के कारण भुखमरी और परेशानी ऐसी कंगाली हो गई, और जब देखा कि सरकारी गोदाम तो भरे हुए हैं, सरकारी गोदाम जो है वह भरे हुए हैं, अनाजों से चूहे खा रहे हैं, अनाज सड़ रहा है। प्रूफ के द्वारा एक संगठन ने, संगठन का नाम नहीं याद आ रहा, आप बताइएगा कमेंट करके, शायद क्ला, बाकी क्लासेस में चर्चा हुई है।
तो सुप्रीम कोर्ट पे एक पिटिशन दायर की कि चूंकि राइट टू फूड जो है वह हमारी राइट टू लाइफ के लिए बहुत ज़रूरी है, राइट टू लाइफ के लिए बहुत ज़रूरी है, इसलिए सरकार इसको दे। और ये भी नहीं कह सकती कि अनाज नहीं है, हम देख कर आए हैं, है अनाज। यहाँ पर आप चाहे मिड डे मील की बात करें या फिर आप आ, मुफ्त राशन की बात करें, गरीबों को दो या तीन रुपए किलो आ, इस तरह की जो योजनाएं होती है, दो रुपये किलो, तीन रुपये किलो चावल और गेहूं, इस तरह की व्यवस्थाएं, ये यहीं से आया है। तो right to food, right to life का ही एक विस्तार है और ये देने में जुडिशरी का बड़ा इंपॉर्टेंट रोल है। संविधान कई और अधिकार देता है जो मौलिक अधिकार नहीं हो सकते। हाँ बिल्कुल सही बात है, संपत्ति का अधिकार मौलिक अधिकार नहीं है, but right to property legal right तो है ही। संपत्ति का अधिकार मौलिक अधिकार नहीं है बल्कि एक संवैधानिक अधिकार है। अच्छा बच्चों मैं आपको बता दूं, हो सकता है कि ये मैंने अभी आपको बताया कि कानूनी अधिकार है, ठीक है, तो कानूनी संवैधानिक हो सकता है। संवैधानिक इसलिए क्योंकि संविधान में वर्णन है, मूल अधिकार लिख देते गलत माना जाता। यूपीएससी ने 2018 में एक प्रश्न पूछा था, ठीक है, और वो प्रश्न जो है उसका उत्तर थोड़ा विवादित था, क्योंकि कहीं भी ये जो वर्णन है संविधान में, ठीक है, संपत्ति के अधिकार का स्टेटस क्या है, अच्छा ये उतना विवादित नहीं है। एक और मैं आपको बता देती हूँ, राइट टू वोट ज्यादा विवादित है, ठीक है। तो संपत्ति का अधिकार क्या है, विधिक, कानूनी, संवैधानिक, ठीक है। यही देखो राइट टू वोट की हम बात करते हैं, right to vote, right to vote कौन सा अधिकार है ये आप मुझे बताएंगे। ये यूपीएससी ने ये प्रश्न भी पूछा हुआ है, ये प्रश्न भी यूपीएससी ने पूछा हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर हमने देखा कि संपत्ति का अधिकार जो है ऐसा अधिकार है जो कि सबको उपलब्ध है, ठीक है, एक लीगल राइट है and available to all person. अब हम आ जाते हैं मूल अधिकारों का। देखो मूल अधिकारों का बेसिकली आलोचना किस आधार पर की जाती है, हम आलोचना को पढ़ लेते हैं। अपवाद तो हम काफी सारे देख ही चुके हैं, आलोचना की बात करते हैं, ठीक है, कि आखिर जो आलोचना है इनकी वह किन किन आधारों पर की जाती है। सबसे पहली बात इसमें यह कही जाती है कि जो मूल अधिकार है उनकी बहुत सारी जो सीमाएं हैं वह लगी हुई हैं, बहुत सारी लिमिटेशंस। सोमनाथ लाहिड़ी वाली जो बात है वह याद करो, एक आर्टिकल ने आपको अधिकार दिया, दूसरे ने पूरी तरह से छीन लिया, तो व्यापक सीमाएं हैं। देखो हमने इतने सारे अपवाद पढ़ लिए कि लग ही नहीं रहा कि कोई अप, कोई जो अधिकार है वो हमें दिया, इतने सारे हमने अपवाद पढ़ लिए। हर चीज का समानता का एक्सेप्शन है, स्वतंत्रता का एक्सेप्शन है, धर्म का एक्सपेंशन, एक्सेप्शन है, सभी के जो है वो एक एक्सेप्शनल जो केस है सभी में उपलब्ध है, सभी में प्रतिबंधों का आधार है। तो कहा गया कि इतना ज्यादा एक तरफ मूल अधिकार दिया, दूसरी तरफ उन्हें छीन लिया। व्यापक सीमाएं क्यों? क्योंकि एक तरफ अधिकार दिया तो दूसरी तरफ छीन लिया, एक तरफ अधिकार दिया तो दूसरी तरफ छीन लिया।
दूसरी तरफ छीन लिया, है ना। इसका एक एग्जाम्पल वही याद कर लो, आर्टिकल 19 क्लॉज 1, आर्टिकल 19 क्लॉज 2 पढ़ा चुकी हूँ अभी पहले। जो बच्चे ऐसे हो कभी-कभी बीच में आ जाते हो देखने क्या चल रहा है क्लास में, कोई नया संविधान बना के तो नहीं पढ़ा दिया मैम ने, है ना, उन बच्चों के लिए बता रही हूँ, पहले से जो है वह देखा बताया हुआ है। कोई सामाजिक या आर्थिक अधिकार नहीं है। देखो एक और इसकी आलोचना की जाती है, कोई सामाजिक आर्थिक अधिकार नहीं है, सारे राजनीतिक अधिकारों की बात की गई है या आर्थिक अधिकार, लेकिन हमारे विकास के लिए तो सामाजिक और आर्थिक अधिकार भी होने चाहिए, है ना। अच्छा ये बताओ, हमने देखा था कि बेसिकली फंडामेंटल राइट का उद्देश्य क्या है, fundamental rights का मूल उद्देश्य क्या होता है? पॉलिटिकल डेमोक्रेसी को स्टैब्लिश करना, राजनीतिक लोकतंत्र। ये तो डीपीएसपी में नहीं है। राजनीति के निदेशक सिद्धांत ये कह रहे हैं कि कोई सा, मतलब सामाजिक और आर्थिक लोकतंत्र की बात वहां पर हो रही है, तो राजनीतिक अधिकारों का जो उल्लेख है वह किया गया है, है ना। तो फंडामेंटल राइट में क्या किया गया है? राजनीतिक अधिकारों का उल्लेख किया गया है, राजनीतिक अधिकार है। और इसका उद्देश्य भी तो पॉलिटिकल डेमोक्रेसी है, इसको भी तो लिख लो। फंडामेंटल राइट का मेन उद्देश्य क्या है? पॉलिटिकल डेमोक्रेसी को स्टैब्लिश करना, पॉलिटिकल डेमोक्रेसी को स्टैब्लिश करना है, ये इसका मुख्य उद्देश्य है। ये दो बातें हो गई, दो आलोचना हो गई। तीसरी आलोचना इसकी इस बात पर हम कर सकते हैं कि स्पष्टता का अभाव है, है ना। स्पष्टता का अभाव है मतलब कई चीजें ऐसी हैं, कई व्यवस्थाएं और शब्द ऐसे हैं जो क्लियर ही नहीं होते, स्पष्टता का अभाव है। अगर आपको पढ़ने में चीजें क्लियर नहीं हुई, आप कंफ्यूज हो जाए तो समझ जाना कि भाई ये संविधान की कमी आपकी नहीं है। क्यों? स्पष्टता का अभाव है ना, है नहीं ऐसा मैं आपको बता रही हूँ, कुछ शब्दों में है ऐसा, जैसे कि लोक व्यवस्था का मतलब क्या होगा, अल्पसंख्यक का मतलब क्या होगा, उचित प्रतिबंध का मतलब क्या होगा। ऐसे तो कुछ भी बना लो, लिख दिया एक शब्द उचित प्रतिबंध, लेकिन हमने उसमें डाल दिया अनुचित प्रतिबंधों को भी, उसकी डेफिनेशन क्या है, नहीं है, वो स्पष्टता का अभाव है, ठीक है। इसलिए कहा जाता है कि जो है आइवर जेनिंग ने ऐसा क्यों कहा था कि वकीलों का स्वर्ग है, वो जैसी चाहे वैसी व्याख्या कर ले, जैसी चाहे वैसी व्याख्या कर ले, है ना। अब नेक्स्ट देखो, स्थायित्व का अभाव है। संसद कटौती कर सकती है, हमने देख तो लिया स्थायित्व नहीं है, स्थायी नहीं है, स्थायित्व का अभाव, संसद कटौती कर ले, इसमें कर सकती है ना। जैसे कि अब संपत्ति का अधिकार अब कहाँ रहा फंडामेंटल राइट, अब तो वो विधिक अधिकार हो गया, एक लीगल राइट है जो कि सभी के लिए उपलब्ध है अंडर द आर्टिकल 300 ए। इसके अलावा हम देखते हैं, देखो इसमें ये कहा जाता है कि मूल अधिकार जो है वह बेसिकली भले मूल ढांचे का सिद्धांत लागू है, लेकिन फिर भी इस पर कुछ रिस्ट्रिक्शंस जो है वह इम्पोज किए जा सकते हैं। तो संपत्ति के अधिकार को अगर 1978, एक क्वेश्चन में 1988 मैंने आपको बताया, वो वहाँ पे सन गलत है, फिर बता रहे 1988 नहीं 1978, जिसमें कि 44वां संविधान संशोधन किया गया, तो स्थायित्व नहीं है, ठीक है। आपातकाल के दौरान स्थगन, नेक्स्ट।
आपातकाल के दौरान स्थगन हो जाता है। ठीक है, अगर हम अच्छा 20 21 लिख लो, 20 21 को छोड़कर, अनुच्छेद 20 और 21 को छोड़कर, है ना, आपातकाल के दौरान जो है वह मूल अधिकारों का स्थगन हो जाता है। आप उसको प्रभावी लागू कराने के लिए सुप्रीम कोर्ट और जो हाई कोर्ट है वह नहीं जा सकते, है ना। तो इसमें यह कहा जाता है कि भाई मूल अधिकारों को तो हमेशा रहना चाहिए, चाहे आपातकाल हो, सामान्य स्थिति। अगली बात कही जाती है बेसिकली कि इसका आपने उपचार तो दे दिया, बट उपचार तो बड़ा महंगा दिया है। संवैधानिक उपचार हर एक आदमी जा सकता है क्या? हाँ, आप कभी गए हैं या आपके आसपास कोई व्यक्ति गया है? जबकि ऐसा तो है नहीं कि हमारे आसपास मौलिक अधिकारों का हनन नहीं हो रहा, हो रहा है, बट कितने लोग जाते हैं, कितने लोग जाते हैं? तो मौलिक अधिकारों को अगर आप लागू कराने के लिए जाते हैं, आसान नहीं है लागू कराना, बड़ा महंगा उपचार है, है ना, महंगा उपचार है, आम आदमी के लिए खर्चीली प्रक्रिया है। और इसलिए कहा गया कि भारतीय समाज में ज़्यादातर जो सुविधाएं वह धनाढ्य लोगों के लिए, जिनके पास पैसा है, इनके पास क्या है, पैसा है, है ना। चलिए नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट इसमें यह कहा जाता है कि ये बेसिकली कुछ आलोचकों ने कहा है कि ये दार्शनिक सिद्धांत की उपज नहीं है, जैसे कि आइवर जेनिंग ने ये कहा कि किसी प्रतिमान का दर्शन के आधार पर इसे हम कोई घोषित नहीं कर सकते, और उच्च न्यायालय और उच्चतम न्यायालय को भी मूल अधिकारों की जो व्याख्या है उसमें बड़ी कठिनाई होती है। तो ऐसा नहीं है कि ये जो है वह बहुत सही व्यवस्थाएं हैं या एक दर्शन के रूप में हम इसको देखें, और भी कई तरह की जो आलोचनाएं हैं वह मौलिक अधिकारों पर की जाती है। ठीक है, अब सोमनाथ लाहिड़ी जी का जो कथन है आप यहाँ पर इसमें शामिल कर सकते हैं। तो मूल अधिकारों की आलोचना को लेकर अगर प्रश्न आता है आप यहाँ पर लिख लें। चलो नेक्स्ट अब देखते हैं। शुरू में मैंने आपको बताया कि मूल अधिकारों का जो महत्व है वह क्या है। क्योंकि हमने यहाँ पर बात की कि अगर हम लोकतंत्र की बात करें तो लोकतंत्र में व्यक्ति के विकास के लिए बहुत ज़्यादा महत्व है। लोकतंत्र में, लोकतंत्र में व्यक्तियों के विकास के लिए, लोकतंत्र में व्यक्तियों के विकास के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। ठीक है, और चूंकि लोकतंत्र है, सभी लोकतांत्रिक व्यवस्थाओं ने दिए हुए हैं, बिल ऑफ राइट्स है, बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाते हैं कि हमें मूल अधिकार जो है वह मिले। तो एक लोकतांत्रिक व्यवस्था को स्थापित करते हैं। क्या करते हैं? लोकतांत्रिक व्यवस्था को स्थापित करते हैं। लोकतांत्रिक व्यवस्था की स्थापना हेतु आवश्यक है। ठीक है, और महत्व क्या है? व्यक्ति के डेवलपमेंट की बात हमने कर ली। ठीक है, भौतिक और नैतिक सुरक्षा के लिए ज़रूरी है, व्यक्तिगत सुरक्षा के लिए ज़रूरी है, तो वही कानून के शासन के लिए भी ज़रूरी है। ठीक है, हमने देखा कि व्यक्तिगत सुरक्षा के लिए, व्यक्तिगत सुरक्षा हेतु आवश्यक। और इसका मूल उद्देश्य क्या था? कानून की सरकार बनाना, ना कि व्यक्तियों की सरकार बनाना, है ना। कानून की सरकार बनाना मतलब ऐसी नीतियां बना दी, डू नॉट क्रॉस की लाइन खींच दी, तो कानून की सरकार बनाना, कानून की सरकार बनाना, ना कि व्यक्तियों की, ना कि व्यक्तियों की, है ना। कानून के शासन की स्थापना करना, विधि के शासन की स्थापना करना। तो यहाँ पर यह बात आपको याद रखनी है कि कौन-कौन से अधिकार है। अब आपका काम है कि जो यहाँ पर बाद में लिस्ट दी गई है, है ना, अगर कुछ क्लॉज सब क्लॉज है वो लिस्ट आपको याद करनी है। तो थोड़ा सा बड़ा था लेक्चर, है ना, लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट भी था। लेक्चर बहुत आपका बड़ा हो गया, लेकिन ज़रूरी भी था, क्योंकि मौलिक अधिकारों को इससे कम में पढ़ना मौलिक अधिकारों के साथ अन्याय होगा, है ना। तो यहाँ पर चूंकि इम्पोर्टेंट है इसलिए हमने इसको विस्तार से पढ़ा। एक बार फिर से देख लो कि हमने शुरू से क्या-क्या देखा। हमने बात की संविधान में वर्णन, मौलिक अधिकारों की विशेषता, राज्य की परिभाषा, मौलिक अधिकारों से असंगत विधियाँ, ठीक है, समानता का अधिकार, समानता के अधिकार में विधि का शासन, समता का अपवाद, स्वतंत्रता का अधिकार, शोषण के विरुद्ध अधिकार, धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार, संस्कृति शिक्षा, संवैधानिक उपचार, रिट प्रकार, और इन सब की हमने बात की, ठीक है। Fundamental rights, ये सारी चर्चा हमारी हो गई, ठीक है। अच्छा, कुछ क्वेश्चंस मैंने आपको बताए हैं बच्चों, इन क्वेश्चंस को आप ज़रूर करना। जो क्वेश्चंस मैंने आपको मेंस के लिए बताए हैं और कुछ प्रीलिम्स के जो क्वेश्चन मैंने आपके लिए छोड़ दिए हैं, उन सभी प्रश्नों को आप एक बार देख लेंगे, ठीक है। तो थोड़ा सा विस्तार से आज की जो हमारी क्लास है वह हुई। Fundamental rights है, डीपीएसपी है, प्रस्तावना है, राष्ट्रपति शासन है, इस तरह की जो व्यवस्थाएं हैं ये हमारे राज व्यवस्था में बड़ी महत्वपूर्ण होती है। और पॉलिटी का एक नियम भी होता है कि आप जब बेसिक्स कर लें उसके बाद जो इम्पोर्टेंट टॉपिक्स है उसको हम ज़्यादा समय दें। मिलते हैं हम अपनी नेक्स्ट क्लास में। Thank you, thank you so much.